कि ये क्लास भी आपकी रिवीजेन के पॉइंट डिवी से लिए जा रही है इसके साथ इसे खतम होने के बाद आपका पूरा जीके और जीएस खतम हो चुका है जैसा कि बिग्यार में हम लोग ने खरे में इस खतम है और झाज खतम है रिवासित खलत शबि development आपको आप ₋प असेभिवर आपने लिए उसे लॉच्vantage कभर कर लिए फिर आप लोगने समीधान देखा वेड्स में सबसें कर भारत का भूज में быть when जिसमें आपने देखा है कि प्राचिन कालका, मद्दकालिन का और यह आधुनिक कालका है, ठीक है, और क्विक रिविजन की नाम से आपकी पिले लिख्ट सूची बना देगी है, जब भी पेपल देने जाए आप लो, और जब टाइम कम बच्या हो, तब यह इनका रिविजन क जो भी UPPCS, और वन डेग जाम में तो आपके देखेंगे, इससे मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर आपका वन डेग जाम में कोई questions जाएगा, ठीक है, तो यह सभी पर इच्छाओं के लिए आपके महत पूर रहेंगे, और भी अगर कुछ जरूरत हो, वो भी बता देना current base का ऐसा है कि current base हर में हर साल बदलता रहता है, तो 2020 की जैसे ही आती है, कोई books अच्छी सी, उसे कवर कर लेंगे, ठीक है, तो यह केवल अपने आज इस था ही आपड़े हो चुके है, आपके revision के लिए, ठीक है, आज स्था ही आपड़े जो बदलते रहें, तो उनके बारे म हम लोग आँगे बात करते रहेंगे, चलिए आदमने एक भागती है, इतिहास, सबसे पहले आप देखते हैं कि European company का आगमत, इनके बारे में जो भी point है, इने याद रखी, क्योंकि मैंने देखा है, direct options हर परीच्छा में पूंच लिए जाते हैं, बासको डी गामा काली का त काली कट में स्वागत किया था, जमूरियन में, यहां आपको सबसे पहले तो यही याद रखना है, कि बासको डी गामा भारत कब कहुंचा, तो आपको बता देना है 1498 में, या पूंच लेता है कई भारतियों महादीप कि खोच किस ने की थी, तो बता देना है कि बासको डी इन पर आपने देखा है कि 1971-61 तक कब जाक कीजिए रहे, और दूसरी बात पूर्दगाल उपटने बेश का पिथा वाइसराय भारत में कौन था, यह था फ्रांसिसको दा अलमीडा, ठीक है, जब बासको डी गामा भारत आया, काली कट आया, तो वहां उसका कौन सा सासक था तो यह था जमूरिन, ठीक है, सूची एक समुदरी यात्री, सूची दो देश, बासको डी गामा पूर्दगाली था, किस्टो फर कॉलमबस इस्पेंड, आप कह देते ना कि कॉलमबस ने किस्टो फर कॉलमबस ने अमेरिका की खोज की थी, असल में क्या था कि उस समय भारत बहुत चर्चा में था, फिर चाहें मसालों के लिए देख लिए, कपड़ों के लिए देख लिए, तो हरे आप तरी क्या करते थी, भारत की ही यात्रा करना चाहते थी, लेकिन एक किस्टो पर कॉलमबस रास्ता भूल गया, एक नई दुनिया में जा पहुंचा, उसने कह द देता हूं कि एक से दो बार इने पढ़िए, आराम से देखिए, और मुझे लगता है, ये 70-80% आपकी कबर हो जाएंगे, फिर आपका जो चूट जाता है, उसे आप लोग रट लीजे, ठीक है, रटने से जानत थोड़ा ध्यान से पढ़ा करिए, सब कुछ यात हो जाता है भारत में पुर्दगाली सक्ती का वस्तविक संस्तापक था, अलबुकर्क, भारत में पुर्दगाली सक्ती का वस्तविक संस्तापक था, अलबुकर्क, पुर्दगालीयों ने भारत में पिथम दूर्ग का निर्माट किया था, कोचीन में, का कोचीन में, मद्देकाल में सर पुर्दगाली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूट पार्ट के लिए अड़ा बनाया था फुर्दगाली ने किसने पुर्दगाली ने कलगत्ता का संस्थाभा कौन था ये भी कई बात पुछ लिया गया जौब चार्नोग जौब चार्नोग इसने एक तरह से कलगत्ता की स्ताफना की थी भारत में यूड़ोपी शक्तियों के प्रवेस के संदर में सही कतने अंग्रेज हो ने पहला अपना पहला कारखाना सब्सक्राइब कर दिया था यह बिल्कुल सही है अब देखें सिविल सर्विस में आपके पुर्चास किस तरह से पूच लेगा एक लाइन देदेगा भारत में यूरोप इसकतियों के प्रवेश के संदर में सही गतन आपको चुनना है यह तीन चार गतन नीचे देदेगा यह तो आपसे कहेगा कि अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दुच्छे भारत में कहां लगा था तो आप बता देगा ऑप्सन देदेगा चार मचली पटना ठीक है बारत के साल ब्यापार के लिए सरफितम सेट पूजी करने कंपनी करने बारे लोग थे डच सबसे बनाना नहीं सीख पा रहे है तो मुझे लगता है कि बहुत बुरी हालत रहती है सही कतन था डचों ने पुर्द गालियों को पराजित किया और आधुनी कुच्छी में उन्होंने पोर्ड विलियम्स का निर्माड किया सही है भारत में इस टिनिया कंपनी की सफलता का राज जिसके फल्सुरू कोई जो उन्हें अच्छा वेतन दे अपनी सेवा में लगा सकता था सिधा सा मतलव ही कि आप सोचिए दो साल तक अंग्रेजों ने सासन कियों किया आपने देखा था राष्टवाद हमारे देश में नहीं था सुरू में आपने देखा था एक कोई साथ दे रहा है रानी लच्छी में लड़ रही है तो सिंधिया साथ दे रहा है उनका अंग्रेजों का तो आप समझे कि कहां तक जब गद्दार में हो तो कहां तक आप कर सकते हैं उनका आप इतिहास की किताबें पढ़के उठा के देखिए इसलिए सिंधिया को अभी भी गद् लेकिन आप देखते हैं फिर 1900 के बार आप देखते हैं कि धीर धीर एड़क्ट भाव ना पैदा होती है और उसके बाद 1927 तक पूरा भारत एक हो जाता है और आजा दी मानता है तब जाकर भागना पड़ता है इस पहले भी हो सकता था लेकिन पहले आप जान रहे है कि कोई आपके साथ था तो कोई आक Improve नोसी था पैटिस उल्डियों में से भारत में व्यापर करने वाला पहला दिक्यार प्राप्त हुगया था लीवेंट कंपनी को लंदन में लंडन में और पेट्जी इष्ट इंडिया कंपणी के गठं के मैं भारत का वाथसा हो यह अक्वर्ण सम्सम्वर्ण डाशुडविया हो तสमद में फवारत में वानिस्ट में वादशाय कोई थाampf और खेवर्ण साथों का सथान काल था वह मोगल समराज जिसके के सथासन ने English East India Company ने भारत में सरफितम कारखाना इस्थापित किया जहांगीर के समय भारत में 1613 में अंग्रेज्यों ने अपनी पहली factory इस्थापित की थी सूरत में का सूरत में वह अंग्रेज जदिकारी जिसने पूर्टगादियों को स्वाली के इस्थान पर हाया था थौ मश्पच ऀयूरोप एक व्याफारी व्याफारी कंपनी इस सूरत में सरप्धम अपना कारखाना च्थावित किया था अंग्रिया जोने की एगार जोने Baptist इंड्या कंपश्य ह dedic में नें बंबाई लिया था उर्धगानियों से की से ऊर्धगानियों East India Company का गवन्या जिसे औरंगेव द्वारा भारस ते निसकासित किया गया था, यता सर्जोन चाइल्ड सर्जोन चाइल्ड, पिठम करनाट के उदे का ततकारण का रहता? अंग्रेव द्वारा फ्राणसी सी जहाजों का आधिया ठीक है करनाटा के उद्ध लड़ा गया था अंग्रेलों वा प्रांसिसियों के मत सूची एक सूची दो पिथम करनाटा के उद्ध इस तरह की कुष्चेंस कई बार मुझ लेता है आप देखिए इसलिए तो बोलता हूं चाल से पांस साल की कुष्चेंस पेपर आप लोग उठा के द कि पीथम करनाटा के उद्ध में किसके साथ थंध गए एकस लाफ चयबल की संधी के साथ दुतिय और आगे उद्ध घ्रफ टिये करनाठा के उद्ध पेरिस की संधी से अन्थ हूआ पिथम में सूल गोड़ीरिकिक orieन जिसने ढ़चित अरजिद करने के उध अधिश से भा भारत में प्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारिखाना इस्थापित किया था सूरत में किसमें सूरत में फ्रांसीसी इस्ट इंडिया कंपणी इस्थापित हुई थी लूई चौदयवे के सासनकान में भारत में फ्रांसीसी कंपणी का संस्थापक माला जाता है कॉल वाय साली थी अंग्रेजों की पॉस्ट कैसी थी सक्ट सी साली भारत में यूरोपी सक्तियों का आगमन किरम साय पुर्दगाल पुर्दगीज यानि कि पुर्दगाल फिर डच अंग्रेजी अंग्रेज फिर फिरहाज सी ठीक है यह भी क्रम से लगाने के लिए आजाता है पॉंडीचेरी फ्रेंच, ग्वाप, उडगी, ट्राणवेकार, टैनेस यानि की डैन, सद्राज मद्रास, डच, सद्राज मद्रास, ठीक है, यूड़ोपियों मैं से सुदंदापुरु भारत में व्याबारी, व्याबारी के रूम में सबसे अंत में हाई फ्रांसी सी, ठीक है अब देख लेते हैं East India Company और Bengal के नभाब, मुगल समराट द्वारा निप्त बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था, मुर्सीद कुली खाँ, यह भी कई बार questions बन चुका है, मुगल समराट द्वारा निप्त बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था, यह था मुर्सीद कुली खाँ कुली खाँ, वह योद जिसने भारत में बैटिस प्रवुत को पहरम किया पिलासी का योद, सराजवत दौला लॉइड कलाइड द्वारा परास्त हुआ था पिलासी के योद में, भारत बास में बैटिस समराज का संस्तापक था, लौर्ड रोबर्ट कलाइड, अलगू पिलासी का योद मेदान अवस्कित्ता पश्चिम बंगाल में, और पिलासी का योद कब लड़ा गया था, यह 1757 में, एक तरह से यह कही ही कि अंग्रेजों की जो यहां रहने की निव यहीं से पढ़ती है, अंग्रेजी सासन की, बंगाल का हुआ नवाब जिसने अपनी इर अन्तित की थी, यह था मीर कासिम, सबसे अधिक नेडाई की योद जिसमें अंग्रेज जो नक की भारत में प्रवुत्त को संस्थापित किया, यह था आपका देखिए बकसर का योद, किसका, बकसर का योद, बकसर की योद की समय दिली का सासर कौन था, साय हलम दुगिये, बकसर का योद याद रखिए 1764 में होता है, बकसर की लड़ाई की समय बंगाल का नवाब कौन था, मीर जापन, इंगलेंड की इस्ट इंडिया कंपनी की भारत में पितम डेडा एक सेन सबंदा मानी जाती, बकसर का, इस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी पिदान की गई थी साह आलम दुद्यय ने, 1765 में इस्ट इंडिया कंपनी की बंगाल में की दीवानी पिदान की गई मुगल समराट ने, तो एक लासी कwirत गाई हो सात्रे सो संता वन और बकसर कायई होत सत्तरे सो चोंच्ट याद वह गवर्णर जिसके कारकाल में इस्ट इंडिया कंपनी को सा साहे आलम, साहे आलम द्वारा बंगाल बिहार उडिशा में दीवान नी अधिकार दिये गये थी एथर लॉड किलाइब, हों लॉड किलाइब, समराठ साहे आलम दुदिये ने इस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल बिहार उडिशा की दीवानी पिदान की थी, 12 अगस्त 1765, 12 अ 1765 याद रखिए इलाबाद की संदी के बाद एक पिदान किये गये थे बंगाल विहार उडिशा इलाबाद की संदी के बाद रोबर्ट क्लाइम ने मुर्शीदाबाद का उग दीवान निवत किया था मुहमद रजार खान को 1765 में दीवानी इस भी में दीवानी पिदान करने के लिए किये जाने के बाद बेटिश सबसे पहले जिस परवर्टी है जनजाती के संपर्ख में आये होती खासी अठारवी से तक में भारत में लड़ेगे युद्धों का सही अनुक्रम है अंबर युद्ध पिलासी युद्ध वान्डीवास युद्ध और वक्सर युद्ध वान्डीवास की युद्ध 1760 में वेट वेटिश ने फ्रेंच को हराय था एक बात और बताऊ आपको यह पह यहीं से मतलब कमाने लगे यहीं व्याबार करने लगे प्रॉफेट अपना देश भीजने लगे समझ रहें है नुक्रम है सही सुमलित करना युद्ध बक्सर कायुद्ध मेरकासिम विरोध इस्ट इंडिया कंपनी यानि की दोनों के बीच हुआ था बांडीवास कायुद् दलगजी और सिक्खों के भीज़ खुरदा कायुद् निजाम विरोध मराठी निजाम और मराठो के भीज़ भारत में अग्रेजों का सरवाधिक विरोध किया था मराठों ने किसमें मराठों ने अब छेतीरे राज देख लेते हैं पंजाब और मैसूल रजी सिंग के राजी की राधानी थी लाहॉर रजी सिंग ने सुपिसित कोईनूर का हीरा पराप्त किया था साय सूजा से इस्वर की इक्षा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगा से देखूं इसलिए उसने दूसरी आख की रोशनी ले ले याकतन किसका था महाराजा रजी सिंग का राजा दलीब सिंग के विषय में 23 अक्टूबर 1893 कुन का निर्धन पेरिस में हुआ नासिट में उनकी अंतर्ष्टी हुई और उन्होंने कभीभी शिक्धरम नहीं चोड़ा था वह कभी भी रोशन नहीं गये थे मैसे सही कफ़न है 23 अक्टूबर 1893 कुन का निर्धन पेर से जोन लॉरेंस और चार्स गेविल मांसल पिताम अंगल मैसूर योद 1764 से 1779 में विजय हुई थी हैदर अली की अंग्रेजों की हार हुई थी बैटिस जनरल जिसने हैदर अली को फार्टो नोगों की योद में हराय था यह था सर आयरपूट सर आयरपूट टीपूल सुल्ता टीपूल सल्तान ने बैटि सेना को 1780 में हराय था पॉली लोड में ठीक है अंग्रेजों ने स्री रंगपटनम की संदी की थी टीपूल सुल्तान के साथ किसके साथ टीपूल सुल्तान के साथ टीपूल सुल्तान अंग्रेजों के साथ योद में मारे गए थी 1799 में कब 1799 मे में पराजित हुआ, अपना बुबाग अंग्रेज़ों को दे दिया, 4 आंगल में अंग्रेज। इसमें आप देखें कि टीपू पराजित हुआ, योद में वो के मद्द में ही मारा गया याद रुखिए इनके बारे में टिकेट आंगे है आपका बेगम बेगम समरू ने एक अती पिसिद्य चर्च का निर्माड का रवाय था सल्धना का सही के थन है महराजा रजी स्थीन लाहोर में तोपों के निर्माड के लिए आदुनी धलाई खाने पिस्तापित किये आमेर म में टीवू सुल्तान ने संगेरी मंदिर में देवी सार्दा की मूर्ती के निर्माड के लिए धन दी आता इस अभी कतन आपके बिल्कुल सही है सही कतन है पिलासी के उद्ध में सराजुत दौला की पराजय के लिए मीर जापन ने अग्रेजियों से मिलकर सड़ें तरह चा जिस पर उपरी सरजना कारणवालिस ने की और इस्ट इंडिया कंपणी की आसेनिक होस्टानिक सुधार करने का सरे कलाइक को था लॉर्ड दलहोजी ने दूर्टी कि सिद्धान के आधार पर वेटिस समराज में समरज्चित जोड़े यह सभी कतन आपके बिलकुल सही है कलक अच्छा फिर कोष्ट की नीती समबंदी थे बॉरेन हैस्टिंग से बंगाल में दोईत सासन प्रणाली को समाप किया था बॉरेन हैस्टिंग से वह गवर्नर जनरल जिस पर बेटिस संसर में महावियोग का मुकद्ध मा चलाया था एक यवार कुछ लिया गया बॉरेन हैस् बारत में निया एक संगठन की स्थापना हुई थी लौर कानबालस में वह गवर्नर जनरल जिसने भारत की प्रसंबीदा वद सिविल सिवा कर्शेजन किया जो कलंतर में भारतिय सिविल सिवा के नाम से जानी गई ये था कानबालस आप लोग तैयारी करते हैं इसकी जामती लौर कानबालस की कब्र कहा है ये आप देखे गाजी पूर में ठीक है अठारे सुदो में बासीन की संदी को अरस्ताक्षर हुए थी अंग्रेज बबाजी राव सेकेंड की मत लौर बेले जली की सायक संदी को सुईकार करने वादा पहला मराथा सरदार था पेसबाबाजी करेंट झाल सेकें अठारे सायक संदी को करियानभी किया गया लौर बेली जली की सायक संदी वरस्ता को स्विकार करने वाला पितम भारतिस देसी सा सक्ता है अधराबाद के निजाम एग वी कई बार वन चुका है है अधराबाद मैसूर, अवद और सिंधिया मैं से लॉड बेलीजली की सहाइक संधी करने वाले राज्चों का सही उनकल और कालानुकिर में सबसे पहले हैदराबाद, फिर मैसूर, फिर अवद, और फिर सिंधिया, फिर फिर सिंधिया, सायक संधी को सुईकार करने वाला पहला सासक था अवद का नवाब, यह पिसन में बेले जली की सायक संधी को सुईकार करने वाले विथम राज के बारे में पूचा जाए तो तर ह इघराबाद रही साहक संदी को स्वीकार करने वाली पहला साथ ze अगर पहुचे तो अवत नमाब और आगर एगर राजी पहुचे तो है रावाद ठीक है है रावाद के क्या कुछ घ्रवाद किया कुश्वीं सक्यांस ज último रिखनता की वह जद्रावाद की निजाम इंदौर के होलकर जोधपुर के राजपूत राच तथा मैसूर की सासक में से सहायक संदी सवीकार नहीं की गये। इंदोर के होलकन श्राश सकने, भारती राज्यों पर अंग्रेजी प्रफुत इस्थाफित करने के लिए पिसासन ने, मैं सहायख संधी पिडाली का सूथपात किया, लौर्ड बेले जली ने, इस्ट इंडिया कंपनी का राज़् राज्पूत राज्यों में सहायख संधी करन किसले बेली जली आंग्ले नैपाल यूदियुन जिसके सासन काल में हुगा था हुआ है म हतली मुमणुथ माल महत्यू असर अंगले जली लाइज शोली लफानवान मुमण० आणᵉस्पूत संधी न्षित जिससे लौड हेश्टिंत से पिर्प्र निजली। यह 1820 से 1827 तक तथाकती कुसासन के अधर पर जिस गवर्नर जनरल है मैसूर राच के पिसासन को ले लिया था हुए था लौर्ड बिलियम बैंटिक गवर्नर जनरल जो तिती है अंगल मैसूर युद्धर से समझते है यह है लौर्ड कॉन बालिस ठीक है थाकों के दमन से संवंध था क्येकटन इसली मैं तृए सती पिथा पर पावंदी लगाई थे बिलम बैंटिक ने यह भी कई बार पूचल लिए गया है बिलियम बेन्टिक के द्वारा सतीपिता समात की गई थी 1829 में इस डेट को भी याद रखिए और गवरनर को भी याद रखिए बंगाल से दासों की निर्यात को रोप दिया गया था 1789 में लौल डलौ जी द्वारा अबध का अंग्रेती राजी में बिला हुआ था वो प्रशासन की कारण बेटे समराज में अबध का विला हुए 1856 में तो अगर करोली कrait के लिए तो 1848 पहले सबसे पहले सतारा फिर पंजाब फिर अबद सौरी माँ पर यह करोली फिर अबद ठीक है वह गवर्णर जनल जिसने बिलाई की नीती नियुजित और किर्यानवीत की वह दल हो जी ठीक है डाग पिथा ए रिलेड रेलवे यह समय में तो आया दल हो जी बारत में बेटिस सासन के दौरान जहासी समलपूर सतारा राच्चों के सही बिलाई का सही ग्रम है तो यह आद देखेंगे सतारा फिर समलपूर पर जहासी अंग्रेजों द्वारा सिंद बजय संपन हुई लौर्ड एलन बरो के समय में सिंद पर बेटिस ने कपजा किया 1843 मे जब अवध का बेटिस समुराजिए में बिला हुए उस समय, अवध का बेटिस रजी देंट था GEMS आउट्रम भारत में पितम रेल बी लाइन क एन समय समय बिच्छायी गयी, को अह और हो था ? Lord दलभजी बारत में पितम रेल लाइन का निर्माड हुआ था बंबई और थाड़े की मत बांबई से थाड़े की बारत में पाहली रेलवे लाइन फ्रूरूँगी 1823 को यह सामान ग्यान के गुश्चन से लेकर पूंचे जाती हैं वह कंपणी जिसने जिसने साड़कितम भारत में रेल याद्रा प्यारम की ग्रेट इंडियन पेनिंसुला रेलवे वेटिस वारती राजिशित का अंतिम प्रमों की विस्तार हुआ डलोजी की समय पबलिक वर्क्स डेपार्डमेंट को 1845 से 1855 के दोरान सवरूप देने बाली संकाल में एकमबर 1858 महारानी विक्टोरिया का गोशनापत इलावाद में पड़कर सुनाए गया था लॉर्ड कैनिन अपने पुत्ति के स्थान पर दूसरे उत्रादिकारी को गोद लें गया थी अधिकाल को कुना इस्थापित किया था 1858 ECB की संभराग्गी की गोशना ने महारानी विक्टोरिया को भारत का समरागी नेफ्ट किया गया था अठारे सो अंठावन में वह एक गवर्न जनर जिसने भारत में दास्पिता को समाप किया था यह था लॉर्ड एलिन बनो लॉर्ड करनवालिस इस्थाई बंदोवस्त लॉर्ड बैले जली सायक संदी लॉर्ड डलोभजी विफगत का सिध्धान्त लॉर्ड कैनिन अठारे से संतावन का विद्रो लॉर बिलियम मेंटिक 1829 का सत्तरवार रेगुलेशन ठीक है सतीक था भी इसी की समय के टिगट ना बंद इस था ही बंदोवस्त प्यारम किया गया था लॉर्ड कॉर्ण बालिस की साशनकाल में फेसवाई को समाप किया था अठारे सो अठारे में काव अठारे सो अठारे में यह बिलियम परेंटिक चाटर एठ 1833 का भारे लिटन इद्धिये अंगल अफगान युद का प्यारम होना ठीक ही की समय वह गवर्णर जनल जो चत्वराई पूंट निस्क्रेता की निती के साथ जोड़ा तो यह था जॉन लॉरेंस बारत में अंग्रेजियों की समय इसमें पिथम गड़ना जंगड़ना हुई थी लॉर्ड मेव के कार में याप रखी यहां ये कुष्टेंस बन चुका है ये एक बताना 1881 लॉर्ड रिपन की समय में ठीक है इस दो पॉइंट को बड़े अच्छे से नोट कर लेजे वह वाइसरा जिसकी हत्या अंडवा निकोबार तुईप सम्हूं में जब बेभेभर पर थे एक दंडित अपराती द्वारा की गई थी लॉर्ड मेयोकी इसकी लॉर्ड बड़ नीती के अनों सरंड करने वाले गवर्णत जैनल कौन था लिक्टम भारत का वाइसरा सबसे देड़ काल तक रहा है लॉर्ड लिल्लेदगो लॉर्ड करजन दूधिये सरवादिकार बारत में इस थानिये सवसास्ती इसलता है 1882 में सब्सक्रत की गई लॉर्ड रिप है आपके देश की और आप आम जनता है आप से बेदवाव किया जाने लेंगいます nasze काम करने से लिए lle socialism गया तकिका दमाने करने से करना अभी घेंड किया था Lord Ripon की काल में भारत में स्थानी स्वाहाज सासन का जनक माना जाता है Lord Ripon को सूची एक सूची दो दी गए किलाई बंगाल का द्वहरा सासन बेंटिक अंग्रेजी सिप्चा चाल्स मेटकोप प्रेस पर से पिती बन अटाना लौर्ड बिलियम बेंटिक सती पिता कानिसू लौर्ड रिटपन स्वाहर सासन लौर्ड करजन बंगाल का विभाजन याद के लौर्ड काल कने बहारत में करजन के पर शासन की तौला ओर रंगजेस सिप किती जी के गोख्ली न है आरेु। बारत में बैटे समराज की दोरान लॉड करजन, लॉड चेम्सपोर्ट, लॉड हाइडिंग, लॉड एर्विन, बायसरायों का सही काला नुक्रम है, लॉड करजन पे लॉड हाइडिंग, लॉड चेम्सपोर्ट, लॉड एर्विन, फूर डालो और राजकरो की रणनिती अप आए गवही आज के आज के नेता भी आपना रहे है देख रहे हैं धर हिंको एक से दूसरे से लड़ा रहे हैं अपना काम निकाल हैं वह है गवर्नार चरनल जिसने सबसे पहले पिथक निर्वाचन पंडल की विवस्ता की मुसलमानों को जीतने बाउने कांगरिस की बिरोत करने के लिए इस्तेमाल किया लॉर्ड मिंटो ने बारत का एकमात यहूदी बाइस रहे था लॉर्ड रीडिंग बीष इंडिया एक्ट बॉरेंग हेस्टेंग की समय डॉक्टे नॉक्ट लेट्स डलोह जी वरनकूलर करेश्ट लिटन इलबर्ट विल रिफन ठगी का दमन बिलियम बैंटिक रिंग फैंस फैंस की निती बॉरेंग हेस्टेंग बेटिस्वारत की राध्धानी के कलकता से दिली स्थान अंतर के यार्वित हुआ है लॉर्ड हार्डिंग के काल में सूची का सिध्धान ठडपनीती डलोह जी बंगाल का वेवाजन लॉर्ड करजन बंगाल में दोहरास आसन किलाई सामाजिक सुधार बैंटिक सूची एक सूची दोको आपको सुमलित करना है क्या करना है सुमलित करना है बंगाल में बंगाल में फॉर्ड बिलियम प्रेशिडेंसी का गवर्णर जर्णर रेगुलेटिंग एक्ट 18703 के चार्ल्स का दूसरा अर्ल और पहला मार्किस भारत का गवर्णर जर्णर गवर्णर जर्णर ऑफ और वायत्राय इंडियन कांसल एक्ट 1889 के ती गिलवर्ड जॉन इलियर्ट मरेड और किनीन मांड मेंटू काल ठीक है गवर्णर जर्णर और समराट का पितिनी दिर गवर्णमेंट ऑप इंडिया एक्ट 1935 आर्किवाल्ड और पारसीवल वेविल ब भारती है और विवस्था पर प्रिभाव देखते हैं क्योंकि लोटने के लिए त्वाय हुए थे भारत में उपनेवेसी एक्टासनकाल में हॉम चार्जिज भारत से संपत्ती दोहन कमात्पून आंग थे वह निदियों जो हम चार्जिज की संगटक थी लंदन में इंडिय प्रियोग में लाई जाने वाली निदी भारत में करगत अंग्रेज करमचारियों की भीतन और पेंशन देने ही तो प्रियोग में लाई जाने वाली निदी सब्ध इंपरियल प्रेंस का प्रेंस का प्रियोग किया था भारत में बैटिस आयातों पर दीगे विसिस रियायतो के लिए बैटे सासन के दौरान भारत में उद्वोगों का कोई सुतंद विकास नहीं हुआ इसका कारण क्या था बहारी उद्वोगों का आभाव था इस्तमरारी बंदोवस्त लागु किया लौड कॉनबालिस ने इस्थाई बंदोवस्त किया था जमीदारों से लौड काव 1793 में चेरैस्थाई बंदोवस्त 1793 के अंधर जमीदारों से अफिक्षा की थी कि वे खेती वहरों को पट्टा ज़ारी करेंगे अनेक जमीदारों से पट्टा जारी नहीं किये इसका कारण क्या था जमीदारों की उपर कोई सरकारी नियंतर नहीं था बिहार में पर्म m i585 में बंगाल और विःर में भूमी कराये किरायदारों का अधिकारों को lleちは दिया गहे था। आप जानते हैं 1850 में संस्था की स्थापना हुई थी कॉंग्रेस की की आज की कॉंग्रेस की बात नहीं कर रहे हो। आज की Congress में उस समय की Congress में जमीन आफ्मान गब रहा है, समझ रहे हैं, वो समय देश के लिए लड़ती थी आज अपने परिवार के लिए लड़ रही है, और वियाद रखिये बिपक्च का ना और होना होना हम सभी चात्रों के लिए करसे हमारे देश के लिए रही हारने का रह सामने वाली विपक्ष को देना चलिए क्योंकि उसमें तावित नहीं थी इसलिए वोहार लिए सर टॉमस मुन्रो जिसे जिस भूराजस से बंदोवस्त से समढ़ते रेयतबाडी बंदोवस्त अंग्रेजों ने रेयतबाडी बंदोवस्त लागू किया था मद्रास और बंदोवस्त प्रेसिडेंसी में अंग्रेजों ने रेयतबाडी विवस्ता सरपिथम प्यारम की मद्रास प्रेसिडेंसी में बेटिस वेवस्था में रेयत बाड़ी भूराजे संग्रय पिछलिक था दच्छिन भारत में, रेयत बाड़ी बंदोवस्थ की संद्रभ में सही कतने, किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार को दिया जाता था, सरकार रेयत को पट्टे देती थी, कर लगाने की पूर भूमी क असर्वेट्चन और मूलनेदारन किया जाता था, यह सभी बिल्कुत सही है, क्या है, बिल्कुत सही है, ठेक है, और असम, असम में सरफितम चारी, चाय कंपनी की स्थापना हुई थी, 1849 में, दादा भाई नौरोजी की का पितिपादित, अभवा सिद्दान, ड्रेन थेव अत्वा कुल वार्षे को पाद बैटेन को निर्याद कर दिया जाता है, किया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई बास्विक पितिभाल यानि कि उसके बदले कुछ नहीं मिलता था, ठीक है, तो ड्रेन थोरी या अपवार सिद्दान से सम्मझित कौन था, दादा भाई न निकास की सिद्दान का पिती बादन किया दादा भाई नौरो जी ने, एक कई बार कुछेंच बन जाते हैं, भारत में निवेश बात का कि आर्थिक आलो चक थे दादा भाई नौरो जी, जी सुवं मन्या भाई यार और रसी दत, बालगंगा दर रसी दत और एम जी रनाड और सर सेयद अहमद खान ने, मैंसे दादा भाई नौरो जी के उत, उत सारन सिद्धान में विश्वास नहीं करता था, सर सेयद अहमद खान विश्वास नहीं करते थे, पावर्टी एंड अनवेटिस रूल इन इंडिया, नामकुस्तक ने लिखी थी, दादा भाई नौरो यह कई बार एक बार नहीं कई बार कुश्चेंद बन चुका है, किताब से, पावर्टी एंड अनवेटिस रूल इन इंडिया, दादा भाई नौरो जी, दादा भाई नौरो जी की भारती राष्टी अंदोलने को सरवाधी प्रभावी देन थी, उन्होंने इस बात को अभ मार्क सनल, फिर आप देखते हैं 1857 की किरांती आती है, और आप से आप कुश्चेंस उठा के देख लीजे, इस से किरांती से आपके एक नाई कुश्चेंस हर परीच्छा में बूचा जाता है, अंग्रेजी भारती से नामें चर्वी वाले कार्टूसों से चलने वाले, इन याद रखे, कहते हैं कि इसमें राइफल में बहुत कार्टूस होते थे या तो जो गाय की खाल से बने रहते थे या सुगर की, तो आप जाते हैं गाये हिंदू धर्मों के लिए बहुत एक तरह से महत्व पूर है, और आप सोचिये महत्व रखती हो, और सुगर मुसलिमों के लिए थे, मंगल पांडे की घटना हुई थी, वेर्खफूर में, मंगल पांडे की घटना कुऊ हुई थी, वेर्खफूर में, मंगल पांडे सिपाही थी,ering बंगाल नेटेब इन्हल्टी ज भी आपके पूछ जाते हैं, 1857 के विद्साही के दौरान बहा, दौरान पितिक था कमल और रोटी कमल और रोटी याद रखिए 1857 के संग्राम के जहांती मेरट डिली कानपूर केंदों में से सबसे पहले अंग्रेजियों ने पुना अधिकिट किया था दिली को ये केंद हुआ कलता था तो हर कोई चाहता कि दिली पर हमारा सासन आज भी तो आप देख रहे हैं दिली के लिए सासन के लिए लड़ते रहते हैं नेता अठारे से संतावन के स्वाधीनता संगर्स की वीरांग महारयान अगर आपसे पूची की रहनी लच्ची मिवाई का जनम का हुगा था तो बनार रसी बताना है यूपी में अगर उनकी समाधी पूची तो याद रखना क्वालिय में है क्योंकि कई बार मैंने देखा है गलती कर वैठते हैं अभी कुछी सालों की बात के पहले कि कोई पेप कि वह कहां बैठे हो तो मैंने तीन-चार बार वह ला लेकर उसने वह ग्वालियर में बैठा हुआ था मतलब वहीं था मैं तो फिर भी वह गलत करके वैठा वह जहांसी लगा किया है तो इस थोड़ा कॉमन सेंस भी लगा लिया करिया अठारे सो संतावन की बारेली विद्र सबस्ति आपन, बब्र में 1867 की फिरानती का नितित किया थे यह है बेगम हजरत महल कर रके जहांसी का नितित किया थे इस तरह क कुर्चन प्रिलिम्स में भी बनते हुए दिखाई देतें योट और विद्रे एक जांगी तो अलग बात है उसमें तो पूंचते ही रहते हैं नाना साहब कमांडर इंचीत था तत्या टोपी, अले मुल्ला खान सलायकाय थी नाना साहब के 1857 की विद्रों के संदर्म में नाना साहब मरसीन खान बाहदु खान तत्या टोपी में से वह जिसे उसके मित ने दोगा दिया था 1857 की करांती कारियों में वह जिसका सबास्तिविक नाम है रामचन पांडूरं तत्या टोपी का भास्त नाम भी पूंच लेता है रामचन पांडूरं असम में 1857 की किरांती का निता था दीवान मनि रामदत 1857 के विद्रों का विहार में 15 जुलाई 1857 से 20 जनवरी 1889 तक केंद था जग्दीसपूर यहां कि कौन थे ? जग्दीशभूर का वे बेक्ति जिसने 1857 के विफलव में किरांती कारियों का नितथ किया था ? जग्दीशभूर की राजा कौन थे ? खुंगर सीम ठीक है 1857 की किरांती में अंग्रेजियों वास्तो जोद्पुर की सेवकसेना को पराजित करने वाला था आववा कि ठावपुर को सलसीं ठीक है अजमीर जैपुर नीमच और आववा मैसे राजिस्थान में 1857 की किरांती का क्यंद नहीं रहा है जैपुर माखनलाल चतुरुविदी में 1857 की किरांती से संगर्स किया है सहाधत खान मौलवी अहमद दुल्ला साय मौलवी इंदा दुल्ला मौलाना भजले हक खेरावाली और नबाप लियाकत अली में से 1857 की विद्रोव में अंग्रेज्यों का सबसे कट्र दुस्मन रहा मौलवी अहमद दुल्ला साम 1857 की विद्रोव को देखने वाले उर्दु कभी थी मिर्जा कालिप आजादी की पहली लड़ाई 1857 में भाग लिया था भगस सींग ने 1857 की विद्रोव में पेकम हजरत महिल कुमर सींग और उदम सींग तथा मौलवी एहमन दुल्ला में से समध नहीं था उदम सींग नहीं थे 1857 की सुतंता संग्राम में अंग्रेजों की सरवाधिक साहता करने वाला राजवन स्था ग्वाजियर के सिंग्जिया भारत में सिक्षित मद्र ने 1857 की विद्रों से तटश्ता बनाय रखी थी बिल्गो सहीं खेती हर मजदूर साहुकार क्षिक्षक और जमीदार बर्गों में से 1857 की विद्रों में भाग लिया था साहुकार तथा जर्मनी जमीदार था घ्यासिय चित्तोड जगिधीश पोर लट्नव में से वह चछे तो जो 1857 की विद्रों में प्रभावित नहीं था तो चित्तोड नहीं था ठीक बिहार के दानापुर पतनाप आरा मुझभपर पूर मुंगेर में से 1857 की विद्रों से आत्रबावित रहा था ये मुंगेर था बिहार में इस तरह के कुश्चेंच बन जाते हैं बिहार PCS या बिहार दरोगा और भी जो भी बिहार के एक्जाम होते हैं सुची एक सुची दो बक्त खां दिल्ली मौलवी आहमद दला अबत कुंगर सिंग आरा नाना साहब कानपूर ठीक है समर्द थे जासी रानी लच्छमिवाई लखनव बेगम हजरत महिल कानपूर अली मुल्ला खां फैजाबाद मौलवी आहमद साहब एक बात और याद रखे कि 1857 की करांती से ही हमारे एक तरह से आपके यह कि राष्टवाद दिखाई देता है समझ रहे हैं एक तर दिखाई देती है सही समलिक करना है को किरांती कारियों की नाम और इस्थान नाना साहब कानपूर नवाव हमिद अली खान दिल्दी मौलवी एहमद दुल्ला लखनव मनी राम दीवान असन 1857 की विद्रोग की समय भारत का गवर्णर जेनर था, लौर्ड कैनन, यह भी कई बार को अउच लिल्या गया लौर्ड कैनन की समय में हुगा था 1857 के विद्रोग के समय बैरकपुर में बैटिस कमांडर कमांडिंग ऑफी सर्था जॉन बैनेट हैरस है 1857 में इलावाद को आपातकाली मुख्याले बनाए गया लौड कैनन ने 1857 के विद्रोग के समय बैटिस पिधान मंत्री थे विसकॉंट पांप एक्ष्ट क्योंकि इसमें कोई योजना नहीं थी रड़नी थी और कोई केंद्रिय संगठन नहीं था फिर आपने देखा है 1885 में एक केंद्रिय संगठन मिलता है कॉंग्रेस की रूप में तब जाकर एक नियमत रूप से और योजना बद तरीके से राष्टी आंदोलन शुरू होते ह 1867 का पितम सुदंदा संगराव आसफल हुआ क्यों हुआ था भारती सिभाईयों में उद्देश की एक्ता की कमी थी और फिरहां भारती राजाओं ने बेटे सरकार कर साथ दिया और बेटे सिभाई कहीं अच्छे सज्जित और संगठत थी और याद रिकी हमारे हैं कि सेने पुरानी परेंब्रावं पर लड़ रहे थी और उनने देखा है कि नए नए तखनीक उनके पास थी अंग्रेजों के पास अंग्रेज राजपूत राज्यों में 1857 के विद्रोख दवाने में सफल रहे क्योंकि इस थानिये साथ को ने करांतीकारियों के साथ नहीं दिया समझ रहे हैं सर जनरल जों दिकल सं जन रल निएनल मेजर जनरल व इफलो सला मेर फिरे संग्राम से रहे हैं बीखुटत करने में आसचाप हई विडूर साय जब पर कि नेतरतिकको ज़ंक जाओ नहीं मिलाता और अधिकाल समातपूर रियासतों के सासक उनका साथ देने में कतरा गए गथन और कारण दोनों सही है कारण कथन का सही स्पष्टी केंड भी ते रहा है इस तरह के कुछेंस आपके सिबिल सर्विस में अधिकतर हो स्टेट वी सीएस में देखने को मिलते हैं प्रिलिम से में ठीक है 1857 का विद्रो एक सडेंत की संग्या थी सर जैंस आउटरम और डवलू टेलर ने कहा था ये पिस बात को वायभार आधोनीक इतियासकार जिसने 1857 के विद्रो की सुतन था कि पहली लड़ाई कहा था ये थे वीडी सावरकल साहब ने ठीक है भारती स्वाधीन था अंदोलन का सरकारी इतियासकार था है actual है आइस अंद्सें ए partir 16 गर्थे की विपलो की कारणों पर लिखने वाला पिथम भार्ति था शेयर एहम सेयर एहमद खान तता कर थी पिथम राश्ते-प्थय Ecu शृत नया विद्था सुतन Сंग्राम थ हैं यह कम त Hyundai next किस ने कहा था आरसी मजूंदार ने कहा था 1857 की गरांती के बारे में सही अवधाना है इसने भारत में इस्ट इंडिया कंपणी की सासन पढ़ाली को मिड़ प्रा बना दिया था महरानी विक्टोरिया ने भारती फ्रासासन को वेटिस ताज की नेधर में लेने की गोशना की थी एक नबुंबर 1859 को यानी की 1857 की करांती के बाती है संभाराग्री विक्टोरिया ने 1858 की गोष्णा में भारतियों को बहुत सी खीदित दिये जाने का अस्वासन दिया और वह अस्वासन जिसने जिसे बेटे सासन ने पूड़ा किया रियासतों को हडपने की निती समाप्त कर दिये थी अब इससे जाना क्या हडपती इतना हो चुका था बहुत था महरानी विक्टोरिया की उद्गोष्णा 1858 का उद्दिश क्या था भारतियों को बेटे समराज में मिलाने की किसी भी विचार का परिद्या करना भारतियों को बेटे किराउन के अंतरगत रखना इसलिए और आप कि इसते जाना इतना ही में तो पूरी हिल गई थी 1857 की अगर वो बिलाय करती तो हो सकता था और भी तगड़ा होता उसी समय तो इसलिए उन्होंने कुछ छूट दे दी पबलिक सर्विस आयो और हंटर आयो साइमन प्रमिशन मैंसे 1857 के विद्रोग के दमन के बाद भारतिय परणतों के नौगठन से संबंदी थे पील आयो याग रखे पील आयो 1857 के विद्रोग के बाद बेटे सरकार ने सेपाईयों का इन परांतों का चैन किया गोर्खा सिक और पंजाबी उत्तर परांत से क्योंकि आप देखेंगे इनोंने अंग्रेजों का साथ दिया था समझ अधाल विद्रोग नेल उबद्रब और पावना उबद्रब में सिर्फ विपला हुआ है नेल उबद्रब का एक बात और आपको बताओं देखिए 1857 की किरांती के बाद हर किसी को लगने लगा उनका सोसन हो रहा था अलग सोसन का तरीका अलग लग लगता लेकिन सोसन पूर हो रहा था और बाद में आप देखते हैं कि वो राष्टबाद के रूम में इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि अंग्रेजों से उन्हें मुक्ती चाहिए थी सबके ही एक नहीं थी लेकिन ही एक इसलिए हो रहे थे क्योंकि अंग्रेज अगर छोड़ के चले जाए नेल किर्षकों की दुरदसा पर लिखी पुस्तक नेल दर्पन के लेकर थे, याद रहना देन बंदू, नेल दर्पन के लेकर कों थे देन बंदू, बंदि मात्रम गीत लिखा है बाकिम चंद चटरजी ने बंदि मात्रम किसमें लिखा है बाकिम चंद चटरजी ने आनन्द मट उपन्यास की तथा वस्तु आधारी थे सन्यासी विद्रो पर सन्यासी बिद्रोव वह बिद्रोव जिसका उलेग बाकिम से चटरजी ने अपने उपन्यास आनद मट में करके विसे दिखिया है सन्यासी विद्रो, कौसा सन्यासी विद्रो, मुंगेर के बहरी बरहिता, बरहिया ताल विरोध का उत्देश क्या था, बकास भूमी की बाक्सी की माँ, 19-20 स्तार्थी के दोरान होने वाले वहावी आंदोलन, कमोक केंद क्या था, पटना में हुगा था, कूका अंदोलन को संगटित किया था, गुरू राम सिंग ने, पागलबंती विद्रो, बस्तूता एक विद्रो था, गारों का, पागलबंत की स्थापना की गी थी, करम सायने, फराजी विद्रो का नेता था, दादु मुया, फराजी थे हाजी सरीत अदुतुला की अनवयारी, बेलु थंपी ने अंग्रेजों के विरुदिस आंदोलन का नेतित किया था, केरल में, महराच में रामोसी क्रिसक जत्ता इस्थापित किया था, बासुदेव बलवन्त पूलापुर, मानो बली पिथा का निसेद करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध करने बाला बाली जन्जाती का नाम था, खौन, कोल विद्रो 1831, 32 का नेतित किया बुद्धु भगतने, इसने बुद्धु भगतने, बगेरा विद्रो हुआ था, बडोदा में, छोट 1855 की संथालों ने, जिस अंग्रेज कमांडर को हराय था, वो था मेजर, मेजर बालु, भील विद्रो, कोल विद्रो, रमपा विद्रो, संथाल विद्रो में से, वह घटना जो महराष्ट में घटित हुई थी, भील विद्रो आपका महराष्ट में घटित हुई थी, महराष गिरीन है उल्गूलन विद्रो जुड़ा बिर्सा मुंदा से मुंदा विद्रो का नेता था बिर्सा मुंदा जिस आदिवासी नेता को जगत किता यानि कि धर्ती का आवा कहा जाता था वैदे बिर्सा मुंदा साहब बिर्सा मुंदा का कार्चेत था राची जनजातिये कि प्राचीन भूमी संबंदी विवस्ता और संपूर प्यादारान क्योंकि आप देखी अंग्रेजियों के समाज से पहले कही राजय महराजय हुए लेकिन जंजातियों के छित्रों से किसी ने चर्चार नहीं गी समझ रहे हैं होज विद्रो हुआ 1820-21 के दरान खेरवार आदिवासी अंदोलन हुआ 1874 में सांबलपुर के अनेक बेटेस विरोधी विद्रों का नेता था सुरेंद साई नील विद्रों संथाल विद्रों दक्कन के दंगे और सेपाही विद्रों का सही कालानुकरम था संथाल विद्रों सेपाही विद्रों नील विद्रों दखकन के दंगे सूची एक सूची दो मोपला विद्रो केरल से समदे पावना विद्रो बंगाल से एका अंदुलन अवल से विर्सा मुंडा बिहार से 1921 का मोपला विद्रो हुआ था केरल में कहां केरल में ये सूची ये घटनाएं और सूची तितियां बैरकपूर विद्रो नवंबर 1824 बरहामपूर विद्रो फरवरी 1857 संथाल विद्रो 1856 में बिल्लोर विद्रो जुलाई 1806 में कूका विद्रो पंजाब में कोली विद्रो महराश्ट में चुवार विद्रो पष्ची मंगाल कूकी विद्रो तेपूरा आहूं गौं धर्म कूणवर ताना वगत जातरा चिंप अंग्रेजियों की विरोध भीलों द्वारा क्रांती प्यारम की गई थी मध्यपिदेश महराष्ट में तारा बगत आंदोलन जत राओ राओं ने प्यारम किया था 1914 में मात्मकादी उनके प्रविच्छारों से प्रभावित होना ये वाले पिथम आदिवासी निता थे जोड़ा नाम अब बात करते हैं आधनिक भारत में सिक्षा का अभिकास देख ली थे हैं भारत में अंग्रेजियों ने पिथम मदर्सा इस्थापित किया कलकता में भारत में जॉनाथन डंकन है ठीक है और ACI Society of Bengal के संस्थापक सर बिलियम जॉन्स और बड़ा दसी में पिथम संस्कित महावित्यार है जॉनाथन डंकन ठीक है डाला भाई नौरो जी माइकल मधू सूदंदत राजा राम मुवन राय और विवेकाननद में से हुआ है जिसे जिन्हें पेरिश की Royal Society, ACI Society की सदस्ता पिदान की थी एथे माइकल मधू सुदंदत ठीक है सरपितम भगबत गीता का अंग्रेजी अनुबाद किया था चाल्स बिकिल बिलकिन सनर ठीक है कालीदास की विसित रचना सकुंतलम का पहली बार अंग्रेजी में अनुबाद किया था सर बि अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में सिख्चा के लिए एक लाग रोके दिये थी वह चार्टर अधिनियम 1830 है इस समय याद रखिए अंग्रेजों का इकाधिकार भी व्यापार से खतम हो गया था चाय और चीन को छोड़कर चाय और चीन का व्यापार होता है 1833 के अध 30 माई 1827 को पेकासित हुआ था कलकत्ता से हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विशेश जोड़ दिया गया था परात्मिक सिख्चा के सुधार एवन विकास पर नेशनल कांसिलों आजूकेशन के स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1906 को सेडलर आयूग से संबंदित था सिख्चा से शिक्षा में सुधार एथी वेटे सर्गार ने सेडलर विस्विद्या राया हुँ आयूग निक्तिया है 1917 में लौड मैकाली संबंदित है अंग्रेजी सिख्चा से भारत की उपने वेसे काम में अधूमुकी निसेंदन सिधान संबंदित था सिख्चा से भारत की सेक्षर नीती में फिल्ता रेशन थेख्चा की निउटाली थी 1835 में इसमर्ड पतन है भारत में अंग्रेजी सिख्चा प्यारम की गई थी लौड विलियम के विंडिस बैंटिक के सासनकाल में भावे में पितम तीन विस्विद्याले कलकता मतरास बंबई की स्थाफना की गई थी 18 सथारे से संतावर में जिसके सतत प्रेतनों में से बंबई में इफ्तम महिला विसवेद्याएं की स्थापना की हुई थी डी जी के करवी ने डीकण कर भीने है टेकन एफ्चलेशनल ससायटीी की स्थापना से समधिे बीजी ति लच साब बीजी बाल गंगाधर तिलाख साथ हुए लिध कलकत्ता दिल्ली कॉलेज मेयो कॉलेज मुसलिम एंगलो औरियेंटन कॉलेज में सरफ फिता में स्थापना हुई थी हिंदी कॉलेज हिंदू कॉलेज कलकत्ता की टीक है डेविड हेयर अलेकजेंडर दफ के साथ मिलकर जिसने कलकाता में घंदू कॉलेज की स्थापना की थीcho राजयराम मोहन साभ ने मिल कर की थी बालकंगा दरिके लभ, स्वामी बेव कानम, महत्मा गांदी, मदन मोहन मालविये में सिभारती, विस विध्यालय में धार्मक सिक्छा के लिए प्रबल्व में बकालत की थी मदन मुछनमालवी यह न ही बनारस-hindoo-विसविध्याले का से ललनाच किया था यह दिखेंगी Lord Harding ने अलीगर्ड भीमरा उम्बीटकर विसविध्याले लत्नौ और बनारस-hhindoo-विसविध्याले incred ul इलावाद बविसगाले में सरपितम केंदर्य बविसगाले गोसी किया गया था तो याद रखिए बनारस हिंदु बशिपध्याले बनारसी को ठीक है याद रखने आधुनिक भारत में अगर हम लोग प्रेश का अबिकास की बात कर ले ले मीडिया आज आप लोग 14 इस्तम करते हैं लेकिन अपने आप सोचें कि अपने कर्टमों से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है सो वैसे साम तक है कि वाथ कोई ऐसी नहीं मसाले दाल ले लेगा कि नीचे मतलग दिन भार चलती लेगा हम लोग रोजगार पर बास सुने हम जरीप पर इस पर बास सुने हैं ऐसी मुद्ध्ध हमें भी पसंद नहीं है इसलिए वो भी ऐसा ही कट रहे हैं अगर अगर देश में बरबादी में अगर यह तो आपका वह उतना ही जुझा किसी निता का है क्योंकि हम भी ऐसा निताओं को चुलेंगे आप देख रहे हैं कि हमारी सांसर में अधिक से अधिक लोग दागी बैठे हुए जो बलतकारी है या तो कि आप देखेंगे मडग किये हुए हैं, आप देखेंगे डखेंगे तो उनसे आप उमीद क्या कर सकते हैं, आप नहीं तो उन्हें भेजाया हुआ, तो वो गती है, ठीक है, भारत का पहला समाचार पत्त था, बंगाल गजट, भारत का पहला समाचार पत्त कौन से था, बंगाल लॉड लिप्टन ने इसे रद किया था वह प्रेश अधिनियम समापत किया था लॉड रिपन परत्यकार की कर्तबों का निर्वान करते वूए जिल जाना जाने बाला पितम हारती ये था बाल गंगधर तिलब अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अकवार शुरू किया था तार करूँ क्या था ताराख दासने है साफी सपताहिक मेरा तुल अकवार को पिखासित करते थे राजाराम मुहन राजाराम मुहन राया 28 Александर के दसक में इंदियान मेर अक्वार का पिकास्तन हुआ था कलकत्ता से कहां से कलकत्त झेल कर्कान किदां का प्तम अंक्र में पिकासित य्ण उर्दु वासा में तार पार्टी कANDT का पट पट जा नहीं कि धृदि कि वार्टी करति टीकर फिर्ण लोकमान तिलक ने घंड्र तन कि , शेवा के उद्दिश से जो समाचारपत्य प्यारम किया था वजय था केशरी, करांती-कारी क्ली के लोग पत्ती काई जो अनेक कारों से कांग्रेस की आलोचना करती थी बंगवासी, काल और केशरी, वह समाचारपत्य जिन्नोंने भारती है निव संद्या था यह वांतर और का सवानमाग्वाथ समाऽार्प्थ, सुर्चन्द ऒिध्यासागर ने। सौंपेकास नमक्त समाचाट पत्त किसे नेट रूम किया था इसुर चंद विद्धियासा गन्यू इंडिया लीडर यंग इंडिया फ्रेग्रेस जनरल अकवारों में सी मुख्य था वदारवादियों की नीतियों का फचारक था लीडर दा इंडियान ओकिनियान पत्त नहीं चपा जाता था उर्दो भासा में इंडियान ओकिनियान पत्तिका के पितम संपादक थी मनसुखलाल नज्जद एक सप्ताहिक की रूम में यंग इंडिया का सुभारम किया था हॉम्रूल पार्टी के भारतियों द्वारां अंग्रेजी भासा में प्यकासित पितम समाचार पत्ता हिंदू पिट्टियोड नेल आंदोलन का जमकर समात्रन करने वाले हिंदू पिट्टियोड की संपादक थी हरिश्चंद मुखर जी अंगिरी जी सकताहिक बद्दे मात्रम के साथ अपने को संभड़त किया अरविंद गोहसने इंडियान नेसन पंजाब के स्री और डॉन में से जिस अक्वार का अप्विकासन पठना से हुगा था वह है इंडियान नेसन सौदेश भाहनी के संपादक थे के रामकिशन स्फिल्डे अंग्रेही पत्तर इंडिपेंटेंट जुडा हुआ है मौतिलाल नहरू से मौतिलाल नहरू से भारत समाचारपत मराथा, प्रजामित, गुजराती, नायक, बंगाली, दैनेकार्ष, सिफरसाद गुप्त, दा लीडर, मदन मुहन मालविये, दा नेशनल हेरार्ड, जवाहलाज मेरू, दा पोईनियर, जोर्ड जैलेन, ठीक है कांपोर से पिकासित जिस समाचारपत्त के मात्यम सिपिजय सि बिजोलिया, अंदोलन को समुचे बारत में चर्चा का बिस्या बना दिया था, वह था प्रता, हर्जन के परम्ब करता थे महत्मा गांधी, हर्जन किसने निकाला था, ए महत्मा गांधी साहब ने, ठीक है, याद रखिए, गांधी जी द्वारा, सुरू किये गए एक सप्त हर्यन का प्यारम अंग, 11 प्रवरी 1923 को पिकासित रुगा था, पूना बर्थमान पूरी से, मराठी पाक्षिक, 22 भारत कारम किया था, बियार अंबेडकर साहब ने, अल हिलाल, कॉम्रेड, दा इंडियान सोचिल, सोचियोलोजिस्ट और जमीदार में से, वह जनरल जो अब समाचारपत्त को प्यारम किया गया था, हुए था, बंदे मात्रा, कौन सा, बंदे मात्रा, समाचारपत्त हुए, और ये संपादक हुए, हिंदू, जी सुभरमन्यम अयर, सुधारक, जी के गोकले, वैस ऑफ इंडिया, दादा भाई नौरो जी, बंगाल, बंगाली, एसन बना जी, बंबिक क्रोनीकल, ए फ्रोसाह में था, कॉमन भी, एनिवेसेंट, लीडर, मदन मुहनमाल भी, सायचलाइट, सचगारन सिंगा, इंडेपेंडेंट, मौतिलाल नहरू, जेस्टिस, टी एम, नायर, सूची एक, सूची दो, अब्दूल कलाम आजर, अलहिलाल, फ्र इंडिया, महतमा गांधी, यंग इंडिया, लोकमान इतलग, केशरी, कौमी आवाजपत्य का आरम किया था, जवालाल नहरू है, सही समले थे, नाव जीवन, एम के कांधी, सौराज, टी पकासन, प्रभाद, एनसी किलकर, कौमी आवाज, जवालाल नहरू, सही समले थे आप कर, महतमा गांधी, यंग इंडिया, बालगन गदलतिलग, केशरी, एनिवेसंट, कौमन बील, बी आरम बीड कर, मुक नायक, एनिवेसंट, निव इंडिया, दादा भाई नोरोजी, रास्त गोपतार, ठीक है, याद रखे, एवी आँगे दिखते हैं, एनिवेसंट द्वा बंदे मातरम, ब्रह्मा बंदव, ए संध्या, उपाद्या संध्या, मुहमद अली, हॉमरे, एस ए डांगे, ए दासोसलिक निकाला, मुझभपर आहमत, नवेव, और गुलाम उसें, इंकलाव, एम सिंगर वेलू, लेवर किसान गजट निकाला था, ठीक है, अगर हम सामाधी इवन धार्मिक सुधार आंदूलनों की बात करें, तो 19-20 सदाप्धी के धरम इवन समाध सुधार आंदूलनों ने, जनसंख्या के जिस बर्ग को मुक्ता आकर्सित किया था, बुद्धी जीवी, नगरी यह उच्छ जातिया, उदार, रजवाडे, कथन 1, 19-20 सदी के सामा माने जाते थे, ए भी सही है आपका, ए आर दोनों सही है, ए की सही ब्याक्या भी आर है, कुलीन, जमीदार, नवीन, धन्वान भ्यापारी, सिक्षित हिंदू मद्यमबर्ग, और सिक्षित मुसल्मान में से हुआ बर्ग जैसे सरब्रितम पष्टमी सब्रिता से ने प्रभा जावित किया, सिक्षित हिंदू मद्यमबर्ग, भारती जागरिती का जिनक कहलाता है, राजा राम मुहन राय, भारती पुनर जागरिता का पिता कहा जाता है, राजा राम मुहन राय, भारती राष्टबाद का प्रेगंपर माना जाता है, राजा राम मुहन राय, भारत का समाज की स्थाफना की गी थी 1828 में राम मोहन राजा राम मोहन राय द्वारा राजा उपादी दी थी अकवर सेकंड ने दी इन्हें उपादी राजा की राजा राम मोहन राय की समाद्धी वेश्टल इंग्लेंड में देखने को मिली आगे है कलकत्ता यूनिटेरियं कमेटी टेवर्नेकल और निव डिस पैंशन तथा इंडियान रिफॉर्म एस्टोसियेशन में से केसाउचंद सेन का सम्मझ था टेवर्नेकल और निव डिस पैंशन तथा इंडियान रिफॉर्म एस्टोसियेशन की इस्टापना से इन दोनों संगटनों से समंदिते कौन केसाउचंद सेन ठीक है पार्थी ब्रह्मा समाज की संस्थापक थे केसाउचंद पार्थी ये ब्रह्मा समाज की संस्थापक कौन केसवचन ब्रह्मा समाज का सिध्धान ताधा रिता एक देवबाद पर एक देवबाद पर बाल विवाद सतीपिता प्रक्षात सिक्षा और मूर्ति पूजा में से हुआ है जिसका विरोध राजराम मुवनरा ने नहीं किया था इन्हेंने एक आज रखें सतीपिता का किया था मूर्ति पूजा का किया था लेकिन पत्षयात सिक्षा पर रोध इनोंने नहीं किया था ठेक है ब्रह्मा समाज के वारे में इसने मूर्ति पूजा का दिरृत किया धार में ग्रंथों की ब्याक्या के लिए इसने पुरोहित बर्ग को आस्वीकार किया याद रखिए आप देखेंगे बाल विवा सती पिथा और मूर्थी पुजार यह भारत में विद्धमान थे उस समय आप सूचिए पश्चात चो सिक्षा देचों में इस तरह की पिथा नहीं थी कि बाल विपार नहीं होते, लिए कि राजा राम मुगर्य मुझार अन्हें लागा कि उस तरह की सिक्षा इस तरह की नहीं है तौन विध्यू नहीं किया 19-वी स्थाथधी के उत्राड में नव हिंदुबाद के सरमस्ष्ट पीती निदी थे स्वामी वेवेकानन्द एक उस्टेंस कई बार पूछल जा चुका है बहुत ही मात्पून है बिवेकानन्द ने सिकागो में आयजित पार्लियामेंट और वर्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था 1893 में वह याद रखी अगर बिवेकानन्द की पहचान की बाद के तो यही से पूरी दुनिया में वह पहचानने जाने लगे थी तो कई बार पूश लेता है कि बिवेकानन्द साहब ने सिकागो में आयजित पार्लियामेंट और वर्ड्स रिलीजन्स में भाग कब लिया था तो 1893 में पिख्याद समाज सुधारग जिसने ज्यानयों करमयों और राजयों नामा कुस्त के लिखी यह स्वामी विवेकानन्द साहब स्वामी विवेका नंद साहब रामकिष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेका नंद साहब ने किसने स्वामी विवेका नंद साहब ने स्वामी विवेका नंद साहब ने रामकिष्ण मिशन की स्थापना की 1897 में यहां एक बात और याद रखिए आप देखें सुवाष दे इंद बहुत आपको मिलीगा बाकी की फालतु मूवियों से अच्चा है बहतर है यह आप देखते पढ़ता रहा पढ़ लिया करें यह से क्या होगा इतिहास भी आपका ठीक होगा और आपको मदद भी मिलीग भी बहुत को सीखने को भलेगा, साल्दा बनी थी रापकिष्ट ने परमःस की पदनी, दयानन्द सरसुती द्वारे इस्थापे थे, आर समाज, क्या आर समाज, आर समाज की स्थापना कभी, 1875 में, बेदों के पुनरुद्धान का सिरे है स्वामी दयानन्द सरसुती को, बे सत्यार्थ पिकास की रचना की थी, स्वामी दयानन्द सरसुती द्वारे, ठीक है, सत्यार्थ पिकास पवित पुस्तक है, आर समाज की, सुधी आंदोलन का समर्थन किया था, आर समाज द्वारे, अच्छा सासन सोसासन का इस्थानपन नहीं है, किसने कहा था, स्वामी दया तो राष्ट भासा आज आप कहें कि आपके देश की राष्ट भासा है यह नहीं है हिंदी विलकुर राष्ट भासा नहीं है आप समझ रहे हैं राष्ट भासा का मतलब सीधी सी बात होता है कि देखे अभी आप चाइनीज कह देते हैं भासा जापानी भासा कह देते हैं रसीयन भासा कह देते हैं लेकिन आप कभी नहीं कहेंगे कि हिंदी भासा पूरे भारत में बोली जाती है अभी आपने देखा है राष्टी भासा बन और दूसरे चित्री भासा आपनी लाग व़ूनी चीए तुल्सिदास राजा राम मोहराय स्वामी विवेकानाद और दयानद सरसुती का सही क्रम है महराष्ट में परात्ना समाज की स्थापना उई किसने की थी आत्मा राम पांडु रंगने महराश्ट में प्राप्ना समाज का मुख संचालक था M.G. रनाडे साहब ठेके देव समाज की संस्थापक थे सिव नारायन अगनी होत्री 1813 इस भी में सत्थ सोज तक समाज की स्थापना की थी जेवतिवा फूले ने जेवतिवा फूले ने गुलामगिरी की लेका कों थे जेवतिवा फूले पिछडे बर्गों का उध्यार मुख कारिक्रम था सत्यसोधक समाज का सत्यसोधक समाज में इससे संगठित किया महराथ में एक जाती विरोधी आंदुलन वह बंगाली नेता जिसने समाजिक दार्मिक सुधारों का विरोध किया रोडी वादिजा का समध्धर किया एथे राधा कांथ दियो राधा स्वामी सत्सं के संस्ता बक्ति सिपदयाल साहब महराष्ट का वज सुधारक जिसे लोखित वादी कहा जाता था तो एथे गोपाल हरी देशमुक इन्हें लोखित पादी कहा जाता है महराष्ट में विदभाप उनरविवा इतु अभियान का नितित किया था विष्णु परुसराम पंडित ने विष्णु परुसराम पंडित ने 19 वी सदी की महार्मितम पार्सी समाज सुधारक थी वहराम जी एम मालावारी दी एज और कॉंसेट एक्ट पारित हुए था 1891 में कब 1891 में उसका विदान संबल तथा समाजिक और धार्मिक सुधार उसने समाजिक बुराईयों के निराकन के लिए विदान निर्माट कर सहारा लिया दाल विबा परदा वित्तअ कि उन्माले कि लिए आवीराम परिस्यम किया सामाजिक समस्याओं कर राष्टी इस तर पर विच्चार विवर्स को परोसायत करने हीची तो उसने भारती राष्टी सामाजिक सम्हेलन का उद्गातन किया, जिसके उद्भीशन बहुत बर्सों तक भारती राष्टी कंग्रेस के साथ होते रहे, इस सुद्धेर्ण से मैं संकिती प्यर्ति हैं, महादेव गोविंद रनारे, महादेव गोविंद रनारे, भारती सुतंता अंदोलन की समय राष्टी सामाजिक संभिलन नेशनल सोसल कॉंफरेंस का गठन किया गया था इसके गठन के लिए उत्तरज़ागी कारत था भारती राष्टी कॉंग्रेस अपने कारकरब में सामाजी सुधारों को नहीं रखना चाहती थी इसके लिए फिस्तुद उद्देशों के लिए उसने अलग से संगतन बनाने के सुझाओ दिया था ठीक है सही कतन है केसाचंद सेहन की नेतते में ब्रहमा समाज ने नारीशिक्षा के लिए अंदोलन चलाया था लुकुषाई है बिनोवा भावी ने सरनाथीओं को में काम करने के लिए सरोधय समाज की स्थापना की थी बिलकुष सही है 1856 में कानून पारित हुआ वह है धार्मिक आसुगिधा कानून हिंदू विद्वा पुनरविभा कानून ये दोनों पर्शिमी भारत के डी के करवी का नाम जिस संदर्म में आता है वह है इस्त्री सिक्षा और विद्वा पुनरविभा के लिए संगर्स किया उसे कानून रूप से बैत बनाने में सफलता पराप्त हुई इस और चन बिद्विद्वा सागर्स ठीक है सही कतन है 1839 में बिलियम बैल्टिंग निस्थी विथा को कानून द्वारा अपराद भुसित कर दिया और 1856 में सरकार ने कानून बनाया जिसके अंसार हिंदू विद्वा पुनरविवा कर सकती थी और 1875 में स्वामी दयानन सरस्थ को द्वारा आरे समाज की इस्ताफना करेगी यह सभी कतन आपकी विल्गुस सही है 1833 की एक्ट 5 में एक्ट 5 में ने गैर कानूनी बना दिया था गुलामी यानी की दास्ता को 1872 में नेटिब मेरेज एक्ट को बारित कराने में मात्पुन गुन के निवाई थी के सोचंद सेंड ने इसमें मुख भुमी का निवाई थी राजर राम मुहन राय ने ठीक है उनी की एक तरह से मेहनत का नतीजा था और नेटिब मेरेज एक्ट को बारित करने में मात्पुन गुन क्या निवाई थी के सोचंद सेंड ने बाल बिवा पिताव को नेंतित करने ही तो 1872 की सिविल मे अधिरिच एक्ट ने लड़कियों के विवाह की नियुनतम निल्दारित की थी 14 वर्स कितनी 14 वर्स अठारे सो तिरी रिपन में जनमे एक पश्टिमी भारत की पारसी थे कि इंडियान इस पेक्टेरर तथा व्वाईस ऑप इंडिया की संबादक थी एक समास उधारक थे और सम्मती आयू अधिनियम 1891 की पक्ष में तिरमोग संगर्स करता थी इन तत्थों से संबंदित कौन हैं बी एम मालावारी के बारे में इस अभी पाइंट कहा गये हैं सार्दा अधिनियम के लड़कियों इवन लड़कों के विवा की ने उन्तम आयू किरमसा निद्धारित की गई थी 14 और 18 वर्स अभी आप देख रहे हैं कि 18 और 21 है 18 महल लड़कियों के लिए और 21 लड़क आपकी क्या रहा है आप लोग नीचे बताईए ऐसे सब्दे में लिखिये जो पड़े लिखे जैसा लगे फिर आप अपना कोई और सब्दी उच करने लगें कि मत करिए गा ऐसे आप लोग पड़े लिखे हैं आप लोगों को सोभान ही देता है सार्दा एक्टिप्समंदि सब्सक्राइटी की सफलता मुखता थी एनिवेसेंट के कारण यह भी आपका सही समले थे वस आपको याद रखना है राजाराम होन राएट ब्रह्मा समाज स्वामी दयानंद सरफशति आरे समाज स्वामी विवेका रामकिष्न में संद महादेयो और गोबिंद्रा नाडे प्रात्ना समाच से संब्धितों ठीक, थियो सोफीकल सुसाइटी एनिवेंसेंड प्रात्ना समाच, डॉक्टर आत्माराम पांडूरंग, आत्मीय सभा राजा राम मुहन राय, भारतिय ब्रह्मा समाच केशवचंद सेंड, राधास्वामी ससंग तुलसी दा, तुलसी राम, ठीक, एक सूची, एक सूची दो, ब्रह्मा समाच कलकत्ता, मादव धर्म सभाज, धर्म सभा सूरत, आर समाच बंबई, नदवा उल्मा लखनव, ठीक, याद रखिये देंगे, आंगे है आपका सही समले थे, सत्तोधक समाच, ज्योतिवा कुले, मौहम मन्नन, एंगलो औरे देविन्राट टायगोर, दी सर्वेंट आफ इंडिया ससाइटी, गोपाल किष्न गोखली, एंची सीतलबाट, वी एन राव, और अल्लादी किष्ण स्वामी एयर पिक्ख्या सदस्ती, सर्वेंट आफ इंडिया ससाइटी की थे, सर्वेंट आफ इंडिया ससाइटी की थे, गोपाल किसमें गोख़ले न है बहुचन समाज का संस्थापक कौन थै ? मोकंद राव पार्टल पर्यक्ठ . मंदिरों में परवेश के इधिकार की माग फीश्दी के कारण 1800 निर्वेarily है यादी भगवान आजपरस्ता को सहम करते तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूगा किसने कहा था बालगंगदर तिलगन देखिए कुछ को इसी के कारण आपने देखा है कि हमारे देश में एकता नहीं रही और इसलिए आप देखिए बहुत टैम बाद जागी तब आ जा सेंड यह कहा कि ब्रह्माबाद कुभिस धर्म बनाना चाहिए दयानन्द सर्वस्ति हिंदु धर्म की पहचान बेदों में सथापित धर्म से की रामकिष्ण परमांस इस पर जोड़ दिया कि इस सुर्व तक पहुंचने की कई मार्ग हो सकते हैं समा सुधारकों को सुधारक जो संस्क्रित भासा में प्रवीता के लिए जाने जाते हैं दयानन्द सर्वस्ति सुर्चंद विद्या सागत और राजा राम मुहराय सही कतन हैं ब्रह्मा समाज की एक एक स्वरवाद का समर्दन करता था आर समाज ने सिक्चा की विकास में युगदान दिया रामकिष्ण मसन और आर समाज में समानता थी तीनों ही राजनेतिक उद्देशों के लिए नहीं बने थे लेकिन तीनों नहीं देश वक्ति की भावना के विकास में साहता भी दी थे सही है डॉक्टर एनिवेसंट थियो सॉफिष्ट थे थियो सॉफिकल सुसाइटी का अंतराष्ट के मौलाना हुसेन अहमदने मौलाना हुसेम हुसेन अहमदने देवबंद आंदोलन यूपी सहीवत्वरांथ में प्यारम हुआ था 1866 में आप लोग सहीवत्वरांथ के दिप्ते उत्तरवदेश को पहले समझ रहे हैं 1924 का बंगाल का तारकेश रांदोलन बेरुद्धा मंदिरों में वहिष्टाचार का हाली पद्धिती समंधित हैं बंदुगा मजदूरों से बंदुगा मजदूर से अब चलते हैं कॉंग्रेस से पूरुक स्थापित कुछ राजनितिक संस्था हैं आप देखते हैं कि 1885 मे आप देखने कि कई संगठन थे तो कौन-कौन सी उनके बारे में जाले ज़ेते हैं महादद में जिस राजनितिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम किया था जमीदारी असोशीयसन जमीदारी एससोशीयसन धी दकन आसोशीयसन दा इंडियान इसोशीयसन दा मद् सभाव दीपूना सार्जिनिक सभा में से जिसने ऐस इञाज़ सो पचत्तर में हाउस ओपकॉमेंस में याज़ का पिस्तोत करती हुए बेटेस संस्तत में भारत की पित्याइख्च पिती-निदीतक की मांग की थी तो यह था दीपूना सार्जिनिक सभा दीपूना सार्जिनिक सभा ने यह काम किया था ठीक है इंडियन एसोसीयेशन के संस्थापक थे एसन बनल जी इंडियन एसोसीयेशन के संस्थापक कुन थे एसन बनल जी ठीक है सबसे प्रमुक सस्था थी इंडियन इसोसियेशन आफ कलक्ता इंडियन इसोसियेशन आफ कलक्ता शत्यंदनाथ टेगौर सुरेंदनाथ बनर जी, आर्सी दत और सुभाष चन्दबॉस में से वंडिता जो गेटिस द्वारा इंडियन श्रिविल सर्विस से बरकास्त किये गय तो यह था Indian National Conference इसका आंगे चलके आप देखेंगे 1886 में Congress में बिलाइकर दिया गया था राजनेतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहली भारतिय थे सुरेदनाद बनर जी कौन से सुरेदनाद बनर जी सही कालक्रम है मद्रास महाजन सभा मद्रास महाजन सभा की स्थापना हुई थी 1884 में 1850 में इस्थापित बंबई Presidency Association के संस्थापों को में से एक था फिरोध साय मेहिता फिरोध साय मेहिता बैटिस East India Company बैटिस इंडिया सोसाइटी लंदन इस्थ इंडिया एसोसीएशन लंदन नेसलनल इंडिया एसोसीएशन लंदन इंडिया एसोसीएशन कलकत्ता में लेखने को मिलेगी ठीक है संबंधि थे, संस्थाओं का सही कालकुरांग की बात करें, तो बंग भासा ब्कसी सवा, Land Holder Society, बंगल बेटिस, इंडिया सोसाइटी और इंडिया लिग, ठीक, कुछ और आपकी पइंट है, इस संगाठन हो गए, इसके संस्थापक हो गए, Landholders Society द्वार्कानाथ टेगोर थिसकी सतापक British India Society William Adams Indian Society आनन्द मुहन बोस Indian Association SN बनर जी थिसकी सुची एक सुची दो India League शिसिर कुमार गोस Indian Association आनन्द मुहन बोस भार्ती राष्टी उदार संग स्वरेनाथ बनर जी United India Patriotic Society Association इसेयाद एहमन खान देश के जन सापक टिक Asiatic Society आप बंगाल 1784 Asiatic Society आप बंबे 1884 Royal Asiatic Society आप ग्रेट बेटेन 1823 Landholders Society आप बंगाल 1838 इसने इन सब की इस्तापना हुई टेक है सामने दियेगे डेट यादर रगी British East India Baptist Indian Association Association लाधा कंद देव Bombay Presidency Association KT Telen Central Momentan National Association Sayyad Amir Ali Servant of India Society Gopal Krishna Gopal Krishna Gopal Gopal भारती राष्टी Congress के बारे में अगर हम बात करें तो भारती राष्टी Congress के स्थापना की थी A.O. Hume ने इसे आप देखी याद रखिये से पिता भी कहते हैं देखा हैं कॉंग्रेस के बारती राष्टी Congress के संस्थापक थी आसेनिक सेवक बारती राष्टी Congress की स्थापना हुई थी 1885 में बारती राष्टी Congress की पित्वन अधिवेशन में भाग लेने वाले पितिन इडियों की संख्या थी 72 यानि की बारत्तर बारती राष्टी Congress का पित्वम अधिवेशन गुए था बंबई में कहां बंबई में बारती राष्टी Congress के पहले अद्देख थे W.C. बनर जी बारती राष्टी Congress का 1885 में महा सचिप था A.O. Hume बारती राष्टी Congress की स्थापना किसे में भारत का वास रहाए था Lord Daprain Congress को सोखने दर्सी है अलूर्प संक्य एक जन्ता का पिती नहीं थी बताती हूँ इसका मजा बढ़ाया था किसने Lord Daprain Lord Daprain न बढ़ाया था उनका मजा ठीक है अंगले आँगे दादा भाई नोरो जी G. सुरेंधनाद बनर जी में से भारतीय राष्टी Congress के स्थापना अधीवेशन में उपस्तित नहीं थे सुरेंधनाद बनर जी इस अधीवेशन में जब इसके स्थापना होई उसमय उपस्तित नहीं थे इसमें ठीक है कौन कौन था दादा भाई नोरोजी, जी सुभामन्यम आयर और जर्श्टिस रानाडे ये तीनों लोग उपस्तित थे लेकिन सुरेननाद बनाजी उपस्तित नहीं थे भागतियराश्टी कॉंग्रेश के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता की थी दादा भाई नोरोजी ने, किसने दादा भाई नोरोजी ने कॉंग्रेश के लिए समर्थन पराप्त करने के लिए 1889 में एक सम्ति स्थापित की गई थी उस सम्ति का सभापती था बिलियम दिगवी भागतियराश्टी कॉंग्रेश के सरफितम मुसलिम अध्यक्ष थे बदरुदीन तेयर जी याद रखिए पितम मुसलिम अध्यक्ष बागतियराश्टी कॉंग्रेश के पितम निर्वाचित यूरूपी अध्यक्ष था जोर्ज यूले तो याद रखिए अंग्रेश पहले अंग्रेश थे जो कॉंग्रेश के अध्यक्ष बने फरोसा में तक हाकेम अजमल खान खान अब्दूल गफार खान तथा सर सेयर एहम में से वह जो भातियराटी कॉंग्रेश से कभी सम्मंद नहीं रहा हुद का सर सेयर एहमद का याद रखिए सभी आपके विस्तार में आप लोग पढ़ चुके हैं आपके NCEIT में भी पढ़ा था और आपकी जो किरन सावान क्यान बुक्स है उसमें भी बहुत अच्छे से प बाल गंगाधर तिलक में से हुआ है जो भारतिये राष्टी कॉंग्रेश का अध्यक्ष कभी नहीं चुना जा सका बाल गंगाधर तिलक कभी इसके कॉंग्रेश के अध्यक्ष नहीं है ठीक है एनई बसेंट रही मोथदीलाल मेरू रोड़ और लाला लाचपतत रह है या लट्चिमी पंडित में से भारतीय राष्टी कॉंग्रेस की अध्यक्ष रहे हैंनी वैसेंट। वह रवाइ दीवेशन जिसके लिए कॉंग्रेस ने पहली बार एक महला को अध्यक्ष चुना था modifying पॉइंट यहां याद रखिए अगर आपसे पूचे कि पहली भारती महला कौन थी तो सरोजनी नाइडू ठीक है बारती रख्टी कॉंग्रेस का दूसरा दीवेशन दादा भाहि नोरोजी के अध्यक्षता में हुआ बारती रख्टी कॉंग्रेस तथा मुसलिम लिग दोनों में लखनव में 1916 में दीवेशन किया जिसे आप लोग लखनव समझोते की नाम से भी आप लोग जानते हैं ठीक ह बारती रख्टी कॉंग्रेस का 27 वा अधिवेशन हुआ था बांकीपुर में बारती रख्टी कॉंग्रेस का वया अधिवेशन जिसमें बाल गंगधर तिलक ने अभी व्यक्त किया था कि सुराज मेरा जनमसिद्धा दिखा रहे मैं उसे लेकर रहूँगा ए लखनव अधि विशन 1916 के में एक कई बार कथन बन जाता है सुराज मेरा जनमसिद्धा दिखा रहे मैं उसे लेकर रहूँगा किसका वक्तब है किसका नारा है तो बाल गंगा धर तिलक से जुड़ा हुए ठीक सही कथन है सी आरदास ने जब कॉंग्रेस अध्यच के रूमे कार किया तो बेज जिल में थे अलफेड बेब 1894 में कॉंग्रेस के अध्यच थी ठीक है कॉंग्रेस अंधोलन ना तो लोगों द्वारा पेरित था नहीं नहीं उनके द्वारा सोचा या यह उजिनाबद किया गया था यह किसने कहा था सरसियद अहमद ने आगे बात करते हैं हम लोग कॉंग्रेस पतन के लिए लड़ खड़ा रही है मेरी सबसे वड़ी अभिलासा है जब तक मैं भारत मूंग्रेस की कुस की सांतिपूर समाक्ति में सहयोग करना है और यह अकतन किसने कहा था लौड करजन ने कहा था कॉंग्रेस के बारे में ठीक लागू करने की वकालत की थी वे थे सवाश्चेंद बोस कौं थे सवाश्चेंद बोस वह सवतंता संळनी जिनओन है भारत के सवतंता पराप्ती के लिए के बाद सुझाओ दिया कि भारती रट्टी कॉंग्रेस को समप्त कर दिया जाय तो यह थे महत्मा गांदी आप सोच वही हालत देख रहे हैं आप अभी भी, कि मतलब गांदी जी के नाम पर और जब से उन में जो भी जो नेता जुड़े हुए है, वही पुरानी कॉंग्रिस के नाम पर बोड पड़ रहे हैं, कितनी मतलब अपनी मौत मर चुकी है, उसकी तरह से उसका नुकसान के से हुआ है, उन्हें कुछ नुकसान नहीं हुआ, वह तो पॉलिटीसियन है, उसका नुकसान हुआ जन्ता को, हम आप जैसे चात्रों को, समझ रहे हैं कि आप देखिए कि आपकी लड़ाई नी लड़ने के लिए कोई खड़ा नहीं है, जब विपक्च मजबूत होता है, तो आप सोची पक्च भी डरता है, और आज देखिए कि विपक्च की जीतने का सबसे बड़ा एक तरह से आप कहिए कि किसे जाता है श्री विपक्च को, क्योंकि विपक्च इतना कमजोर पड़ गई कि जन्ता का वरोसा ही नहीं रहा है, तो उसके जन्ता के पास कोई अच्छा उप्सन ही नहीं तो वो चलो इससे दे देती है वो, आप समझ रहे हैं, अमरा सर के भारती राट की कॉंग्रेस अधिवेशन उन्नीस सो ननीस के पिस्ताव के अंसार, महत्तमा गांदी द्वारा कॉंग्रेस का नाय समझान लिखने के लिए उनकी सही भेतु चुना गया, एन सी केलकर और आईवी सेंकु, कॉंग्रेस के एक अधिवेशन में गवर्नर जर्रल ने भाग लिया था, वह गवर्नर जर्रल तथा अधिवेशन का इस्ताव था, लौर बिलेंगेटन बंबई, 1915 में, भारती राटी कॉंग्रेस का अधिवेशन जिसके अधिवेशन सी विजय रागो चिरियार ने की थी, नांग पूर अधिवेशन उन्नीस सोबसी की, ठीक है, कॉंगरेस में पहले बार भारती रिया सक्केपिति अपनी नीती घोसित की थी, नांग पूर अधिवेशन में, 1922 में गया के एंडियन, नैसनल कॉंगरेस के अधिवेशन के अधियशन thought, छितरन बारतिय राष्टी कॉंग्रेस का एक मात अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महत्मा गांधी द्वारा की गी थी यह था बैल गाओं अधिवेशन 1924 का इसे भी याद रखी कई बार कुछ लेता है केबल यह से एक ही बार की है महत्मा गांधी ने अध्यक्षता बैल गाओं 1925 यह पहली भारती महला थी कानपूर जो अधिवेशन हुआ था कॉंग्रेस का 1925 में तब की थी इन्होंने डॉक्टर राजिन पे साथ बंबाई अधिवेशन में 1934 में अभूल कलाम आजाथ रामगर्ण 1940 में ठीक है बारती राष्टी कॉंग्रेस था हुआ अधिवेशन जिसमें जवाला लेरू समाजबात को भारत की समस्याओं को हल करने की पुंजी बताया था लखनव अधिवेशन में बस 1930 के भारती राष्टी कॉंग्रेस के हरीपुरा अधिवेशन की अजन्द हच्छता की थी सुभास्चन बोस सहाबने सुची एक सुची दो सुची एक में कॉंग्रेस के अधिवेशन हो गये सुची दो में अधिवेशन हो गये डॉक्टर एम ए अंसारी मद्राज, पुरुसोंतम दाश्टन नासी, सर्विजनी नाइडू, कानपूर, सुभाश्यन वॉस हरीपुरा लगाता च्छे बर्स तक भारतीय राष्टिय कॉंग्रेस के अधिक्ष से अगुल कलाम आजाद जब भारत सुतंथ हुआ, उस समय कॉंग्रेस के अधिक्ष कौन थी? जेवी किपलानी जंगर्मन पहली बार गया गया था भारती राष्टी कॉंग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बालगंग अधर तिलक ने भाग लिया था अमरस्तर अधिवेशन उननीच सो उननीच में और अठारे सो च्यानवे की अधिवेशन में आपका जो बंदी मात्रा में उससे गाय गया था ठीक है दो पॉइंट को याद रखिए वो भी कलकत्ता भी ही अधिवेशन हुआ था फिर आपका कॉंग्रेस में गरम दल और नरम दल कॉंग्रेस के नरम दल के निताओं के आंदोलन की बदिती थी राजा बामध्य आंदोलन एक तरह से देखिए नरम दल की यही थी कि हाथ जोड़ना से भारिश करना पत्त लिखना यही इनका काम था मतलब अच्छे से आप स है एक सोदेश आंदोलन काउसा सोदेश आंदोलन से अधिक तर नरम बगति नेता थे शहरी छेत्रों से किसे शहरी छेत्रों से 1904 से लगातार भारत को सोसासन देने पर बल्दी आगया दादभाई नोरोल जी ने बाल गंगाधर तिलक मदलनाल और उधम सीन और गुपाल किसन गोकले में उगपंती नहीं थे गुपाल किसन गोकले नहीं थे यानि की गरम दलके नेता नहीं थे बारति रख्टी ये कॉंग्रेज का प्राधना याचना और विरोष की राजनीती करने का अरूप लगाया था बाल गंगाधर तिलक में वेरियाद रखिए नरम दलके नेताओं की यही एक तरह से राजनी दिर थे यहीं कॉंगरेस की प्रात्ना यह अचना की नीती अंततागर समात होगे बालगंगा दर तलक की नेदत में बारतीय राष्टी ये कॉंगरेस बारतीय राष्टी आंदोलन गरम पंथियों की प्रभाव दिन आया 1906 की बाद अरवेंद गोस दादाभाई नौरो जी जी के गोकले और S.N. बनर जी में से कॉंगरेस के गरम दल से संबन दित था अरवेंद गोस राष्टी अंदोलन में बाल गंगादर अतलग, दादाबाई नौरोजी, एम जी नराडे, गोपाल खिश्न गोकले में से, नरम दलिये के तौर पर नहीं जाना जाता था, बाल गंगादर अतलग को, सेरे पंजाब के नाम से मसूर थे, लाला लाजपत राय, याद रखे, ला भाई नौरोजी, गोपाल किस्न गोकले, और लाला लाजपत राय में से, भारतिय राष्टी कॉंग्रेस में ओधारबादियों से जुड़ा नहीं था, लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय ने अपने राजनितिक गुरु माना है, मैजिनी को, किसे मैजिनी को, गोप ज़िसला के कि गया जाता एके रहिए असांति के जनक में जानेकोई बालगेंगाधा ध्र तिलक को असांती द्यनक सब्सक्राइब कहा था वंद्वान के छलाब मेरी दर्ज़बी है तो यह थे मैक्स मूलन मैं मैं उन्नेसो आठ में च्छे वर्ष की कारावास की सजा सुधंता संग्राम की जिस उगवादी निता को दी गई थी वह थे बाल गंगंदर तिलक कौन थे बाल गंगंदर तिलक सहब भारत की सुधंता अंदूलन के पैरंबिक तोर में उगवादी विचात धारों को निरूपित करता है सम्मिधानिक साधनों और रियाची काओं के स्थान पर आक्रमक साधनों से सौसासन प्राप्त करना बारती मुसल्वान सामान रूप से उगवादी आंदोलने की और आगर से नहीं हुए इसका कारण क्या था इसने गड़पती महुत सो सुना होगा समझ रहे हैं इसी कारण थोड़ा धरम में बठा हो गया कथन एक कारण आर बाल गंगादर तिलक संपधायक तावादी थी गलत है उन्होंने धरम का राजनितिक अस्त के रूम में फिर्योप किया यह बिल्कुल सही है यानि कि कथन ग पका स्रीगरिस किया था बीजी तिलक में वह व्यक्ति जिसने महाराथ के गड़बती उस्साव का ऐसा कारया कल्ब किया कि वह एक ग्राट की उस्साव हो गया और उनका स्वर्वुप राजनितिक हो गया बालगंगदर तिलक की अर्थी उठाई थी तो सौकत अली ने याद की सावर करने इसके भी पोंच लिया कि अभिनाव भारत की खोच किसने किसने गटन किया था इसका बीनी सावर करने 1905 में कृतिकारी संगटन 1 मरल dictate महारा wellbeing का hon महरात्श्ट में मित््च मिला संग्ल को सुरू किया था बिनायक दाम उदर सावर करना ने बिडि सावर करना ने ठुट मिला बिडि सावर के के बारे में सही कलता ने क्या है उन्होंने अभीने भारत नामकरांथी का रिफ शंगटन की brushing आपना की भारती राष्टवादियों को पिरित करने के उत्तिस से उन्होंने मैजनी की जीवनी लिखी उन्होंने भारत का सुतंता संग्राम 1857 नावक पुस्तक लिखी जो 1857 के विद्रों का एक राष्टवादी द्रेट्टी कून प्लान करती है बैटिस कैसे मुक्त होने के लिए बे एक चलते जहाद से कून पड़े थे इस अभी कतन आपके विल्कुछ सही है अब देखिए सिवल सर्वेस में इसी तरह को गुश्चिंस बन जाएगा कि वीडी सावर के बारे में आपको सही कतन चुनना है इन्मेसे और आपको नीचे उप्सन दे देगा उसके बा सथाफना कह placebo कि 25 में किसने कर गेवा अनुसीलयन समति की स्थाफना depressed कि किrement concraft कि करिया क्लाप उस ने जिस गुप्त क्रांथ करी संगठन को बंगाल में जिनम दिया वह है अनुसीलयन सम्ती बालगंगादर तति Coin Lifetime को लुप्तम दिया गया क्रांतीकारी आंदोलन की तौरान 7th Aa के कारांतीकारी आत्राइटबडल में हुल साहिस फिर स्टा harassment इक भाए ऐख जा लोग हो ने दिखा है कि आप लोग जब लोग करते हैं चात लोग तो आप लोगों को देश दुरोही ठहराया दिया जाता है और आतंक बादी भी बोल दिया जाता है कि आप सरकारों के खिलाब जा रहे हैं तो देखिए सरकारों के खिलाब जाना मुझे रगता है कि देश के खिलाब जाने के पक्ष में मत देखना चाहिए में हम अगर आप सरकार के खलाब जा रहे हैं तो आप किसी काम के लिए जा रहे हैं न इसका मतलब यह तो बिल्कुल नहीं हुआ कि देश के खलाब जा रहे हैं लेकिन यही आप सुचिए उस समय से मैं आप लोगों की तुलना भगत सेहीं राजगुरु और सुक्तेव से करता तो क्योंकि आज देखिए इतिहास में उस समय उन्हे गलट ठहराए गया लेकिन आज हम लोग पढ़ रहे हैं उनकी बारे में पूजा कर रहे हैं उन्हें मान रहें सम्मान कर रहे हैं तो आज से अगर जब भी आपका सो और देजसा साल बास समीधान लेका इतिहास लिखा देखिए जो भी आज हो रहा है वो इतिहास में लिखना है तो आपको देखिए जब तक आप इतिहास रहेगा दर्ती रहेगी मुझे लगता है तब तक आपका नाम बना रहेगा तो अभी वही काम करिए जो आपको अच्छे लगते हो जो देश हित्म हो अपने हित्म हो ठीक ह इस सरकार हैं पांस साल बाद बदल जाती हैं आने के बाद फिर बदल जाएंगे ये कुछ नहीं ठीक है मुझपरपूर में King's Hold की हत्या का प्रयास किया गये था 1908 में मुझपरपूर बम कांड 1908 का समय था पिफोल चाकी से वाइब्यक्ति जिसने बड़ी बुद्धिवानी की साथ अलीव और सडेंद मामली में अरभिन गोस्त का बचाव किया था ये थी चितरन्यादार हिंदुस्तान रिपबलिकन इसोसीशन की स्थापना हुई थी 1924 में एच आर एका सदस नहीं था तो याद रखी सिख बर्मा नहीं था और भगस्तिंग के चंद से कराजा रामपरसाथ बिसमिल के सभी लोग थे अपनी फासी से पूर जिसने पीने ही तु दूद्ध को आज भी कार कर दिया था और कहा था अब मैं किवल अपनी मा का दूद और सुचिए कि सामने फासी है मौत खड़ी हुई है फिर अपने भी फिर भी आप मतलब आप सोचिए कि गलत रास्तों के लिए सुईकार नहीं किया हुने सद बोलते हुए सहीद हुए और आज हम देखते हैं कि डर से हम कुछ भी रास्ता चोड़ी हम लोग कुछ भी करने लगते हैं तल्वे चाटने लगते हैं इसलिए आप देखते हैं इतियास में आपका नाम उसी तरह से लिखा जाता है 1857 की बाद आप देखिए जिसने अंग्रेजियों का साथ दिया उन्हें आज इतियास मापनिंग करता है सिंधिया को देख लिए आपको तो रानी लच्मी भाई को सिंधिया को देखिए इतियास की अगर आप विस्कार से किताब परते हैं तो उसमें सीधा सा सब्द लिखा है गद्धार थसिंदिया और गोपाल की रानी तो यह सब्द मुझे लगता है कि इतियास जब तक रहेगा और इतियास कहने का मतलब जब तक यह धर्ती रहेगी तब तक आप देखेंगे कि वो गद्धार सब धर्टेगा नहीं सरफरोस्ती की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है कि जोर कितना वाजू एक कातिल में है यह पंक्ती किस ने लिखी थी रामपरसाथ बिस्मिल ने अंग्रेजी सरकार ने काकोरी सडेंद के मामले में फासिपर चड़ा दिया था रामपरसाथ बिस्मिल को काकोरी सेडन केस कब हुआ था 1925 में इभी याद रखेए कई बार कुछ ले थे काकोरी सेडन केस कब हुआ 1925 इससे संबंदित कौन बैरक्ट थी तइ रांपेसाथ बिसमिल रांपेसाथ बिसमिल रोसन शिंग और भगस सिंग और अस्फाव Crunchamart Aukllal करांतिकारियों में से काकुरी साइटन के से जुड़ा नहीं था भगस्तिंग नहीं जुड़े थी ठीक है रोशन सिंग जुड़े थे और अस्फाकुलार जुड़े थे ठीक और प्रॉबर के साथ पिस्मि सचेंद नाद बकसी मुगंदी लाल और चंदसेकर राजार और मम नाद गुप्त में से काकुरी कांड में से जुड़ा हुए करांदी गारी जो मुकद में से बच निकला था यह थे चंदसेकर राजार सहाब ठीक है अस्पकोला खां ग्राजेंद लाहेडी रामपसाथ बिस्मिल और चंदसेकर आजार में से वए जो काकुरी कांड में फांसे की सजा से बच गया था तो यह थे चंदसेकर आजार तो यह थे चंदसेकर राजार काकुरी कांड मुकद में में सरकारी वकिल था जगत नारायन म कि दरो दीवार पर हसरत की नज़त करते हैं खुस रहो एहले बतल हम तो हम तो सफ़र करते हैं कहा था किसने का था है वाजित अली सायने इंडोस्तान सोचलिश्ट रेकॉब्लिकन इसोसीशन की गठित किसने किया तो इसकी स्थापना चंद सिकर आजाद कभी आप जाएं तो तिलावाद जाएं तो इसे गों कर आएं चंद सेकर आजार भारत को ठेकर कंपनी आएडन भी कहते हैं से आप लोग बहरी बेटी सरकार को सुनाने ही तो केंदरी विधान सबाब में अपरेल आठ अपरेल 1929 को वंपी का था किसने भगस्तिंग और पटू के सब दफ्त ने ह हिंदोस्थान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एसोचीशन के संसाफक निताओं में एक थे भागर सींग सचेंद सन्याल द्वाना इस्थापित हिंदोस्थान रिपब्लिकन एसोचीशन कर दिया गया था चंद सेकर आजार ने इस अभी आप लोग इनके पर जो भी मूवी बनी हुए है उन्हें देखना थोड़ा हाँ बूरिंग है जिमकि आप लोग मिर्च मसाला पसंद करते हैं समझ रहे हैं लेकिन आप देखेंगे तो बहुत कुछ सीखने को में लेकर बरस 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रेपब बाद में आप देखेंगे ठीर एंकलाब जिंदाबाद का नादा दिया था भागस सिंग ने भागस सिंग राजगुरु सुखदेव को फासी दी गई थी 23 मार्च 1931 को एक कई बाद क्विस्चन बन चुका है दो नाम दे देगा आपको कि भागस सिंग राजगुरु और ब 270 किस्ट लाहुरben चिस्ट बाद स सेखेंख किस्त है मसीर बाट कि सपाने वाले पिए अस्फ़आ कालतॊ-धुला मुकद्मों का सही क्रमन शबसे पहले लाहर मुकादमा, फिर कानपूर मुकादमा, काकोरी मुकादमा, फिर मिराठ मुकादमा म के गयो और लेक्जा देखेजी हावडा सधन पविकरहण 1910 में वेक्टोरीय शडशन प्विकरहण 1914 में लाहर 17 पविकरहण 1916 से 30 के भी और काकुरी 797 प्विकरहण 1925 में local serend 1916 उस्मानी और नागीनी गुपता जिस सदेंद केस के लिए कैद किये गया थे हुआ है कानपूर बोल से भी सदेंद केस ठीक है याद रखना है फिसद चटगाओं सद्धागा धावा आउजित किया गया सूर्शेंड है याद रखी है चटगाओं सद्धागा धावा लूटा इस सूर्शेंड सी जुड़े होई थे सुतंता संग्राम की सबसे कम आयूके सही थी, खुदी राम, बहुत, आप चोचिए, बच्पन की उमर में कई हमारे मतलब आज जो आज़ादी मिली हुई है, उन्होंने कई बच्पन में ही अपनी उम्म मतलब अपनी जिन्दगी खो दे, सही दो गया देश के लिए, और आज हम लोग उनकी आज़ादी की कितनी कदर कर रहे हैं, आप सभी जान रहे हैं, आज हमें समीधान में सब कुछ मिला हुआ है, लेकिन फिर भी हम उपयों नहीं कर पा रहे हैं, कम से कम यह तो सोचना चाहिए कि कितने लोग उन्हें जान दी, कितने लोग सहीद हुए देश के तब जाकर आज आजा दी मिली, यही अगर चाटू कालता अगर यह लोग भी करते तो साहध हम लोग अभी भी गुलाम होते हैं, कि हमें क्या लेना दे रहा है, अगर कोई पेड़वीर आये तो कह देते हैं, हमें क्या लेना दे रहा है, चलिए आपकी जिंद्गी है, इसमे अर्विंद खोस्ट, गदर पार्टी, लाला हर्दयाल, स्वराज पार्टी, सी आलदास, यह संगाठन होगा है, संस्थाफ़, अभीना भारत, GD सावरकर, मित्यमिला, BD सावरकर, यहाद रखी, अभीना भारत आपकी GD नहीं, BD ही है, ठीक है, BD सावरकर, इंडियन पब्लीकन एसोसीजिएशन एसेन शन्यार चटगाओं सस्तागार हमला सूरसेन कापूरी सडेंद रामकसाथ बिस्मिल लाहुर सडेंद जतिंदास गदरफार्टी लाला हरदियार जतिंदास जिस आरूम में बंदी बनाए गए थे वह था लाहुर सडेंद के समें जेल में सूची दो जतिंदास भूंखरदास सेन की जान गई थी चंद सेका राजास मोडवेट के तौरानी की जान गई थी भगस सिंग कुफासी दी गई थी कल्पनादत आजीवन कारावर्ज दिया गया था सूची एक सूची दो चटगाओं आर्मरी रेट कल्पनादत अभिनो भारत बिनायक दामोदर सावरकर अनुसीलयन सम्ती अर्विंद गोस कुका अंतुलन गुरु रामसी काकुरी केस की अभित्तों की बचाओं ये तु एक सम्ती का गटन गवा था ये थी गोबिन बल्लाव पंध की अध्यक्ष राम पेशाथ बिसमिल इंदुस्तान सोशलिस्ट रेपल रिपब्लिकन एसोशीशन चंद सिकार अजात पंजाब नो जबान भारत सबा ये भावसी अभिन भारत अनुसीलयन सम्ती नियू नेस्टनलिस्ट पाटी इन्डियन प्रटियोट इसोशीशन में से क्रांती गपरी विरोध की सिद्धान्द का पिति बाद किया था अरवेंद घोसने किसने अरवेंद घोसने सही कतने सवाश्चेन्द भॉसने फॉरवर्ड विलोग का गठन किया भागत सिंग हिंदोस्तान रेक्पबलीकन सॉसिलिस्ट एसोसियेंट सन्किस अधाफकों में सेख थी बिल्कु अरवर्ण सांध में था गपल खळी और विपिंद चंद पाल में थी वह जो एक उगवादी था तो विपिंद चंद पाल सांती गो सुनी थी चोदरी वीनादास कलवनादत जोस्ती में से वह महला जो करांतिकारी जिसने अच दीप्छा समारों में अपनी उपादी डिगर गयांड करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चला दी थी तो यह थी बीना दास ने समझ रहे हैं उस समय महलावें भी करांतिकारी एक तरह से आप सोचे जहांती की लानी रानी की लचमी से कम कोई नहीं था आलोचना और सुतन्त चिंतन एक करांतिकारी की दुबज सिस्ताय कहा है भगस नहीं है एक बात और आपको बता दूए है कि अगर आज की नेता की आप अगर तुलना उस समय की नेता से गर रहे हैं तो मुझे लगता है कि उस समय की नेताओं की आप लोग बेजिती कर रहे हैं क्योंकि जमीन औराशमान का परक्ष आज के निताओं में object । Um तय। तो माख करिए model आप उस समय के निताओं से इन के तुल ना मत किया करेगा। इनकी तुलना आप लोग किसी, जितना आप गंदगी मतलब कर सकते हैं, वुराइद उनकी करिये इनकी, लेकिन उन नेताओं को बखस दिया करियेगा, क्योंकि वो उपर अगर आत्मा इस तरह के आप भी भरुसा करते हैं, तो वो जरूर अपने आपको कोशते होंगे, कि बता अरश से बाहर करांची कारी गधिविदिया देख लीते हैं, लंदन में इंडियन होम रूल सुधायटी को प्यारम किया, स्याम जी किष्न बर्माने, इंडियन होम रूल सुधायटी स्थापित हुई थी 1905 में, बीडी सावरकर राजबिहारी गोस, मदनलाल दिंगरा और ल आला हर्द्याल में, गदर पार्टी की स्थापना हुई थी 1913 में, गदर पार्टी की स्थापना हुई थी 1913 में, गदर आंदोलर की स्थापना हुई थी सोहन सिंग भागना में, गदर पार्टी से कुष्टेंस आपके कई बार बन चुके हैं, गदर पार्टी का पहला सभा पतिते सोगहन सिंग भांगना पित्थम सएउद के दौरान OD अने वाले गधर करांतिकारियों का अधार इस्तलता फश्कनी में अमेरिका घर पांटी किसन आपना हुई थी सच्टी राज अमेरिका में कहाay एक तरज अमेरिका में से गदर क्या था July है गदर करांधी शेड़ने का सबसे मतफुण कार्त सरोंब होना इप ओए रिम जिसने व कास्ते सरकार के तापना की टीव हैं निभी इस प्रेस्थान जहां पिथम महायूद के दोरान भारत की एक अंतिम सरकार वनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महिंद परदाबती यह था आफगानिस्तान याद रखी महायूद कहने का मतलब है कि प्रेस्थम विस्यूद जब तक आपका दोतिय विस्यूद नहीं हुआ तब तक आप महायूद के नाम से जानते थे इसे तो यह 1914 से 18 तक चलता है बारती क्रांती की मा कहलाती है भीकाजी रुस्तम कामा मैडम भीकाजी रुस्तम कामा को मैडम भीकाजी कामा से संब्धित सही कितने मैडम कामा दादभाई नोरोजी की निजी सचेव रही है मैडम कामा की मतलब पिताप आलसी थे वह पहला जिसने भारती ये तरंगा सबसे पहले फहरा है था तो यह थी भीकाजी कामा साहब कि हत्या के आरूम में आसी के सजादी गई थी मधनलाल डिंगरा और ऊधम सिंखो वह बाद जो मेडम वीकागी कामा और M. बरकुतुला और B. B. S. अयर और M. N. रोय में समान थी बेश अभी करांतिकारी थी और सुतंता आंदोलन की युदी में भारत से बाहर विविद देशों में काम कर रही थी ठीक है कामागाटा मारू कनाडा की यात्रापन निकला एक जलपोर था सर्दार अजरीश सिंह बाबागुरीश सीमिस इस नाव को भी यादाबागाटा मारू घटना… इस नाभी याद रख रहे disent इंडिपेंडेंटेंस लीक की स्थापना हुई थी रास की थी किसने रास व्यारी वह सने बंगाल विवाजन 1905 और सौधिसी आंदोलन ठीक है तो बंगाल विवाजन से आपके कुष्चियां समय सा बनते रहे हैं इसे अच्छे से पढ़ लिए हडप नीती बंगाल का बंग बंग विरोधी आंदोलन प्यारम हुआ था साथ अगस्त 1905 को वह आंदोलन जो बंग बंग के बात सुरू हुआ था सौधिसी आंदोलन बंगाल का विवाजन करने वाला गवर्नर जनर था लौड करजन इस नाम को याद रखिए पूच लेता है कि किसके समयकाल में ब बंगाल की विवाजन की समय बंगाल का लेटिनेंट गवर्नर जनर था सर एंडीवज खेड़ जया ठीक है लेटिनेंट गवर्नर की बात कर रहा हूं बंगाल विवाजन 1905 की वरोद में हुए आंदोलन का नेतित किया था सुरेंदनाथ बनर जी ने डबलू सी बनर जी एस सेन बनर जी और आरें टेगोर और बीजी तिलक में से वह जो सौदिशी आंदोलन का आलू चक था एवन पूर्व तथा पश्चात के मद एक बेदर समंदी का समरतक था आरें टेगोर साहर बंगाल में बैटिजन की वहाज उपंधार को राष्टि नीति की रूम में अपनाया 1905 में बंगाल विवाजन मुक्यता किया गया था बंगाली राख्टबाद की बिर्दी को दुरबल करने के लिए बंगाल विवाजन की बड़ राख्टबादियों द्वारा पारम किया गया कारकृरम था बायकार्ट सौधिसी राष्टि हिसिच्छा आप लोग देखे हैं जथे हैं कि अभी भी आप भाइप चार परसेंट कहीं चीजों में मतलब उस पर डेपेंड नहीं है तो आप समझें यह कहा जाता है कि आपके आज यो पांच पॉन बेकरें तो उसमें से चार पॉन चाइनीज कंपनी होगी है तो एक आएक आप रोक देंगे ऐसा बिलकुत संभाव नहीं है और आज तक कोई भी वाईगोट आंदूलन कभी सरसिज नहीं हुआ उस समय इसलिए कि आप देखते थे हम विदेशों पर कमी ही निर्वर्त थे हम स्वज़शी कपड़े पहनते थे और हमारे पास सभी सुधाय थी लेकिन आज हम लोग काफियत तक दूसरे देशों पर निर्वार हैं समझ रहे हैं तो इसलिए यह संभाव नहीं है कभी आप लोग थोड़ा लिया करिए का तब इस तरह के बरना मैंने देखा है कि कई लोग अपने मुवाइल पोड देते हैं टीवी पोड देते हैं देखिए उसका नुकसान आभी को भादना पड़ता है यह जो खरीद लिया है वो ठीक है आपके पैसा जा चुके हैं चलि का देखा हमने की सबसे जाना बेके भारत में और एक तो सबसे बड़ी बात तो यह है एक एंकल कह रहा था कि चाइने सामानों को बंद करना चाहिए ऐसा और अपनी टीवी के नीचे क्या चला रहा था चाइनीज कौन का एड़ दे रहा था तो यानि कि तुमने जनता को भी अपनाए गया बंगाल बिहाव ऑजयन के विरूद आंदुलन के रोह में बंगाल 1909 में विभाजित हुया था जिसके बिरूद के फैसरो के दुबारा विभाजित हुया तो 111 में मदरास में सौथेसी आंदोलन का नित्त किया गया चिदंबरम पिलले ने सौधेसी आंदोलन का नित्त दिल्नी में किया था सियद है rhizen महलाएं करूसभान और बुद्धी जीवों जे भी बरगो में से 1905 के सौधेसी आंदोलन से मुखता अभी प्रभावित थे किर्सक एवं मुसल्मान वे अंदोलन जिसके दोरान बंदे मात्रम भारती राष्टी अंदोलन का सीषगी बना सौदेशी अंदोलन के दोरान सौदेश की भावनाव से ओधोध भारत के चरपंथी चरमपंथी राष्टी आंदोलन की काल की संदर्व में सही कतन नहीं है लियाकर हुसेन ने वारी साल के मुसलिम किसानों के आंदोलन में उनका नेतित किया था ये सही नहीं बेटिस पतकार H.W. नेवेंसन जोड़े थे सौधिसी आंदोलन से भारत की प्राची इंकला परंपराओं को पुनजीवित करने के लिए एक इंडियन सोसाइटी एवं इंडियन सोसाइटी ओप औरियेंटल आर्ट की स्थपना की थी ये थे रवेन नाट आउनिंद नाट टेगोर एक बात आप लोगों को और बता देता हूँ देखें बंगाल विभाजन के बारे में अगर आपसे पूँचे कि कब हुआ तो आपको बताना है कि किसके समय हुआ तो एक करजन की समय हुआ था किसके करजन की अगर आपसे पूछी कि रद कब हुआ तो ये रद होता है बंगाल विवाजन रद होता है 1911 में किस की समयई हाइडिंग की समय ठीक है विवाजन होता है करजन की समय और रद्धुता ही हाइडिंग की समय, 1911 में, ठीक है? इससे questions बन चुके हैं, क्योंकि मैंने देखाया Congress बनारस कलगत्ता और सूरत अधिवेशन भी देख लेते हैं बारती रोष्टी एक Congress की 1905 की बनारस अधिवेशन का देख्ष था, गोपाल किस्ने गोखली साहब 1906 में कलगत्ता Congress अधिवेशन की अधिवेशन की देख्ष था, दादा भाई नौरोजी साहब ने 18 वर्ष की आयू में इसनातक, 20 वर्ष की आयू में प्रोफेशर, तथा सुधारा के सह संपादक 25 वर्ष की आयू में साथजनिक सभा और फ्रांतिय संबेलन की मंत्री 29 वर्ष की आयू में राष्टिय कॉंगरेस के मंत्री, 31 वर्ष की आयू में मत्वून, रोयल कमीशन के समख्ष अग्णी प्रवार और 34 वर्स की आयू में प्रांथी ये विधायक, 36 वर्स की आयू में इंपेरियल विधायक और 49 वर्स की आयू में भारतिय राक्टी कॉंग्रिस के अध्यक्ष, एक देश भक्त, जिसे महतमा गांदी ने स्वयम अपना गुरूप माना है इन सत्वों में एक जीवनिकार ने बड़न किया है गोपल किसने गोख्ले का, इसका गोपाल किसने गोख्ले का इस पूरी कहानी उपर से दिखाए गईगें ना पताएगें और आप सभी जानते हैं कि महतमा का गांदी ने अपना राजनेतिक गुरू भी मानते हैं गोपाल किसने गोखले सहाब को कई बार ये भी बन जाता है गोपाल किसने गोखले मत बंगांग दीजिए गुरु कौन थे तो आपको बता दिया को कॉंग्रेस में सौराज पिस्ताओ बर्स 1905 में पारित किया पिस्ताओ का उद्देश था सौसासन सुनिश्चित करना सौसास कॉंग्रेस के मंच से भारतिय राश्टिय कॉंग्रेस की जिस अधिवेशन में पितम 1218 सब्द का सब्द व्यक्त किया गया था हो ए कौन सा? कलकत्ता अधिवेशन 1906 सब्द का प्रयूग सरवकितन किया गया था। दयानध सरवसुतिन्ए घ्राणनंद सहरसुतिन हैं भारत में ग्रेंट ओल्ड मैंन की सअगया दिया है, दादा भाई नवरो जीकों याद रखिए यह कई भार कुषिकंट्चन से भी बन चुका है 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 lynn ग्रेंड ओल्ड मैंन की संगया दी गई है दादा भाई नवरी जी को याद रखी मुझे लगता है इन आपके जो रिवीजन पॉइंट विए उसे जो भी क्लास लिए इन में या तो वो कुष्चेंस लिए जा रहे हैं जो आज चुकी है और क्या आने की पूरी संभाव ना है उन्हीं कुष्चेंस को रखा गया है देखिए कितने मतभून प्रफेसर के रूम में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में काल किया था उन्होंने बंबई में महला सिच्छा की निउप रखी थी इस अभी कह थन दादभाई नौरोजी के बारे में सही है दादभाई नौरोजी की विशाय में सत्थ है वह पहले भारतिय थे जो एल फिं भी किया था आप खुद देखिए उस समय की नेताओं को जो भी सुतंदा सहना रही रहे कोई आपको अनपढ नहीं मिलेगा मुझे लगता है कि सब पढ़े लिखे थे और जो अनपढ थे उनका नेतित कर रहे थे एक तरह से पढ़े लिखी लोग और पूरी वफाधारी से क प्राओं कर रहे हैं और जो अनपढ रहे हैं यानि कि वो नेताज बन के बैठे हुए फिर आप देश की भाला समझ सकते हो कि देश कितने गट्टे में जाने बाला है तो निस वसने तालीस में आप देखिए जब हम आजाद हुए तो कही देशों ने कहा कि भारत 2-4 साल बा बिचारधारा नहीं मिलती थी गांगी जी नेरो जी की और सदार पडल की और इनकी भीमरा अमबेडकर साहब की फिर भी उन्हें रखा गया क्योंकि अमबेडकर साहब एक तरह से ग्यानी थे खानून के समझ रहे हैं तब जाके इतना भारत को एकता मिली और अभी तक चल रहा है और आज कि आप मंद्रियों को देखिए कानून मंत्री को खुद कानून के बारे में जानकारी नहीं होगी वो क्या कानून बनाएगी समझ रहे हैं वही हम लोग भूबत रहे हैं वेटीस फालियमेंट में चुना जाने वाला पितम भारती हैं दादा भालोजी नरमदल गरमदल की रूम में भारतिये राष्ठी कोंग्रेस का बेवाजन हुआ सूरत अधिविशन में यह भी कई बार बन चुका है नरमदल और गरमदल के रूमें भारतिय राष्टी कॉंग्रेस का विभाजन के उगवा था सूरत अधिवेशन में 1907 के भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के सूरत में के बारसिंग अधिवेशन के अधिक्ष थे RV गोस कौन थे RV गोस भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के वर्स 1906 में विख्यात कलगत्ता दीविशन में 4 संकल्प पारीद किये गए थी सूरत में 1907 में हुए कॉंग्रिस की अंगले दीविशन में इन 4 संकल्पों को स्विकार करने अत्वा उन्हें आस्विकित करने के पिसन पर कॉंग्रिस में विभाजन हो गया था बारती राठी की कंग्रिस का पिथम विभाजन को था 1907 में सूरत विभाजन कशिया था तिलत में 1907 में सूरत में भारती-राठी कॉंगृस को लिधाएन की मौफ़ कारण था अंग्रेजी सरकार के साल नरमपंतियों की वार्टा करने की चमता कश्मता कह बारे में चरमपंतियों में विश्वास का आवाहं एक तरह से आप समझेए जो गरम दलके थे यानि कि गरम खून एक तरह से कह दीजे और एक ठंडा कून, ठंडा कून क्या करेगा? यहां जोड़के और परातना लिखके या परातना बत लिखकर समझ में जो भी सोधार या कोई कानून के बारे में करेगा और जो गरम दलके ने सा देखने को मिलते रहे हैं, मुसलिम लीग संगाठन का, 1906 में इसका गठन रहता है, सर स realize ऐहमीद कान, सर मुहममद इकबाल और आगा खान, नवाब सलीम लाच छान में से, ओल इंडिय मुसलियम लीग की स्थापना की थी, किसने, नबाब सलीम उल्ला खान ने सलीम नबाब सलीम उल्ला खान ने 1906 में मुसलिम लीग की स्थापना हुई थी डायका में मुसलिम लीग का पितम अध्यक्ष था आगा खान कौन थी आगा खान 1907 में मुसलिम लीग का बारसे का दिविशन हुआ था कराची में कर दिया बिल्गु सही है बैसा अधिकार अक्किली मुस्लिम लीग का ही था आर गलत है यह सही है आपका भारती स्वाधीन्ता संगर्ष की संद्रम में सत्य गतने हकीम अजमल खान राष्टवादी तथा चर्मबंती अहरार अंदोलन सुरूं करने वाले नेताओं में से थी भारती राष्टी कॉंग्रेस की संगठन की समय सर सेयाद एहमाद खान ने इसका विरूत किया था मौलाना बरकुतुला और मौलाना अब्दुला सिंदी काबूल में भारत की अंताकाली सरकार का गठन करने वालों में से एक थी 1906 में लाड मेंटो ने सिस्सिमला में मिली मुसल्बानों की सिश्मंडल ने प्रापना की थी मुसल्मानों के लिए पित्तक निर्वाचन यानी अलग से निर्वाचक बढ़ की 1908 में अखिलवार्टी मुसलिम लीग की एक लंदन साखा की स्थापना हुई थी अमीर अली की अध्यक्षता में याद रखी अमीर अली की अध्यक्षता में लंदन में फिर देखते हैं चल्द मुद्ध चल्द मांले मिन्टो सुधंर करें कई बार ये भी बन चुक आये कि 1909 का ईंडियान संविस्दञा टाइसे दूसरा नम क्या था माले मिन्टो सुधंर में मिन्टो सुधंर बिल फारित के फ्लाइत का कि 1909 Special इंडियान कांसल एक्ट की विवस्ता की गई थी संपधायक पिती निद्त की संपधायक पितीनिद्त की राश्टी आंदुलन की अधी में जिस ढटनाम में मदभेद के बीच थी और वहेग। वह है जिसने अंतता देश्व का विभाजन कराया था विधान सभा में मसल्मानों के लिए पिथक निर्वाचन चेत्रों और इस्थानों का आरफ्चन प्रापका दिल्ली दर्बात और राध्धानी परिवतन बैटिसकाल में दिल्ली के पहले भारत की राध्धानी क्या थी कलकत्ता 1912 में जब राध्धानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई वो समय भारत का वायसराय था लॉड हार्डिंग दिल्ली भारत की राध्धानी बनी 1911 में 1911 में बंगाल विभाजन को रदिकर भारत की राध्धानी कलकत्ता से दिल्ली स्थाना दित करने की गोषना की गी थी एक अपरेल 1912 को दिल्ली राध्धानी बनाई गी थी तो याद रखी इसमें भी आप लोग बड़े भेहमित हो जाते हैं कई बार बंगाल विभाजन 1911 में दिल्ली राध्धानी घूसित हो चुकी थी 1911 में लेकिन बनी कब है एक अपरेल 1912 को ठीक याद रखी वह है जिसके राज को राज किये प्रवेश के अवसर पर दिल्ली में बंप ही का गया था लौड हार्डिंग पर बैटिस सासन के दोरान बिहार क को एक अलग प्रांत के दज्या प्राफ्त हुआ 1912 में 1912 में कॉंग्रेस का लखनव अधिवेशन की बात करूं दिसम्बर 1916 में इंडियन नेसनल कॉंग्रेस तथा इंडियन मुसलिम लीग ने एक ही समय में अपने अधिवेशन आयुजित किये लखनव में का लखनव में दोनों में समझोता भीवाता इसी में लखनव समझोता 1916 में भारती राष्टी कॉंग्रेस के लखनव अधिवेशन की अधियप्षता की थी किसने एसी मजूमदार ने एसी मजूमदार ने याद रखिए जिस भी सम्मिलन में कुछ अच्छा हुआ हो जिसमें बड़ा समझोता हुआ हो उसके बार में याद रखा करिये कहां हुआ था उसके अधिर्च कौन थी ठीक है क्योंकि इनसे क्वेश्टियां से डारेक्ट बन जाता है कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के बीच इससे दिलखनव समझोता परहस्ताक्चर हुआ था 1916 में अधिबादियों एबं उधारबादियों के उनर मिलन की पिक्तिरिया में प्रमुक सिल्पी थे एनिवेसेंट कौन एनिवेसेंट बर्स 1916 में मुसलिम लीग और कॉंग्रेस क के मत समझोता कराया था दीजी तिलखने कॉंग्रेस के 1916 की लखनव अधिवेसन में लिया गया मुख दूरगामी पईडाम बाला नेड़य था मुसलिम लीग की पिताव पिताग निर्वाचन चेत की मांग सुईकार की गई थी में इंडिया नेस्नल कॉंग्रेस और मुसलि तक साथ ही भया था ओमहत्मा घंदी पहली बार चंपारण की किसांओं की समस्थ्याँ से अउगत कराये गये के प्रद्र का हॉम् किया गया था अनी बेसंट में उनीस तो पंद्राय सोले में दो हम रूट लीग आरम किये गय थे तिया एवं एनी बेसंट की द्वारा तक है कि आगे आपका कि मैं एनी बेसंट मोख था शंब्ध द्र रही हैं ग्रह सासन आंधूलं से हम रूट आंधूलंट से विधाम विश्योदी की दाना आंधोलन यो भारत में लोग क्रिये हुआ था हूम्रूल आंधोलन बालगंगा दर तलक एनिवेसंट एन्स वामन्यम आयर और टी एस अलकूर्ट में से जिसका युगदान हूम्रूल लीक की स्थापना में नहीं था तो याद रखना टी एस अलकूर्ट का नहीं था सियार दास एस वामन्यम आयर एनिवेसंट और बीजी तिलक मैंसे हूम्रूल आंधोलन में सिस नहीं जुड़ा था कौनी सियार दास नहीं जुड़े थी हूम्रूल समर्थक अपनी राजनेतिक सक्ती का सपलता पुर्वक्त पेदर्शन कर सके क्योंकि इसने देश के सामने सौसातन की एक ठोस यूजना रखी थी तिलक एवं एनिवेसंट तिलक नथा एनिवेसंट द्वारा बनाएगे हूम्रूल लीगों लीगों को एक मिला कर दिया था कव 1908 में आप जानते हैं 1908 में ही तो आपका यूद्ध महायूद्ध कतम गव में पिस्तुत की तिलक की होम्रूल लीग महराष्ट करनाटक मद्ध प्रांथ और बरार तक सीमिता तिलक द्वारा इस्ताफित होम्रूल लीग अधिक सकती साली भी था एनिवेसंट ए ओहूम माइकल मधू सुदंदत और आर पामदत में इसी फैवियन आंदूलन का पिस्त बार अध्यक्ष भी बने थी है कि दोनों गतन बिल्कुल से हैं आप चलते हैं गांदी उनके आरंबिक प्यारंबिक आंदूलनों के बारे में करमचन्द गांदी दीवान थी पूरबंदर राज़कोट बीकानहर के मात्मंगांदी के पदारपन से पूर भारत में राष्ट करांदी के राहं दूलन ने ऑईल्यने के करांतीकारी आंदूलनों प्यांना योद्में बीजा़चचड अप्र है एक हुआ है। फीनिएक्स भॉम है डर्भन-दचिडभी का है। एम जी संबह तक थे दार्षनिक और राजस्था वात करें। घन्धी जी के राम-्राजु के युगल से इधन्त थे सत्थ और आहिंसा। गांदी जी की द्रिष्टी मेंसा करत क्या था सद्धिगी प्राप्ति का रास्ता सद्धिगी प्राप्ति का रास्ता गांदी जी के संदर में बिना माक्षबादी की माक्षबादी विना समाजबाद के समाजबादी बिना ब्यक्तिवाद के ब्यक्तिवादी तता समाजबाद समाजबादियों में एक माक्सवादी से सही है समाजबादियों में एक माक्सवादी गांदी की सत्यागर रणनीती में सबसे अंतिमिस्थान पर आप थे हड़ताल अभादी जी जब भी कोई बात मनवानी होती थी क्या करते थे हड़ताद पर गयठ जाते थे गांदी की स्ध्दहान की अंसार सही है कि संत्या सख्ऩा गरही का सद सस्थ है। सफ्त नई को अपने संकल्प में दर्ड वेश्वास होना चाहिए unacceptable कि सेगरही को HP 12 हाउ नहीं रखना चाहिए गांदी जी के अनुसार जिंसार कीक कोड़ता मुरूट रोग है गरिवी का इस्ताइध गांदी जी ने परिवार नेविजन ये तू तरीका बताया आत्म नेरन्तन समझत रहे हैं 1915 में गांधी जी दच्छडपी काम रहे थी 21 वर्सों तक दच्छडपी का कि जिस रेलिवे स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेंज में से फेका दी फेक दिया गया था वो कौन सा था पीटर मारित से वहा रहे गया था एमके गांधी ने भारतिय राष्टिय कॉंग्रिस के जि निचके सावच्डपी के किनाये है एक आस्रम बनाया था इसे आँ सथ्या गए आस्रम although एं और संब्सा परान आ अयलकर क्या है अगान्दी जी है सेवाधरम अपनाया था 10 रफीका ऐल मार्वक्वा घा ठीक गर्वोडू यत्ले ते और गोखी सब्याध्य मेंkedly just परता राजनिति के लिए सत्यागर सब्द कोल गड़ा महत्मा गांदी ने बारत के सुधन्द संग्राज ze सब्सें फैश्कीड के दोरा सबसे फहल से सत्यागर किया था महत्मा गृकर मोहंदा करमचंद मोह हंद करमचंद गांदी सरवादिए जाने निर्मित बस्तुओं का वार्यार समझता था जाद रखेंगे चलते हैं महात्मा गांधी के राजनेतिक घीवन की घट नायाओं का कालक्रम है चंपारन अहमदाबाद मिला अंदुलन और खेडा असयों अंदुलन याद रखिए चंपारन ओही है बिहार का चंपारन, ठीक है कि फुस्तक अंटू इस लाष्ट से सरवाधिक प्रवावित हुए, बिल्कुल सही है, इस अभी कतन एक तरह से गांदी जी के बारे में सही है, कभी आपको टाइम मिले तो गांदी जी की आतमकता पढ़ना, आप लोग मतलब वो हकीकत लिखी गई है, उसमें मतलब कि साहर एक इनसान को लिख पाना अतनी मुझे नहीं लगता है कि आज के टाइम में आप इतनी सच्छा ही लिख पाएं, समझें एक एक बात पूरी बताई के लिए, मातमा गांदी ने कहा था कि उनकी कुछ सबसे गहन धारना हैं, अन्टू दी लाष्ट, नामकुस्तक में गांदी बाती बिच्यार धारा प्रभावित रही है, रसकें थोरों और टॉल स्टोर से, सौदेसी आंदोलन, ख्यालापता आंदोलन, बेक्तिक सत्यागय आंदोलन, और भारत छोड़ो आंदोलन में से जिस आंदोलन ने, गांदी जी सम्बंधित नहीं थे, यह था सौदे गांदी की संदर में सही है, जाती भी इन अच्छोतों की, दसा में सुधार के लिए कठोर संगयस किया, असहे हो गांदोलन सुरू किया, सभी ने एवग्या अनदोलन सुरू किया, इसा भी किये, मात्मा गांदी को सरपितम राष्टपिता किसने का था, सुभाष्चन्द गांदी जी की नाम के पहली मात्मा जुडा थो चंपारन सत्यागे की द्वरान, उनके नाम की आगे मात्मा गांदी के जुड़ गिया, गांदी जी को सरपितम मात्मा की तौर पर संबोधित किया था, किसने पर लमेंदनार टेग ओंध हुट tarmin, नौवरखाली काल में, मात प्यार एलाल कितना प्यार एलाल नाम अच्छा है राजपोट सत्या गए खेडा सत्या गए वायकॉम सत्या गए और असहयों गांदोलन में से जिस सत्या गए अंदोलन में महत्मा गांदी ने पित्य चुरूप से भाग नहीं लिया था यह था वायकॉम सत्या गए महत्मा गा गांदी जी के अनुवाईयों ए एन सिंगा, बैजिक के सोर प्रसाद, जेवी किपलानी, और राजित प्रसाद में से वह जो पेसे से एक से चक थे, तो राजित प्रसाद, ये बिहार के थे, ठीक है, जीडी बिल बिढ़ला, जमना प्रसाद बजाज, जयार डी टाटा, वाल ही राजंद, ही राजंद, उदोगपती हों मैं से, वह एक थी जो ये लंबी समय तर, AICC के खजांची रहे, और वर्स 1930 में जेल भी गए थे, तो ये थे जमना लाल बजाज, जमना लाल बजाज साह, बारती एक अबड़ा व्यापारी बेंकर ओंग्रेस थी, तो था महत्मा गांदी के निकट सहयोगी रहे है, कौन है, जमना पिसाथ बजाज की बारे में एक कहा गया है, स्वाधीनता अंदोलन के दरण महत्मा गांदी के करीबी अंग्रेज में ते रेवरेंड चार्ली एंडी उच, ठीक है, वह कारागार जैसे गांदी जी ने मंदिर का नाम दिय जबाला नहरू ने, गांदी के को one man, one dream, host कहे कर सम्दुधित किया था, मांट बेटन में, मांट बेटन में, जिसमें मातमा गांदी को आदेशित किया था, कि भारत में पितमबर्ष खुले कान पर मुह बंद करे, पितीध करे, गोपालिक ने, और यह नो ने यह भी सलादी कि आप पूरे देश को पहले गूंब लिजे यहां के हाला जान लेजे ठीलिया बारती राजनीती में प्रवेश के पूर्वेग बर्स तक देश में परवेग चक इवां विध्यार्थी के रूम में रहने की सलाय गांदी जी किस ने दी थी वह बालकसन गोक लिए गलत साधन ह में कभी भी सही उद्देश तक नहीं ले जाते हैं या कहा किसने MK गांदी ने इसे आप अपनी जिंदगी पर भी पॉल्व कर सकते हैं कि आप अगर अच्छी रड़नीती नहीं बनाते हैं तो आप सफलता तक मुस्किल से कभी नहीं कहुँश पाए नहीं ठीक है जो नैतिक इसमें मादमागांदी ने पहली बार भुमug हडताल का प्रयोग अध्यार कि रूमे किया था भारत में एहमदाबात की हडताल ठीक है मात्मा गांदी ने भारत में अपना पहला जन भासंट दिया था वर्णाड असी में उत्तरफेदेश भर्णाड असी गांदी जी ने बंगभा मजदूर को मुक्त कराने का पितम अभियाद आरम किया था चंपारंसे कहां से चंपारंसे मात्मा गांदी का हुआ संगर्ष जो उद्धोकिक सेमकों से संबंदित था एहम अगदाबार संगर्ष एहंदाबार संगर्ष अरम किया था सूती मिल कामगारों के लिए गांदी की के ट्रस्टिट्रिप श्रिध्धान के पिती पार्द की संबंद में सही योग में 10 छिड़े पी का 1903 गांदी वादी अर्थ विवस्था की विषय में सही है वे अहंसा पर आधारित अर्थ विस्था पर बल देते थे केंद्री करन सोसन और आसरभनता को चरम दे भी भारत में वसीनी के अनकी पक्च में पक्चधर भी नहीं थी यह सभी कतन सही है एम के गांदी के इंपर आस इस परस्वों का सामाजिक सुधार आर्थिक सुधार संपन किया जा सकता है उनके लिए कुटे उन्ते उप इस्थावित करके गांदीयन इनोबेशन गांदी जी का नवाचार का अतात्तपा था कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगो चंपराण में तिनकटिया पिता का वर्ड तात पर था तीन बटे बीस पूब आप पर नील की खिति करना ए पर गांदी जी ने पहली बार शत्यागया अंदोलन विहार किया था चंपराण में अग्साना नील कर्मियों की समस्याओं का समाना या क्योंकि जबर्जसतीन के कि जमीन थी उस पर नील किकेती करवाई आ रही थी। चंपारंद जाच में आचार जेवी किपलावी महत्मा गांधी के सहयोगीयों में सेख थे। चंपारंद संग्यर्स में जिनोंने महत्मा गांधी का साथ दिया था वे थे। परहत्मा गंदी के चम्पारण सत्यागा से संभलत सिती यह शकुमा क्योख झाए भागांदी ने सरपिटम जिस योग लिया था जोए था चमपारण नेल की केती के संब्द में चंपारन में महत्मा गांदी को आमंदित किया था राजकुमार सोकल में किसमें? राजकुमार सोकल में चंपारन सत्यागा के संब्द में सही है या किसानों से जुड़ा था इसे तिनकटिया पिथा के विरोध संचालित किया था डॉक्टर राजय पिसाथ तथा जेवी किपलानी ने इसमें M.K. गांधी जी को सहयो दिया था बिल्कुश सही है चंपारन नील अंदोलन के राष्टी इंजल था थे महत्मा गांधी महत्मा गांधी की चंपारन सत्यागा का फिरोद किया था एंजी रंगाने किसने एंजी रंगाने खेडा के किसानों के पक्ष में महत्मा गांधी की सत्यागा संगठित करने का कारण था अकाल पढ़ने के बाद यूत पिसासन ने भूराजिस की ओगाही इस्तेगिन नहीं की थी यानि कि कर को रोका नहीं था फसल बरबाद होने के बाद भी चलिए अब हम लोग बात कर ले थे किसान अंदोरन और किसान सभा के बादे में कि याद रखिए अंगेज होन एकिसी को नहीं छोड़ा इमें सोच ही किकिशी एक बढ़क को छोड़ दिया हो उनका सोसन करने HU's को फिर चाहे आप पक किसान देख लिजे फिर चाहे आप नाई кадयु फिर चाहे आप लोग जनजाती में को देख लिजे हर किसी पावनोंने सुतंड किया भार्तवर्ष का सरपि थम किसान आंधूलं था तम बिज्वा आंधूलं अंधूलं दो इंद नारायन देवेदी, गौरी संकरमिस और जवालाल नहरू और मदर मोहन मालविये में से, फरवरी 1908 में स्थाबित यूपी किसान सबाकी, इस्तापना से समढद नहीं था, जवालाल नहरू इससे समढद नहीं थे, ठीक है, नाई धुमी बंद, सामाजिक वायकार्ट एक इसके विमेन भावों के भिन्ने भिन्न नेताओं द्वारां किसान आंदोलन चलाए गए थे, उनके परवाव छेत्रों से सही समलित हैं, सही जानन्द सरसुती, ये आप देखेंगे बिहार राज में, खुदाई खितमतगार, NWFCFP, स्वामी रामानंद हैदरावाद में, अ स्वामी सही जानन्द साहब, अवद के एक आंदोलन का उद्देश क्या था? लगान का नगत में परिवर्तन, अखिल भारती ये किसान सभा की पितम सत्य की अध्यक्षता की थी स्वामी सही जानन्द सरसुती ने, वह जगह जहां अखिल भारती ये किसान सभा का पहला स्वामी इसाय जानंद सरसुतिनी भूमियों और जल मार के राष्टी करण की मांग के साथ अकिल भारतिये सयुक्त किसान सभा का गठन गिया था। उनकी मित्तियु से ठीक पहले। राजिंद पिसाथ, सी जारदास और मौतिला नहरू और भगस सिंहिं में से बिहाव में किसान आंदोलन के साथ जोड़े थे राजिंद पिसाथ। कौन राजिंद पिसाथ जोड़े थे? सूची एक सूची दो। बार्दोली सत्यागे, सरदार बल्लग भाई पटेल, भारती किसान बिद्ध्याले, एंजी रंगा, बंगाल प्रिजा पार्टी, फजलू, फजलूल, हक, बकास्त, संघर, स्वामी सिध्धानन, सरवसुती, ठेक है, याद रखे बंगाल के तिभागा किसान अंदोलन की मान थी, जबीदारों की हिस्तेदारी को भसल के आदिभाग से कम करके एक्तिहाई करना, बार्दोली सत्यागे, 1928 के नेतित किया था सरदार बल्लभाई पटेल, मातमा गाती ने बल्लभाई पटेल को सरदार कियो पाती, उनकी बड़ी संगठन, छमता के कारण जिस आंदोलन विदी थी, वो था बार्दोली सत्यागे, भूदान आंदोलन प्यारम किया बिनोबा भाविन, आचार बिनोबा भाविक के भूदान आंदोलन किसके प्यारम से समझ दिस्थान था, पोचम पल्ली, भूदान आंदोलन सरफितम प्या समवादी दल भारत में 1918 में पिथम मजदूर संकी किस था अपना की गई थी बीपी वाडिया द्वारा एहमदाबार टेक्टाइल लेबर एसोसीएशन किस था अपना की थी मातमा गांधी जो मातमा गांधी जी बापु द्वारा ठीक है अखिल भारती ट्रेड यूनियन कॉंगरेश के 1920 में बंबई में हुए पिथम अधिवीशन की अध्यक्षा की थी लाला लाजपत रायने इसने लाला लाजपत रायने 1929 में नांगपूर में संपन All India Trade Union Congress की अध्यक्षता की थी जवालाल नहिरु सहाब में ठीक है जो कम्यूनिक्स पाइटी इसकी स्थापना MN राय नहीं की थी, ठीक है, कांपोर्स अडेंत मुकत्मा जिस आंदोलन की निताओं की विरूदिथा हुए था, सामयबादी आंदोलन की, ट्रेड यूनियन आंदोलन की करांतिकारी चर्ण का समय था 1926-1949, 1940 में रेडिकल दिनोगोकेट्रिट पाइटी का गटन किया था MN रॉयन, सौमें दनाथ टेग और द्वाराज इसकाफित दल का नाम क्या था, क्रांतिकारी सामयबादी दल, रॉलेक्ट एक्ट और जलिया वाला भाग हत्याकान, 1919, भारती सुदंता संग्राम के द्वारान रॉलेक्ट एक्ट ने जिस कारण से सार्वजिनिक रोह सुथबन किया था हुआ है, इसमें इसने लोगों को बिना मुकदमा चला जेल भेंजने के लिए अधीकित किया था, ठेक है, याद रुखिए, फिर आपका रॉलेक्ट लाने का प्रियोजन था, राष्टी एवं करांधिकारी कतिविधियों पर रोक यानि की लगाने के लिए एक तरह से जो भी आंदोलन चल रहे थे उन पर उन्हें दबाने के लिए, रॉलेक्ट एक्ट भारत में लागु का हुआ, ये उन्नीस सो न्नीस में, रॉलेक्ट एक्ट का लक्ष क्या था, बिना मुकदमा चलाए, बंदी बनाना, और मुकदमा की सुनवाई संचे पित्करिया द्मारा करना, रॉलेक्ट चत्यागया के संदर्व में सही कतन क्या है? रॉलेट अधिनियम सेडीशन कमेटी की सिफारिश पर आधिया था रॉलेट चत्या गया में गांधी जी ने हॉम रोल लीक का उपयोग करने का प्रयास भी किया फिल्कुश सही है जे सभी जब रॉलेट टेक्ट पारिट हुआ था उस समय भारत का वायसरा कौन था लॉर्ड चैंस पोड रॉलेट टेक्ट का भारतियराक्टी कॉंग्रेस ने विरुद किया क्योंकि इसका लक्ष था व्यक्तिक सुतंता को सेमित करना ठीक है यानि कि आपकी जो सुतंता है उसी व्यक्तिकी सुतंता को सीमित करने या वोस पर प्विती बंद लगाना अखिल भारतिय राजिती में गांधी का पहला साइसिक कदम था रॉलेक्ट सत्यागे रॉलेक्ट एक्ट की विरुद में लगान ना देने का आंधूलन चलाने का सुझाओ दिया था स्वामी सिंधानद में अधा अनार्किकल एंड रेवुवालिशनरी ग्राइम एक्ट 2019 को सामान पौल्चाल में कहा जाता था था रॉलेक्ट एक्ट को यह मत होन करना 13 April 1919 को जलिया वाला बागंत्या कांड कतिलाम हुआ था कहां है अमर्ण सर में कापी संक्या में लोग अमर्ण सर में की जलिया वाला बाग में 13 April 1919 को इकतित हुए थी डौक्टर श्रिफुद्दीन किच्लू और दॉक्टर सत्वाल की गिरमतारी की विरोध में इसी का एक तरह से विरोध पिदल संकराई थी 30 माई 1990 को अपना अलंकरण भारस सरकार को लोटाने वाले बैखती थे रवेन नाट टेगोर इसी की विरोध में एक तरह से ठीन है आपनी नाइठ होड का परीतयाक कर दिया था तो जलुकर सत्वाला बार संकरन बनाए जाना और तथा, 1919 का अमरसर कॉंगरेस का अधिवेशन, घटनाओं का सही किरम क्या है? डॉक्टर सुत्यपाल का बंदी बनायजाना, जलियवाला भाग नरसंगार और 1919 का अमरसर कॉंगरेस का अधिवेशन हंटर आयोग की निवति की गई थी जलिया वाला बाग हत्याकांड की पाद जनरल डायर का नाम जुड़ा हुआ है जलिया वाला बाग की घटना से ठीक है जलिया वाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ओ डायर को माटा ला था ओधम सीने किसने वो दम सीने जलिया वाला बाग नरसंगार पर कॉंग्रेस जास्ति की रिपोर्ट के प्यारू लिखने का कार्ट सौंपा गया था महत्मा गांदी जी को बस 1919 में जगन्नाई जलिया वाला बाग अत्या कांड की समय भारत का वायस राइक उन था लौर्ड चैंसपोर्ड इस तरह के कुष्चेंस आपके हमेसा पूंचे जाते हैं एक बात हमेसा याद रखी यह जो भी आपके रिवीजन के यह पूंचा जाएगा यह पूंचा जाएगा तो बड़े ध्यान से आप लोग पढ़िए ठीक है वाय घटना जिसे मॉंटिगू ने निवारक हत्या के नाम से विसे सीकेट किया था जलिया वाला बाग नरसंगार वाय एक जिसके कारण सार्जिनिक रोज की लायर उभरी फ सही किया अंगरेजों की तरफ से जासंती बनाई थी तो आप समझ सकते हैं कि उनकी तरफ से जो भी नेड़ आ था उन्हीं के पक्ष्च में आये था ठीक है उन्होंने का ए नहोंने अपना कर्तब का पालन किया खिलापत आंदोलन के बारे में चाल लेते हैं खिलापत आंदोलन के पैरम किया था सौकत अली और मुहम्मद अली ने सौकत अली और मुहम्मद अली ने खिलापत आंदोलन के प्रमुक नेताओं में से थे मौलाना मुहम्मद अली सौकत अली खिलाबंद आंदोलन के मुख उद्देश क्या थे? भारत के मुसलबानों में बेटेस बरोधी भावना उत्पन करना और ओटोमन समराज की रक्षा और खिलाबत का रक्षा करना तुर्की की याद रखिए तुर्की के जो खलीबा थे तो उसी के विरोध में एक तरह से मुसलिमों ने एक किया था 1919 में अखिल भारती के खिलाबा सम्मेलन का अधिक चुना गया था महत्मा गांदी को महत्मा गांदी ने खिलाब आंदोलन के समर्तन किया था यह महत्मा गांदी ने कहा था खिलापत अंदोलन के द्वारांस हाजी कोल मुल्क की पदी भी त्याग दी थी हाकीम अजमल खाने वह जिसने गांदी जी को सावधान किया कि मुसलिम धार्मिक नेताओं उनके अनुवाईयों के कत्रपन को करोसान ना करे मुहमद अली जिन्ना मुहमद अली जिन्ना सौकत अली और अभूल कलाम आजाद म ए जिन्ना में से महत्मा गांदी की खिलापत अंदोलन में भागेदारी की वर्तना की थी म ए जिन्ना ने किसने म ए जिन्ना ने खिलापत अंदोलन का बईडाम था हिंदू-मुस्लिम मत्वेदों में कमी आई वायवेक्ति जिसने 4 अपरेल 1919 को दिली की जामा मस्चित के फ्रवचन मंच से हिंदू-मुस्लिम एकता कवासन दिया था ये थे स्वामी सिध्धानद स्वामी सिध्धानद ठीक है कॉंग्रेस ने खिलापत आंदोलन के समर्थन किया मुख्धा खलीभा की उनरस्थापना के लिए मुसल्मानों की साहनवुती पराप्त करने के लिए ठीक है जवाहलाल नहरू मदर मुहन मालवी और मुहमद अली तथा स्वामी सिध्धानद में से खिलापत अंदोलन का समर्थन नहीं किया था तो याद रखी मदर मुहन मालवी ने इसका समर्थन नहीं किया था जवालाल नहरू ने किया था मुहमद अली ने किया था स्वामी सिध्धानद नहीं किया था लेकिन मदर मुहन मालवी ने इसका समर्थन नहीं किया था बस 1920 की खिलापत कमेटी की सभा जिसमें गांधी को असायू गांदोलन की नितित को समालने का अनुरोद किया था वैती खिलापाद में इस मिसाल में मुसल्मानों को हिंदूओं से भड़ा नहीं पाए एज चिंसन कि इस कतन का समद्ध जिस गठना से था हुआ है खिलापत और असायू गांदोलन उन्नीस से 1922 बस 1921 का मोगला अंदोलन शाखा थी खिलापत अंदोलन की अब देखिए असायू गांदोलन आप दे किसने सियार दस ने भारती राच्टी कॉंग्रेश पहला असयू अंदोलन सुरू किया था 1921 मेश्फ का पिरभणतलन दूमें शाय गांदोलन इसमें बहस्कार की योजना थी, बिल्कुल ये सही कथन सही है। असायोग आंदोलन से समढ़ दें, कॉंग्रेस समढ़ सरप्वितम जनांदोलन बनी, हिंदू मुसलिम एकता में बिट्थी हुई, और जनता के मन से बेटे सक्ती का भाय भी खतम हो गया। बेटे सरकार ने महातमा गांदी को जो उपादी दी थी, जिसे उन्होंने असायोग आंदोलन में वापस कर दिया था, ये थी केसर ए हिंद की, ए असायोग आंदोलन सुरू होने से पहले इन्होंने त्याव दी थी। महातमा गांदी, मदन मुहन मालविये, तेज बाहदो सप्रू, चितरन जन्दास में से असायोग आंदोलन के दुरान अपनी बकालत छोड़ दी थी, तो ये थे चितरन जन्दास जन्होंने अपनी बकालत छोड़ दी थी। बाल गंगधर तिलक, लाला लाजपत्राय, मौति लालेहरू, चितरन जन्दास में से असायोग आंदोलन को समर्थन दिया, फरन्तु इसके पैड़ाम नहीं देख सके, तो बाल गंगधर तिलक थी, ठीक है, क्योंकि इसके पैड़ाम आने से पहले ही इनकी मौत हो चुई थ असयोग आंदोलन में सक्री थी, चपरामें, कहां चपरामें, ठीक है, फिर आप देखेंगे, चोरी-चोरा कांड की वस्त्विक्तिती थी, पाजपरवी 1922 को, इसी के साथ याद रखें, गटना गटी इसके बादी असयोग आंदोलन रोप दिया गया, बापस ले लिया गय चोरी-चोरा इस्तित कहा है, गोरगपुर जन्पद में, गटी जने असयोग आंदोलन बापस लिया था, चोरी-चोरा कांड की कारण, महत्मा गटी ने असयोग आंदोलन को अपनी हमाले जैसी भोल बताई, चोरी-चोरा घटना के बाद, चोरी-चोरा की घटना के समय महत् भारती ये कॉंग्रेस समती कि बैठक में ऐसे आंदोलन बापस लेने के लिए गांदी जी के विरोध निंदा पिस्ताओ पिस्तुत किया गया था उस समय की परिस्तिती से देखा करेंगा आस्त मज सोच लिया करेंगा कि पाकिस्तान को अलग करने में गांदी जी का हाथ था क्योंगे आपने देखा है गांदी जी ने कॉसिस की थी समझ रहें एक बहस का मुद्धा है वो असायव अंदोलन के इस्तखन समंधी गटनाओं का सही किरमे चोरी चोरा में पुलिस गोली कांड हुगभीड द्वारा पुलिस थाने को जलाना गांदी जी द्वारा अंदोलन का इस्तखन यानि की वापस लेना और गांदी जी की कि के गर्णाओं को सही किरम क्या है चोरी-चोरा कांट बार्दुली विस्ताओं असायोग अंदूलन का इस्तिगन 1923 से28 के काल में भारती राजनीते में गरांती कारी गतिवीदिहों कि पुनरवित्ती का कारण था गांधी जीद्वारा असायोग अंदूलन का इस्तिगन अस्थाओं में से एसायूग आंदोलन 1920-22 के द्वरान इस्थापित की गई, कासी विध्यापीट, गुजराद विध्यापीट, जामिया मीलिया, और 1901, ठीक है ये तीनों एक आप देखेंगे, एसायूग आंदोलन के द्वरान इस्थापित की गई थी, 1921-22 के एसायूग आ आप देखते हैं मालने मिन्टो सुधार आता है, और 1930 में सभीनय आयोग्या आंदोलन होता है, एवी साही सुम लेते हैं, 31 देसंबर 1930 को भार्दियराख्टी कॉंग्रेस का लाहर अधीवेशन होता है, 23 मार्ट 1931 को भगस सिंग सुगदेव राजगुरू को फासी दी जाती है, 1 अगस्त 1920 को असाय वांदोलन का आरम होता है, अपरेल 1919 में रोल एक्ट सत्या गया होता है, ठीक है, कथन A, मात्मा गांधी द्वारा 1922 में असाय वांदोलन इस्तगित कर दिया गया था, बिल्कु सही है, इस इस्तगन का सी आर दास एबा मोतिला ने रूत वारा सही है, लेकिन, सौराज पार्टी का गठन होता है, 1923 में इसके बारे में भी देख लेते हैं, पुछ पॉइंट, भारत में सौराज पार्टी की स्थापना जिन कार्डों से हुई थी, वह है, गांधी जी द्वारा सही हुआ अंदोलन बापस लेना, और कांसलियों में प्र सही है, सौराज पार्टी का गठन की आसाफलता के बाद हुआ था, असयों आंदोलन की, मौतिला नहरू सी आरदास द्वारा, बस 1923 में गटित पार्टी का नाम क्या था, सौराज पार्टी, मौतिला नहरू सौराज दल की नेता थे, स्री निवास एंगर, चितरन जंदास और विठ्छल भाई पटल, सी राजगोड गोपालाचारी में सित्दल में नहीं था, तो याद रखिए स्री राजगोपालाचारी इसमें इससे समन्दित नहीं थे, स्री निवास एंगर थे, चितरन जंदास को विठ्छल भाई पटल, इस सभी लोग आपके सौराज दल से समंदित नहीं थे तो याद रखिए राजिन पिसाद नहीं थे देश बंदू के नाम से किसे आप जानते हैं चितरंजन दास को सौराज आहम जंता के लिए होना चाहिए केबल बर्गों के लिए नहीं पिसे द्यसूत की घोष्णा किसने की थी सियार दास में ठीक है कॉंग्रिस नहींताओं द्वारा मॉंटिक्यों चैन्स पोड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरंपंतियों ने पार्टी छोड़ कर गटन किया था इंडियन लिबराल फेडरेशन पार्टी का सोले दिसम्मर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का नेड़ा लिया था मदन मुहन मालवी और मोति लाल नहरू ने सांट्रल लेजिसलेटिव असेम्ली का पित्म भारती अद्यत ज्यानि की श्पीकल चोहने गए थी बिंथल भाई जे पटल टिक वहराश्टी नहीं था जो 1925 में सेंट्रल लेजिसलेटिव असेम्ली के अद्धर निरवार चिच्त हुई थी बिंथल भाई पटल इस साइमन कमीशन के आने की विरोध भारतिय जन आंदोलन हुआ क्योंकि साइमन कमीशन में कोई भी आप देखेंगे भारतिय सदस नहीं था आप वही है कि जिसकी जिंदिगी के आप फैसला ने करने जा रहे हैं उन लोगों को आप वहां के लोगों को सामिल ना करेंगे आप कैसे परिस्तिति उनकी परिस्तितियों को जाल सकते हैं कि वो किस तरह से जी रहे हैं, किस तरह से उनकी समस्या हैं ठीक है? तो इसली के कारण इसका बिर्वोद भी हुआ था कि इसमें कोई भारती है नहीं था साइमन आयोग नूप किया गया था 1927 में 1928 में साइमन कमीशन भारत में जिस उद्देश से आय था पिसासनिक सुधारवा विचार के लिए आया था। साइमन कमीशन का ओय सदस जो उदारवादी दल का था सर जॉन साइमन जिसके सुझाओ पर भारतियों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था तो ये था लॉर्ड एर्मिन कतन ए कारण आग कॉंग्रेस ने साइमन कमीशन का साइमन आयो का बहुस्कार किया बिल्कुल सही है साइमन आयों में एक भी सदस भारती है नहीं था यह भी सही है यह आज दोनों से हैं आज सही व्याख्या भी कर रहा है यह की ठीक है साइमन कमिशन की विरोध विरोध आयृजित है लाला लाजपत्र है की नयतित में साइमन कमिशन विरोध आयुजित किया था साइवन कमिशन में एक भी बार ती है सदस सामिल नहीं थे ए भी सही है ए आज दोनों सही है एक ही सही व्याक्या आर कर रहा है आपका अगर आपसे पूछे नहरू रिपोर्ट किस नहीं दी थी तो ML मोदिलाल नहरू ने ठीक है राज गोफालाचारी और सदार पटल मोति लाल नहरू और गोविण पलव पंध सरतेज भादो सपरू और जयकर तथा जवाल नहरू और जग जीवन राव मैसे सब शरब विथम भारत के लिए उपने विसिस सौराज की माँगी थी सर्क तेज बहादो सप्रू और ज्याय करना है इन दोनों लोगा ने ठीक है बारती सुदंदा आंदोरुन के काल कि संद्रम में नहरु रिपोर्ट की अनुसंसा की गई थी आउर्प संख्यकों है तु आरप्चित इस्थानों के लिए सयुक्त निर्वाचन छित और सम्मिधा नहरु रिपोर्ट की अद्धिप्श्था में ईक कमीटी द्वात त्यार किया गया और इसका विस्ताय क्या था यह तकी चैज रगःखा था कंगरेस के दल की औगड़ साकहात छिस के एक प्रमुख नेता जबहालाल नहरु थे ah इंडिया लीग की स्थापना की गए वर लीग स्थावित हुई थी नेरो रिपोर्ट की विरोद में अब आता है कॉंग्रिस का लाहर अधीविशन अपूर स्वराज पिस्ताव पिस्ताव उन्नीस सुन्तीस में भार की सुतंदा संग्राम के दोरा पिस्तावित किया गया कि सम्पूर स्थंता की रूमें परिवासित किया जाए मौलाना हसरत मुठाए निकाल ठीकर न नीसे 12 के एघंधाबाद डिविशन में संपूर स्वराज को कॉंग्रीस का लक्ष मानने का पिस्ताव रखा था हसरत मुठाए नें कॉंग्रेस ने पहली बार भारत की सुतंदा क कफिताव पारिवाज का पिस्ताव पारिवेशन जिसमें पूर्ण सवराज का प्मूर्ण सवराज का किसे ने की थी अम्डिश चवालाल नहिरू ने कोंग्रीस में का लक्ष्छ पूर्ण सवराज गोसित किया गयें fr unique fe Tuners को अर्द रात्री में भारती राष्ट दाज को फेराया था जवालाल लहरू ने सुतंता का नव ग्रहत तरंगा पहली बार लहर आए गया था 31 दिसंबर 1929 को राष्टी ए भारती राष्टी कॉंग्रेस का वह अधिविशन जिसकी अधिक्स का जवालाल लहरू ने सरपितम की में 1929 में कॉंग्रेस के लाहर अधिविशन में पारिश संकल्प में सामिल था बाहर की विदेशनीती की खोष्णा पूर्ण स्वराज की लक्ष्ट की खोष्णा सभी ने ययोग्या अंधुलन पैरम किलने की तेयारी पूर्ण स्वराज संकल्प को भारती राष्टी वह भी नरम पढ़ने लेगे थे आपना देखाऊ का ठीक है कि इस समय तक आप देखेंगे सभी लोग एक हो चुके थे भारत में राष्टबाद बहुत मतलब एक तरीक से कैसे कह सकते हैं आप लोग की बहुत सकती साली प्रवित्ती में आ चुकत था महलाओं किस्तिती देखेंगे च्षाद्रों को देखेंगे किसी भी बारत को देखेंगे सभी लोग अब भागेदारी कर रहे थे आंदुर नो अब आता है आपका सविने एवग्या अंदुलन, कारकारी कमिटी को सविने एवग्या अंदुलन प्यारम करने का दिखार दिया गया था लाहर सत्त में, किसमें? लाहर सत्त में, गांधी जी ने दांडी मार्च प्यारम की थी, 12 मार्च 1930 को, गांधी जी ने दांडी मार्च य आपर मत्री से आश्रम से वह अपरांच जिसमें जिसके सत्यागेरियों कि संख्या मातमागांदी के तांडी कुछ से में सरवादिक थी गुज्राइए असायूग अंदोलन नमक सत्यागे बारदोली कुछ और भारत छोड़ो अंदोलन में से महिलाओं की भावेदारी कोई खास चीज है या मुसलिमों की एक कौमन चेंड फिर चाहे हिंदू भी उच करते हैं उतना ही एक पर ऐसे आपके सकते हैं हर किसी का उतना ही अधिकार है नमक नमक के बिना कोई नहीं रह सकता है कि दांडी मार्च तुरू किया गया था नमक कानू तोड़ नहीं तो और उस समय देखिए नमक पर भी टेक्स लगाए जा रहा था समझ रहें आज भी आप देखते हैं नमक सस्ता है सबसे दांडी मार्च भारत छोड़ो आंदोलन साइमन कमीशन का आग्मन और गांदी इर यह गलत है यह तो सही है आर गलत है ठीक है सक्ती की विरू दधिकार की इस लड़ाई में मैं विर्ष्ट की सहानगूती चाहता हूं याकतन किसका था गांदी की दांडी यात्रा से मातमा गांदी की दांडी यात्रा के विशे में सत्य यपूर्था एक पैदल यात्रा थी सावरमती आसरम सिर्फ आरम होकर इसका समापन दांडी में हुगा था सावरमती आसरम से सुरू समुची यात्रा 24 दिनों में पूरी हुई थी कितने 24 डेल्ज में नमक सत्यागय की समय गांधी जी की गरपतार हो जाने के बाद आंदोलन की निता की रूम में उनका इस्थान लिया था अभबास एव जी ने मातमा गांधी धरस्ना नामक गोदाम पर कॉंग्रिस कारकरताओं की धावे की समय थी यह रवदा जेल में वह आंदोलन जिसमें भाग लेने के लिए आचार बिनुवा भापी इत्हम बार गिरपता हुए थी एता सभीने एव गया अंदोलन गांधी जी ने जिस विदेशी प कुपलाचारी ने भारती स्वधींता संगर्स के दौरान रेड सर्ड के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई कितमतकार ने आहन किया था पठान चेत्रिय राष्टवादी एकता का और उपनेवेसवाद के विरुद संगर्स का अब आप देखेंगी कि गांधी जी भ लोगों को रोखने से कि अगर कोई हिंसा भी कर रहा है तो उसका भी समर्धन करते हैं वो रोखते भी नहीं किसी को चलने दीजिए क्योंकि बहुत भी समझ गया थे कि अब बहुत दिन हो चुके हाथ जोड़के लालकुर्ती दल संगर्टेट किया गया था अंगरेजेओं को निकालने के लिए गड़वाल रेजिमेंट के सेनिकों ने पिदल सनकारीयों पर गोली चलाने से इंकार कर दिया था गडवाली, बेज चंद शींग सिंग गडवाली, जिया तरंग अन्दोलन में पेहरtu भात में, बेज़ी श्राइक कचबया की चौकिधारी टेक्स के वरोब अन्दोलन एक फिस्था था, सभिनए अयो गया अन्दोलन का, सभिनए अयो गया अन्दोलन का, यह थी पटना की यानि कि विहार पटना से अब होता है आपका गांधी और इर्विन सम्झोता हुआ गांधी इर्विन सम्झोता हुआ मुख रूप से गोल में समेलन में कॉंग्रेस की भागयदारी सहज करने के लिए पांच मार्च 1931 को हुआ था इर्विन गांधी सम्झोता याद रखी इस डेट को पांच मार्च 1931 को वह है आंतोलन जिसका इस्तगन गांधी इर्विन सम्झोते में किया गया था किया जाना पिस्तावित था यह था सभी नए अग्या हंदोलन गांधी इर्विन समझोती में महत्मा गांधी के लाप को सत्वाना पुरुषकार कहा था एलन केम्वेल जॉंसन ने फिर आप देखेंगे कराची का अधिवेशन होता है 1931 में भारतिय राठी कॉंग्रेश के कराची अधिवेशन का सभापतित किया था बल्लभाई पटल ने 1931 में भारतिय राष्टी कॉंग्रेस की कराची अधिवेशन की जिसकी अधिक्स्ता सरादार बल्लेभाई पटल ने की थी मूल अधिकारों और आर्थिक कारकरम पर संकल प्यारू किया गया था पंडित जवाला नहरू द्वारा भारती राख्टी कॉंग्रेस की कराची अदिविशन 1931 को मात्मा गांदी की लोग पिरियता और सम्मान की पराश्टा माना है S.C. बॉस ने गांदी भारती राख्टी कॉंग्रेस का कराची अदिविशन और फे दुद्य गोल में सम्मिलन एक करम से घटनायों भी गांदी राख्टी कॉंग्रेस का कराची अदिविशन और फे उसके बाद होगा पूना सम्मिलन होता है मौलाना मौम्मद अली मौलाना अभूल कलाम आजाद मातमा गांधी पंडी जवाला नहरू में से वह भारती निता जिसने लंदन में पिथम गोल में कॉंग्रेस में भाग लिया था तो याद रखी मौलाना मौमद अली याद रखी पिथम गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेस की तरफ से किसी ने भाग नहीं किया था ठीक है पिथम गोल में सम्मिलन के बारे में सही है 1930 में आयवजीत हुई थी इसे साइविण आयो की रिपोर्ट पर च click करनी थी इसका आयवजन लंदन में हुआ था कहां लंदन में लंदन में संपन हुए गोल में सम्मेलन में भारती इसाईयों का पिती ने दित किया था केटी पाल ने दूतिय गोल में सम्मेलन में भाग लिया था महत्मा गांदी, सरोजिनी नाइडो, मदन मोहन मालवी ने दूतिये गोल में सम्मेलन में कॉंग्रेस का पिती ने दित किया था महत्मा गांधी ने किसने महत्मा गांधी ने याद रखे दूतिये गोल में सम्मेलन में कॉंग्रेस की तरफ से गांधी जी ने भाग लिया तो दूसरे केवल दूसरे गोल में सम्विलर में गांधी जी ने भाग लिया, उसके बाद तीसरे में नहीं लिया, ठीक है, कथन एक कारण आर्ट, जवालाल लहरू ने दूसरे गोल में सम्विलर ने 1932 में भारतिय राख्टी कॉंग्रेस का पितिनित किया था, बिलकुल गलत था, कारण आर्ट सही था, मातमा गांधी जब दूसरे गोल में सभाव में भाग लाने के लिए लंदन गए थे, तो वो कहा ठहरे थे, किंगसले, किंगसले हाल में, दूसरे गोल में सम्विलर में कॉंग्रेस के एक पितिनिती की रूम में, भाग लाने के लिए मातमा गोल में समीलां में जिस पिसंड पर आचस फ़ल रहा है और है समपधाईंग पतिनी दिवث सबसे बहारतिखे के नाम जिसने थिनों गोल में समीलां में बाग लिया कि याद रखे वी Нет के नाम तरहई में पिष्च आप कर फेटlike एका पहले दूषरे उत्य निस खे Petoi 1932-1932 के वोदी में भारत ओवेड़ेन के राजनेताओं की लंदन में हुई बैटकों का पराप पिथम दूतिया उतितिया गोल में सम्मेलन की रूम में वोलेख किया जाता है उनका उसी रूम में वोलेख गलत होगा क्योंकि यह तीन अलगला सम्मेलन नहीं थी अपर तो यह एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्तों में सत्त संपन हुई थी गोल में सम्मेलन में 1932 में हुआ था तीसरा सही कतन है प्यथम गोल में सम्मेलन में डॉक्टर अमबेडकन ने दलित बाठ के लिए आलग नेरवाचंग मंडल की मांग रखी थी पूना पैक्ट में इस्थानी निकाया हो ततना सिविल सेवाओं में दलित बर्वों के पितिनी दित के लिए विसेज उबंद रखे गे थ सम्मेलन में भारती राष्टी है कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था बिल्कुल यह सही बिल्कुल कतन है आपके अब देखें कि आप लोगी संबदायिक पंचाट और पूना सम्पैक्ट होता है 1932 में संबदायिक अधी नेड़े गोसेत हुता है रेमजी मेकडोनाल्ड ने किसने किया रेमजी मेकडोनाल्ड ने अगत 1932 में रेमजी मेकडोनाल्ड के संबदायिक पंचाट के द्वारा पहली बार एक वितम निरवाचक समूब बनाए गया अच्छूतों के लिए है अनि कि एक महत्मा गांदी ने पहला आमरा नंसन का अरम किया था Communal Award के समय 1932 में महत्मा गांदी मरड़ पांथ और बास प्यधानता इसलिए किया क्योंकि रेम जी मैक डोनाल्ड ने संपधाय करती ही नेड़े Communal Award की रोषना की थी संपधायक अवर्ड एबं पूना पेक्ट में दलिदबर्ग के लिए सीटें दी गई थी कि रोषना एकत्तर और एकसो सैंता लिए पूना समझोती का उद्देश क्या था दलिदबर्ग को पितिनिधित देना कथन एक कारणार पूना पेक्ट में ने Communal Award की रोषना को दरासाई कर दिया था विर्गो सही है उसके मात्यम से संसद एबं विधान सभावन में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के सी टारक्षन का मार्ग पिसस्त हो गया था ए आर दोनों सही है आर एकी सही व्याख्या भी दे रहा है बेडीक, स्री वियार अंबेडकर और गांदी जी के वेच एक समझता हुआ था इसे आप लोग पूना समझोगते की नाम से जानते है आगर आप से पूछे हैं कि पूना समझता गिन किन के वीच हुआ था तो वियार अंबेडकर साहब, भीमरा अंबेडकर साहब और महत्मा गांदी के में ठीक है पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किये थे संबदाय कदिनियम के विरोध गांदी जी के आवराट अंसन के बाद पूना समझोगता 24 सेप्टमबर 1932 को हस्ताक्षित हुआ इस समझोगती पर गांदी जी के समर्थकों और अंबेडकर ने हस्ताक्षर किये थे गांदी जी ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किये थे याद रखिये उसे भी संबदायक रधी नेड़े की गोष्णा के बर्चा संबदायक संबदित किया गया था पूना समझोता बी आर अंबेड कर मदन मुहर मालविये सी राज गुपाला चारी और एम की गांधी में से 1932 के तेहा से पूना समझोती पर अस्ताक्चर किये थे लेकिन गांधी हीने इस पर आस्ताक्षन नहीं गिये थे 1932 में पूना पेक्ट के बाद हरीजन सेवक संग की स्थापना वी थी इसके अध्यक्ष कौन थी गांसयामदास बिड़ला अल इंडिया अंटचलिविडी लीग बाद में जिसका नाम बदल कर हरीजन सेवक संग हुआ इसकी पिता मद्यक्ष कौन थी जीडी बिड़ला अखिल बाद हरीजन संग की स्थापना की थी मातमा गांधी है दलिद बर्गों का संग इस्थाबित किया गया था डॉक्टर वी यार अमवेट कर द्वारा मातमा गांधी द्वारा चड़ेग भूद की बाती धूल उठाते लेकिन इस तरह नहीं है किसने कहा था डॉक्टर वी यार अमवेट करने ठीक है याद रखिए अगर आपकी पास तो विधा है अगर आप कहीं मार्केट में रहती तो आपकी रन सामान ग्यान बुक कबर कर लीजिए उसे वैसे हम लोग उने कबर किया हुए लेकिन खरीद के आप लोग पढ़ लीज सकते हैं और अगर आपकी पास तो विधा है तो खरीद लें कॉंग्रेस समाजबादी पार्टी 1934 कॉंग्रेस सोचलेस्ट पार्टी की पहली बैठक पढ़ना में हुई थी 1934 में एम एन रॉय गड़िसंकर विध्याटी फट मतानू पिल्ले और आचार नरेंद देव में से कॉंग्रेस समाजबादी दल का प्रमुक नेता था आचार नरेंद देव बस 1934 में पटना में अकिलभार्टी कॉंग्रेस समाजबादी पार्टी का सयुजग था जैबिकास नरेंद 1934 में कॉंग्रेस समाजबादी पार्टी का अगटन किया गया था जैबिकास नरेंद देवद्वारा बिहाज सोशलिस्ट पार्टी के संस्ताबक थे जैबिकास नारायन, लोग नायक के नाम से जाने जाते हैं जैबिकास नारायन, जैबिकास दिवस मराया जाता है, अपरेल 1986 में मराया गया था, श्री नर सिंग नारायन थे समाजबादी, सही कताने, 1936 में अस्ताक्षरीज मिला था ये भी आपका बिल्कुल सही है अब बात करते हैं परांतिये चुनाओं होती हैं और मंत्री मंडल का गठन 1937 की बात है तो 1937 में संपन विधान सभा चुनाओं में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था पंजाब में परांतिये सरकारों को गठन किया गया था 1935 के अधिनियम के तहित कराएगे बिधान सभा चुनाओं में मदरास बिहार उडिसा बंगाल राजी में कॉंग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं पराप्त किया था बंगाल में बंबई एसम उडिसा बिहार में से वह परांच जहां 1937 के आम चुनाओं आम निर्वाचन में भारती राष्टी कॉंग्रेस को पूर्ण बहुमत नहीं पराप्त हुआ था असम में तो आप याद रखी एसम बंगाल पंजाब में नहीं पराप्त हुआ था इन्हें प्रांटों की संख्या कितनी थी पाँच उन्निस तो सैंटीस में भारती राष्टी कॉंग्रेस का मंती मंडल बना था मद्व परांथ उडिसा में वह परांथ जहां 1937 के आम चुनाओं के बाद भारती राष्टी ए राष्टी कॉंग्रेस ने अपनी सरकार बनाई थी बिह वारती इस ने नाटार मद्रा सुरीजा पंजाब में से हुआ है पिदेश जिसमे 1935 के अधिनियम के इंतर के कॉंग्रेस की मंती मंडल का गठा नहीं हुआ था पंजाब 1937 के चुनाव में Congress कमंतिरी मंडल बना था 6 परांतों में 1935 के अधीनेमों के उपरांत 1937 में हुए चुनाव में गटित Congress मंतिमंडलों का काल था 28 महीने का Muslim League ने मुक्ति दिवस मनाया था 1949 में Congress ने भू स्वामित को समात करने की निती बनाई कारकाइडी कमेटी 1937 में 1937 के चुनाव के पश्चाद UP में गटित मंतिमंडल के विद्विभाग को सौफा गया था रफी एहमत के दबड़ी को Congress पिसासी पिदेसों में मुसलिमों की सिकायतों से समधी रिपोर्टों का सही गालन करम है तिरुपूर रिपोर्ट शरीप रिपोर्ट मुसलिम सफरिंग्स अंडर कॉंग्रेस रूल ठेकर आप देखते हैं कॉंग्रेस का तिप पूरी संकट सब्सक्राइब्स सबाइब्स बखरेट मुझ्राट में पहार्ति राष्टी कॉंग्रीस के तिपुरी समयलें में बर्स 1949 में सुभाश्चंद बौस को कॉंग्रेस का अब्देथ कुना गया था वह तिपुरी में, बजवलबूर में, ठीक है, सुभाश्चंद बौस दूसरी बाल अब्देथ चुने गे थी तिपुरी अधिविषन म में सुभाष्टेंद बॉस ने पट्टावी सीता रमिया को पराजित किया था तिकपूरी अधिविशन 1949 में प्याद रखी पट्टावी सीता के सीता रमिया के पक्ष में थे गांदी जी तो इसलिए आपने देखा है कि फिर सुभाष्टेंद बॉस ने स्टीपा दे दिया था क्योंकि कांदी जी ने इसका विरोध किया था और पट्टावी सीता रमिया की हार को अपनी हार बता दिया था तो इसलिए सुभाष्टेंद बॉस ने उसमें खुद ही अपना स्टीपा दे दिया था सुभास्चिंद बॉस की त्यागपत के बाद भारती राष्टी कॉंग्रेस के अधिक्ष हुए राजिन पिसाद कॉंग्रेस के तिप्पुरी अधिविसन के बश्टा सुभास्चिंद बॉस और दच्छन परती का समस्त जगड़ा जिस पिसन पर खेंदित हो गया था वह था कॉंग्रेस कारकाईडी का गठन वह भारती राष्टबादी नेता जिसने जर्मनी और वेटन के बीच योद को ऐसे इस सोर फिदत आउसर की रूम में देखा जिसने भारतियों को उस इस्तिति को अपने हित्में और लाव उठाने का मौका दी मिलता है सुभास्चिंद बॉस ने सुभास्चिंद बॉस ने देशी रियासतों के बारे में बात कर ले थे हैं 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश क्या था भारत सरकात था देशी राज्यों के मात सम्मन्नों को सुधारना ठीक बटलर कमेटी ओल इंडिया स्टेट पीपोल्स कॉन्फेंस का गठन हुगा था 1927 में 1929 में भारत प्रजा मंदल ओल इंडिया स्टेट पीपोल्स कॉन्फेंस की अध्यक्ष थी पंडित जवाल लाल नहिरू और वह भारती ये संद्य में रजबाडों का बिलाई अधिकारिक हुआ 1927 में राज्यों का बिलाई करण जिनके नितित में हुआ था वो थी सर्दार पटल आप समझेए सर्दार पटल का बहुत बड़ा युगदान रहा मनाप सूची भारत कितने भागों में बढ़ा होता अधिर राजबाडों की भारत में बिलाई के बाद भी जिन तीन राज्यों ने भारत में सामिल होना विलंब किया वह था जूनागड हैदराबाद जम्मू बस्मी यही तीन रियासतें बची हुई थी और तो सर्दार पटल साब ने सबसे डील कर ली थी फिर आपने देखा अधिर भारत का अभिन नंग बना 26 सक्टूर उननीस और आपने देखा है कि अगस्त 2019 में पूरी तरह से अब हमारे अंदर में आ चुका है आप आप देखें कि बो सभी प्रावदान या भी लागोंगे जो अन देश के अन राज्यों में होते हैं अब कोई वेदभाव नही बिहार में से हुआ परांच जिसने एक सयुक्त एबं सुतन्त अस्तित के लिए योजना सामने रखी थी पंजाब ने देशी राज्यों से याथावत समझोती का पक्षेदर था हैदरावाद कौन सा हैदरावाल अब बात करते हैं दूतिय अविस्यूद दूतिय अविस्यूद दूतिय अविस्यूद के समझने में भारती राठी कॉंग्रेस की नीती थी पूर्ट सुतन्ता का अस्वासन मिलने पर वेटरेन को सहयूद दूतिय अविस्यूद में भारती राठी कॉंग्रेस ने अंग्रेजों को सहयूद प्यदान किया था बिल् कॉंगरेश ने दुटिय विसेउड़े कि संद्र में हुआ है कि जर्मनीकी वरोत युद गोसित कर देने के नेढेक कुछ सुरिकार नहीं किया था यहार दोनों सही है आर एका सही नेड़े, आर सही व्याक्या है, एक ही. ठीक है, याद रखी क्या हुगा, कि दुटिया विसिव्ध उन्नी सो अन्तारीस में होता है. और हम उन लोगों इसमें सामिल नहीं हो रहे थे, क्योंकि पहली विसिव्ध हम लोगोंने 1914-18 में गुगल था उसमें अंग्रेजियों को देख लिया था कि उसमें हम लोगों ने मदद की थी पूरी अंग्रेजियों की फिर भी हमा लोगों को कुछ चाहत नहीं लगा था महा युद्ध समाप्त कब हुआ 1945 में आप दिखते हैं जापान पर परमाडु बम गिराएगे उसी के बाद खतम हो जाता है दुस्ति यह विसियोद्धी की समय बेटिन का दिखते हैं बेटिन का विदान मंतरी कौन था बिश्टन चल्चिल अब बाती ही ऐफ पाकिस्तान की बान भारती मुसलमानों के पितख राष्ट के लिए पाकिस्तान सब्दी का परेयोग सबसे पहले किस ने किया याद रखे पाकिस्तान सब्दी की बारे में अगर पूचे तो चौधरी रह्मत अली बाउनके मित्रों ने चौधरी रह्मत अली को याद रखना है आगको ठीक है पाकिस्तान सब्दी की बाद कराओ मुसलमानों के लिए पिथक राष्ट का विचार दिया था सर मुहम्मद इकबाल ने सरोपितम भारत में एक पितक मुसलिम राजी का पिस्ताव रखा था मुहम्मद इकबाल ने पाकिस्तान के अलग राजी अंदुलन का नित किया था मुहम्मद अली जिन्ना मुहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुसलिम एकता कदूद कहा था सरोजी नहीं नायजू ने एक बात और बतम आप लोग देखते हैं कि कई बार मुहमद अली जिन्ना एक तरह से नहीं चाहते थे लेकिन उनने देखा 1900 आप देखें कि 35 के बाद जो इस्कृति बने उसके बाद मुसलिम ही उनके पक्ष में नहीं थे आपने उनने चुनाव भी लड़ा आपने देखा है कि मुसलिमों ने अधिक तर मुसलिमों ने उनका साथ नहीं दिया और वो भारत में रहते तो उनने लगा कि हमारा कोई सम्मान नहीं रहेगा और भारत से अलग राज बनता है देश बनता है अगर पाकिस्तान तो उसमें कम से कम पिधान मंत्री या गवर्नर जो ही रहेंगे रहेंगे तो इसलिए उनके अपनी राजनेतिक लालसा थी उसी कारणन उन्होंने चाल चली नहरूई एक राष्ट वक्त है जबकि जिन्ना एक राजनेत लिए था ठीक है मुसलिमों के लिए एक पितक देश की पितम बार निश्चित अभीवेक्ति हुई थी 1930 के मुसलिम लीग के इलावा दिविशन के एकवाल के अध्यक्ची भासन में मुसलिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला पिस्ताव पारित की अगया था 1940 में 1940 में बरस 1940 में मुसलिम लीग के अधि विशन में पाकिस्तान की सिजन का पिस्ताव रखा था खाली कुजिमान है मुसलिम लीग का वार्से का दिविशन जिसमें जिन्ना की दो राष्ट की सिधान्त को मानता दी गई वह था लाहूर में मुसलिम लीग ने भारत की विवाजनी की मांग का फिस्ताव अपने दिविशन में किया था लाहूर में वह अर्थ थी जब Muslim League ने पाकिस्तान दिवस मनाए था तो ये 23 मार्च 1943 की बात है Muslim League के Lahore अधी विशन 1940 की अध्यक्ष्टा गी थी मुहम्मद अली जिन्ना ने आप देखते हैं वेक्ति का सत्यागया 1940 बेक्ति के सत्यागया में बिनुबा भावी को पिथम सत्यागयी चुना गया था दूसरे थे पंडिक जवाल लाल लेग। सर्वोदे सब्दे का प्रयोग सर्व सबसे पहली किस ने किया था महत्मा गांती ने किप से कृप के रिप से पिस्ताओं आता है 1942 में भारत में के कृप से मिसन कबा है 1942 में बितानीय सरकार के पिस्ताओं की परारूप खोषणा जो सर इस्टेफोर ते किप से लायत थे दूसर्बलिक थे भारत कुई एक दोमिनियन इस्तिती की दी जानी चाहिए और सब प्रांतों और राज्यों को मिलाकर एक भारतिय संग होना चाहिए कोई भी प्रांत या भारतिय राज भारतिय संगे के बाहर रहने का नईड़र ले सकता है भारत का सम्मिधाएं भारत की जंता द्वारा निर्मत किया जाये यानि कि भारत की जंता द्वारा चन्हें हुए पि कती निधी वां द्वारा 1922 के किपसंघ्ण का एक महत्कून कहलू था दूती एविस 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 के तौरंत बात पश्चाद भारती संगी की स्थापना करना उसे डोमिनियन पत पिदान करना एविस समात होने पर डोमिनियन दर्जा समिधान संद्वारा ने विस समिधान मान कोई भी सुगा भारती संगी से बाहर रह सकता था किप समिसन के समद्ध में सही है वह जिनकी दरिष्टी में क्रेट से विस्ताओ एक तूटती हुए बैंक के नाम उत्तर दिनां की चेक था ये था महत्मा गांदी साहब ने कहा था ठीक है वह पिदान मंतिरी जिसने भारत में किप समिसन भेजा था विजटन चेर्चिल किप समिसन के साथ कॉंग्रेश के अधिकारिक बारता का थी पंडिचवाल लाले रूप मौलाना आजाद गांदी जी के आंदोलन को राजनेतिक फिर होती कहा है लौड लिन लेत गुने लौड लिन लेत गुने चली अब बात कर लेते हैं हम लोग भारत छुड़ो आंदोलन 6 जुलाई 1942 को गुवारधा में मातमा गांदी ने कॉंग्रेश की कारकारी सम्ती में अपने भारत छुड़ो आंदोलन की चर्चा की तब उस सम्ती के अधिक्ष कौन थी तो आप देखेंगे उस सम्ती के अधिक्ष ते मौलाना अभूल कलाम आजाद मौलाना अभूल कलाम आजाद 14 जुलाई 1942 को कॉंग्रेश कार सम्ती द्वारा भारत छुड़ो आंदोलन पिस्ताओ पारक किया गया था वर्धा में कहा वर्धा में भारत छुड़ो आंदोलन की समय भारत का पिधान सैनापती था लौड बेविल भारत छुड़ो आंदोलन प्यारम गवा नौ अगस्त 1942 को इसे अगस्त करांती भी कहते हैं याद रखे भारत छुड़ो आंदोलन का पिस्ताओ बंबई की सिस मैदान में पारिद किया गया था वह था ग्वालिया टैंक ठीक है भारत छुड़ो आंदोलन की प्यारम करने की पूर दिन महतमा गांदी ने रास्ती रियासतों के राजाओं को अपनी जन्ता की प्रभू सकता सुविकार करने को कहा था ठीक है यह कथन हम भारत को या तो आजाज करेंगी या पर आजादी की प्रयास में देवंगत हो जाए होंगे किस से जुड़ा हुआ है भारत छुड़ो आंदोलन से करो या मरू का नरा किस ने दिया था महत्मा गांदी करो या मरू का संबंध किस से भारत छुड़ो आंदोलन से बल्दी उसायन ने महादी वक्ता की बद से त्याक पत दिया था 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्यारम किया गया है किप से पिस्ताओ की पिक्रिया है 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की सम्मद्ध में सत्थ है यह आंदोलन सुतार प्यवर्थित था इसने सामान सेमिकबर को आकरसित नहीं किया था एक बात याद रखे क्योंकि आपने देखा है भारत छोड़ो आंदोलन सुरू होने के समय खास खास नेताओं को एक तरह से ग्रफदार कर दिया था तो अपना नेतित करने के लिए आप स्वयन थे समझ रहें तो इससोता प्यवर्थित था स्वयम अपने आप में भारत छोड को आंदोलन का समर्थन नहीं किया था एक एगार पूछ लेता है एक की आजाद राजिंत पर शाथ सर्दार बल्लेब भाई पतेल और जवाललाण नहिरू ने 1242 में भारत चोड़ो का पिस्तावो समर्थन किया था सर्दार बल्लभभाई पटल ले किसने सर्दार बल्लभभाई पटल ले 1940 में कॉंगरिस की बंबई इदि वेशन में भारत चूरव पिस्तावित किया था जवालाल नहरू की भारत चूरव का आलेक पनाया था मात्मा गान्थ इच्व्क पारित किया मॉलाना अभुलक्लाम creeet भारती राष्टी कॉंग्रेस के लगातार 6 वर्स तक अध्यक्ष थी अगुल कलाम आजा याद रखना क्या क्या याद रखेंगा यूँ भारत छुड़ो अंदुलन फल्थ था क्यूश के प्यस्तावों से भारतीयों के निरास का भारत पर जाबानी आक्माण की धंकी का AICC द्वारा अगस्त उन्नीस तो ब्यानीस में एक प्यस्ताव पारित कन्य का भारत छुड़ो अंदुलन की समय कॉंग्रेस से डेडियो का पिसारन किया था उसा महिता ने, किसने, उसा महिता ने, कॉंग्रेश रेडियो पर भारत छोड़ो अंदुरुन कियोधी में, नेमित रूप से कारकरम प्रसारित करता था, राम मनुभत लोहिया, आज जानते हैं, सापा पार्टी एक तरह से जो यूपी में आप देखते हैं ना, इनी की विच किते हैं कि सर्वदार बल्लपाई पटेल, और मायवद्धी के कासी राम भी है, एसपी के, तो आप कह सकते हैं, एसपी यानि के सापा के राम मनुभर लोहिया, ठीक है, बारत छोड़ो अंदुरुन की समय एंग्लेंड के पिधान मंत्वी कौन थे, चल-चल, अमेरिकी बत् पन दंगे सबसे अधिक ब्यापक रहे हैं, ब्यार और सहित प्रांद में, कथन एक आरण आर, लॉड लिन लेथगो ने 1921 के अगस्त आंदोलन कुछ सेपाही विद्रो की बाद सरवादी गंबीर विद्रो कहा, बिल्कु सही है, कुछ चेत्रों में किसान ब्यापक जन बारत चुडऻ अंदोलन के संद्रम में मातमा गांधी ने को बंदी बनाया गया था, बंबए में गरफतार कीया था बंबए में, बोगरफताओ पारित होने के बाद गांधी जी को कैhrद कर रखा गया था आगाखा पैलेस में, 9 अगस्ट 1942 को जिन्दो नेताओं हजारी बाग में गरपतार को गरपतार किया गया था बेथे सिपकुमात और रामा नंदु याद रखिए जो भी खास-खास नेता थे उन सभी को गरपतार कर लिया गया था मातमा कांधी उनकेट सहयोगियों की 1942 में हुई दरपकड से बिहार में बहुत दंगी हुए इसमें एसमें रेल सिबा पूर्ण लूप से ठप हो गई उसमें अधिकतब ब्रभावित जिला था मुंगेर जैपेकास नारायन को राष्टी इस्तर की नेता की पहचान मिली भारत चोड़ों आंधूलन के संदर में भारत चोड़ों आंधूलन के दुरान जेल से फरार होकर भूमिगयात गतिविन्हों को संगटित किया था जैपेकास नारायन ने साथ दिसम्मर 1942 को स्री योगन सुकल लाइक गई पर नाम है स्री जगत नारायन लाल की पत्नी का नाम क्या था स्रीमती राम प्यारी कथान एक कारण आद भारत छुड़ो अंदोलन से लोगों को जागरेत करने और सास दिलाने में सफल्दा मिली बिल्कुस है करो या मरो का नारा लोगों के मन में प्रवेश कर गया यह आर दोनों सही है आर एका सही स्वश्टिकेल भी है ठीक है राष्टिय स्वश्वक संग 1922 की भारत छुड़ो अंदोलन से पिथक रहा बिल्कुस है इसका विचार था कि इस अंदोलन से भारत की स्वथनता देर में होगी यह सही है आर गलत है ठीक है कथन एक और कारणा भारत छुड़ो अंदोलन की भाई नाम सुरूप अंग्रेज और मुसल्बान कॉंग्रेस के पिथी सम्मान गेरना के कारण एक दूसरी के नद्धी का गए बिल्कुस सही है जिन्ना ने वेटे सरकार के पक्य सहयोगी की तरह कार किया मुसल्बान कॉंग्रेस अंदोलन से दूर कर रहने के लिए कहा यह आर दोनों सही है आरे की सही इस पश्टी करण भी दे रहा है सुतंता संग्राम के दौरान जिन जिस अंदोलन के मैं अवना असापली और भूमिगत किरिया कलाप की प्रमूप महला संगटक थी भारत छूड़ो आंदोलन में आंदोलन जिसके साथ अवना असापली जोड़ी हुई थी भारत छूड़ो आंदोलन की बश्चात सकती हिस्तांतर की विक्रिया की खोस समय का तका जाती ये आर दोनों से ये आर एक ही सही ब्याक्या भी है भारत छुड़ों अंदोलन की उपरां स्तीरी राज गूपालाचारी ने दी दी भी आउट नामक पैम पैम लेट जारी किया बैटिस भारत व भारती द्रिक्तर अन्न सभी सदस भारती नेता हो के अंदरी तथा प्रांती विदान मंदलों के 1945 के अंत में नए चुनाव कराए जाए जाए और सम्मीधान के नमार करने वाले निकायों को यता संभव सी कायोजीत किया जाएगा वो सम्मीधानी गतिलियोत का हल मैंसे एक विस्ता करें कभा कहा हुआ था कडक में सुभाष्यन दोब ऊण था ने फार्वर्ड विलो की स्थापना की थी 1949 में प्रेशन की आई ऐन्य दिमार की उपज थी और इसकी स्थापना की थी मोहन सींग ने किसने मोहन सींग ने मांसिर्फुद। था ज्यानी पीतम सींग और मेजर आई वाची फूजी वारा का बहुतियर रख्ष्टी ए सेना का की स्थापना हुई यानि कि आई एने की स्थापना हुई 1942 में आजाद हिंद पहुच की पितम सहनापती थी मोहन सी सुवाश्चेंद बोस ने सुतंद भारत की इंतरिम सरकार की स्थापना की गोशना की थी 21 अक्टूबर 1943 को 1943 में आजाद हिंद पहुच का अस्तित में आई तदकालीन मलाया में सुवाश्चेंद बोस को इंडियन नेशनल आर्मी के गटर में सक्रे सहुग दिया था रासप्यारी बोस ने आजाद हिंद पहुच का पिधान कार्याल है था रंगून में तुम मुझे खुन दो मैं तुम दिया था सुवाश्चेंद बोस ने आजाद हिंद पहुच दिवस मनाए गया था 12 नमबर 1945 को आजाद हिंद पहुच के सैनेक को सादवर्स के कारवास का दंड दिया था रासित अली द्वारा गुरु दयाल सिंग और प्रेम सहेगल मोहन सिंग सहनवाज मैसे आजाद हिंद दावाई दिख्षता की थी भोलावाई बारत के नाजीवाद, फासीवाद, और संपदाय संभराजवाद, विरोधी निच्चत रोग के कारण, जापान के विरोध गुरिला यहुद की अपनी योजना के बक्ष में बहुमत जुटानवय में सफल हुए थी, जवालाल नहरूट, आप देखेंगे फिर आती है केबिन इन सभी को याद रखें, इनकी डेट कुकें की कई बार लगाने के लिए क्रम में आ जाता है, सिविल सर्वेस में मैंने देखा है, इस्टेट वी सीएस में भी देखा है, कई बार पूंच लेता है, और वंडे एक्जाम में तो देखिए, कई तरह से कुश्चन्स बन सकते ह आपको ध्यान देना है, अब आपसे बूच लेगा कि यह उजिना कब बनी, तो याद रखें, उनने सो चालीज, कई मिशन की अध्यप्ष्टा की थी सर पी लॉरेंस द्वारा, सर पी लॉरेंस द्वारा, दूदी अभी से उद्दी के बाद, उननी सो चालीज में भारत आय मिशन तीन केमनीर मंत्रियों से गटित था, लॉर्ड पैंथिक लॉरेंस, एबी अलेकजंडर, सर इस्टिफोर्ड किप्स और लॉर्ड एमरी, मैं इसका सदस नहीं था, तो याद रखी लॉर्ड एमरी नहीं थे, कौन-कौन थे, इसमें देखेंगे आप लॉर्ड पैंथि लॉरेंस, एबी अलेकजंडर, सर इस्टिफोर्ड किप्स थे, इसका पेस्ताव मही में आया हो और इसमें अभी भी भारत को बेभाजन मुक्त रखने की अकांचा भी थी, जिसका बेटी प्रांतों से मिलकर बने एक संगीराज का स्वरूप होना था, उपे उध्याट का सम इसकार में से सही नहीं है, पाकिस्तान की स्विकिती इसमें सामिल नहीं थी, वह जिसने वायसराय की एक जीक्यूटिव, काउंसिल की पोर्णर गठन का सुझाओ दिया, जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतिये नेताओं द्वारा धारन किये जाने थे, में पूरी तरह से था, तो याद रखे महत्मा गांधी, वह कॉंगरेस सद्यक्त जिसने किर्श मिसन वा लॉड बेवल दोनों से बारताएं की थी, ये अभूल कलाम आजाते, कैबिनिट मिसन की भारत, आगमन की समय भारतीय राश्की कॉंगरेस के अध्यक्ष थे, मौलाना अभूल कलाम आजाते, अब बात करते हैं समिधान सभा की, 1946 में, सोतंद भारत के लिए समिधान की रजना हीतु, समिधान सभा के बच्चार सरब पितम पिस्तुत किया था, कॉंगरेस भारतीय ने 1936 में, कॉंगरेस भारतीय ने 1936 में, समिधान सभा जिसमें भारतीय समिधा करिमाद कीया ते टेबी संक्षाम..श्मिद्हाद की दिन निफारम। डॉक्टर सचिदानन सिग्णा कि अप — क्यों उपकी आप देखते हैं पहले आज था यत्यक्ष करणा जाते हैं पिर आप देखते हैं 11 से दिसम्मर को डॉक्टर राजिन्द पिसाद इस्थाई अध्यक्ष बनते हैं भारती उपनिवेश के लिए प्रभुसंत ता संपन समिधान सभा के पितम अध्यक्ष थे राजिन्द पिसाद बरस 1946 में प्राम्तिय सभाओं द्वारा भारत की समिधान सभा चुनी गई 1950 को अंगीत की किया गया एक सही इसमें से किबल एक सही है ठीक है किबल एक सही है क्योंकि आप जानते हैं कि प्राम्तिय सभाओं द्वारा भारती समिधान चुनी गई थी एक बात और आपको याद रखना होगा कि देखिए पिथम अधिवेशन आप देखते हैं कि कब हुआ नौ दिसम्बर को लेकिन एक बात और रियाद रखी 26 नवंबर पचास को अंगी कित हुआ लेकिन पूरी तरह से आप देखने समिधान 26 जनवरी 1950 को लग हुआ था तो यहाँ पूश्रा है अंगी कित तो आप देखेंगे 26 नवंबर सजीदानन सेंगा जोड़े थे भारत छोड़ो अंदोलन से बैटे सिवक केंद्रिय लिजिस्टलेटिव असेंबली तथा सुतंत भारत की संसल में अध्यक्ष का पत्समाला जीवी माव लंकर है तो याद रखें यह आपके लोगसभा के पहले अध्यक्ष भी रहें जेवी अंत्रेम सरकार फिर सुतंत भारत की अब देखेंगे सरकारवंती पंडित जवालला नहिरू की नेतिति में अंत्रेम सरकार गटन सेप्टमबर 1946 में होता है 1940 में बनी अंत्रेम सरकार में डॉक्तर राजिंत पिसाद बाद में आप देखते हैं कि नए राष्टपती बनाए जाता है तो एक खाद देवन किरसी मंत्राले बिभाग इनके पास था अंत्रेम सरकार 1940 में रेल मंत्राले का कार देखते थे आसा फली इन सबी को याद रखिए अंत्रेम अगर आपके सरकार के गठन में अगर आपसे पूचे किसी बिभाग के बारे हैं तब आपको याद रखना हो और आप देखिए सुतंत भारत के बारे में पूचे तो आपक यह सभी अंत्रेम में रियाद रखी अंत्रेम सरकार के गठन की बात करा हूँ जवाललाल नहरू बल्देव सींग अली जहीर और बियार अंबेड कर में से अंत्रेम सरकार के सदस नहीं थे अब बात करते हैं भारत का विभाजन होता है और सुदंता मिलती है आप आजाद होती है जब भारत की सुदंत होती है इंग्लेंड का पिधान मंत्री था किलीमेंट इटली बैटे सरकार ने जून 1948 तक भारत छोड़ने की गुष्णा की थी यह थी फरवरी 1947 में अप लोगों को बताना होती है बुलिट में इतने तेज आवाज आती है किसी यह साइलेंसर इतना मतलब पावर्फुल लगा जाता है कि आवाज क्या देने की आवाज क्या बताईए मतलब इस तरह सोची आवाज आपको चिलाने की क्या आवाज है लेकिन जब आता था कहां तरब लोटके तो बड़े सजी धजे आता था एक बड़ा लंबा फॉन लेगा चाइना का और बड़े लाल आप देखेंगे लाल रैड कलर के कप्रे पहनता था और जूता भी रैड कलर की मालूस चल जाता था कि हाँ ये कमा की आया है दिखाने के लिए वो ऐसा सब करता है तो आप लोग मतलब मुझे ही लगता है कि हमें मतलब सांती से कहते हैं पिसांत महासागर जो जितना सांत होता है बड़ा होता है उतना ही सांत होता है लेकिन ये अलग बात है कि दिखावा बन चुका है यह आज की समाज का हर्द आप देखिए लॉर्ड मांट बेटन वायसराय की रूम में भारत आए यथा संभा भारत को सयुत्तर रखने की विसेश्थ हिदायत के साथ ठेक है भारतीय सुतंदा का अधर बनी मांट बेटन यूजना मांट बेटन यूजना अधर बनी देश के विभाजन की बारती सुदंदा अधिनियम दा इंडियन इंडिपेडनेंट्स एक्ट बेटेश संसद्वारा पारिक किया गया था जुलाई उन्नीस वस्नेटारिस में भारत के विभाजन से संबंदित मांट बेटन यूजना की सरकारी तौर पर घूठना हुई थी 3 जून 1947 को इसे आप लोग तीन जून के नाम से गहन जानते हैं कथन एक कारण आर अंग्रेज अन्वे भारत को 1947 में सुतंदा बदान की अंग्रेज दूतिय विसेवद में निर्बल पूछ चुके थे ए आर दोनों सही हैं आर एकी सही व्याक्या नहीं कर दा है कथन सुतंद भारत में वेटेन की प्रवुद्टा बनी रही गलत है सुतंद भारत के विबनत जनरल की निवति बेटेन की प्रवुद्टा संपन सासक ने की थी आर सही है यह गलत है भारतीय स्वाधीन था विदेयक को राज्किय स्विकेती प्राप्त हुई दिन 18 जुलाई 1947 को भारत के विभाजन का वालकन प्लान उपश था लॉड माउंड बेटन के मस्तिश का 1947 में भारतीय राज्किय कॉंग्रेस देश के विभाजन के लिए मुखरूप से इसलिए सहमत हुई क्योंकि वे बड़े पर्माने का संभावित संपतायक दंगों से को बचाना चाहते थे इसलिए आप देखिए महत्मा गंदी भी क्योंकि आपने देख रहे हैं हल्त तरफ महार कार्ट चल रही थी तो मात्मान गंदी ने एक ही सोचा कि यह सही है कि गम से गम रोपने का एक ही तरीका है कि पाकिस्तान को अलग कर दिया जाए कर्थन एक कारणा बारती राख्टी ने भारती राख्टी कॉंग्रेस ने मांट बेटन यह उन्ना को स्विकार किया बिल्गु सही है वह दूई बारत और पाकिस्तान के बीच सिमाओं को नेधारित करने के लिए भारत की विभाजन याद रखी अभी आप लोग रेड़ किलिफ रेखा भी सुनते रहते हैं भारत पाकिस्तान की वीच भारत के विभाजन की संदर में 1947 में नेवक थे सिमायों की अध्यक्षता की थी अधिवेशन में भारत की विभाजन का पिस्ताओं सुईकित हुआ इस अधिवेशन के अध्यक्षते आचार जेवी किपलानी आचार जेवी किपलानी नई दिल्ली में 1947 में आविजित अकिलवार्टीय कॉंगरेस संती की बैठक में गोविंद पललब पंथ, सर्दार बलब लिकुषे भाहि पटेल, जेवी किपलानी तथा हबुल कलाम आजाद में से विभाजन के पिस्ताओं समर्थन किया था ह है 1947 में कॉंग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन का पिस्ताओं की पारित होने को राष्टवाद का समकदायरबाद के पक्च में समर्पन की रूम में लिया था डॉक्टर किचलू ने डॉक्टर किचलू ने ठीक है आप समझेए 1947 की भारती राष्टी कॉंग्रेस की दिल्ली अधिवेशन की अधिश्टा की थी जैवी के प्लानी अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी की 14 जून 1947 को संपन हुई बैटक में भारत विभा की समिधान सवाथ 14-15 अगस 1947 की मंदरात्तिरी केंद्री असेम्बली में एकबाल का गीत हिंदोस्तान हमारा जंगर्मन गाया है एमे सुब्रा लचमीन है ठीक है पहले अउसर पर भारत की पिदानमंत्री की निक्तिव की थी गवर्नर जनरले गवर्नर जनरले सुतंत भारत क अंतिम्न गवर्नर जनरल कौन था तो यह थे स्री राजगोपालाचारी अगर आपसे पूचिए सुतंत भारत का भारती गवर्नर जनरल कौन था तो याद रखे स्री सी राजगोपालाचारी साब थे सुतंत भारत के पहले भारती गवर्नर जनरल यह राजगोपालाचारी भारत की पितम इवां अंतिम भारतिये गवर्णर जनल थी सी राय गूपालाचारी भारत का अंतिम वाइस राय था लौड मांट बेटन सुतंद भारत के पितम विदी मंत्री थी वियार अंबेडगन आपको समझ में आए देखिए जब हमारा भारत आजयाद हुआ तो उस समय विदेशों द्वारा कई देशों ने कहा कि भारत दो से तीन साल में कई भागों में बढ़ जाएगा कई टूपे हो जाएगी भारत की तो आपने देखा है कि क्योंकि कई धर्म थे हमारे देश में कई भासा बोलने वाले थी और आलाग विचारदारा थी बियार अंबेडकर की आप समझे कि पंडित जबालाल नेहरू से विचारदारा नहीं मिलती थी कई विचार कई ऐसे मुद्दे थे जर्म पर इन दोनों में मद्वेद रहता था फर भी आप देखिए कि पंडित जबालाल नेहरू की केविनिट में बियार अंबेडकर साब को कानून मंत्री बनाए गया क्योंकि आप देखेंगे कि कानून के चित में बियार अंबेडकर महारत हासिल किये ते और आज जो सम्मेधान आप देखे हैं उनीकी देन है इक तर एसे समझ रहें हैं आप लूगे और आज की निताओं को आप देखिए, पड़े लिके जो हैं, वो नोकरी कर रहे हैं, या कहीं तसला डाल रहे हैं, या कुछ पकोड़ा तल रहे हैं, आप समझ सकते हैं, जो अनपड़ हैं, जो पाच भी फैल हैं, दस भी फैल हैं, वो जाके कानून बना रहे हैं, वो किस तरह कानून बनाएंगे आपको समझ सकते हैं, ठीक है, और सिक्षा पर कभी बात नहीं होगी, स्वास्त पर कभी बात नहीं होगी, रोजगार पर कभी बात नहीं होगी, तो देश कहां जाएगा यह आप समझ सकते हैं, देकि किसी देश को अगर powerful country बनाना है, तो सिक्षा स्वास्त तो आपको देना ही हुआ ठीक है यह मैन आधार है लेकिन हमारे आप समझे कि अगर यह दो और नो दे दिये जंता को तो जंता उसे चुनेगी जो मतलब काम करेगा काम के नाम पर गोट देगी और नेता कभी नहीं चाहेंगे ऐसा यह अलग बात है छोड़ी आप क्या कर सकते ह भारत का दुर भाग कहिए इसलिगे तो कहता हूं कि आज की निताओं से उस समय की निताओं की तुल्ना मत कि किया गरिएगा बिल्कुल बिल्कुल प्यारम से भारत के राट्पती पत पर आसीन वैक्तियों का सही क्रम है तो राजिन पे साथ ऐ सराधा किश्णन जाकिरुसे कसा हैं वीवी गृष देखिब आपके जितने ब्लवश से पतना बढ़ा हो ऑगरा हुए है कि मुझे निलगता दूसरी की मदद कर दीजे, मेरी तरफ से जितनी आपकी हो सकती थी मदद की लिए ठीक है, और जे आपका, ये रेवीजन के पॉइंट भी उसे आप लोग रख लीजे, खता में, NCAIT पूरी कबर हो चुकी है, एम लक्षमी कांद भी देखता हूँ, वो भी कवर करवा दूँगा, लौड माम्ड वेटन की अधिक्षता में बनी विभाजन परिशद में, भारती राख्टी कॉंग्रिस का पिति निदित किया था, जवाहलाल नहरू और सरदार पटल में, भारत की विभाजन की समय भारती राख्टी कॉंग्रिस के अधिक्ष थे, जेवी किपलानी, पांच अगस्त 1947 को राजिन पिसाद जवाहलाल नहरू जेवी किपलानी, और सरदार पटल में से भारती राख्टी कॉंग्रिस के अधिक गांदी समिजान कुछ 20 जनवरी के दिन लागु करने का नेड़े इसलिए लिया गया था क्योंकि कॉंग्रेस ने इस्तिथी को 1930 में सुतंदादीस दिवस की रूम में मनाया था ठीक है बातिर राष्टबाद बेटिस राज का सिसू था यह कतन किसका था आर कोपलेंड का बेटेस सासन की सबसे अधिक महत्पूर उपलती भारत का एकी कंड था कि हम पड़िक करने का है ठीक है तो देखे अब हो गया हम लोग आजात है 1947 तड़ हम लोग आजात मिलाते हैं अब चलते हैं भारत का समिधानिक विकास देख लेते हैं एक तरह से आप याद रखिए यह आपका समिधान का भी टॉपिक है और आपका इतिहास का भी टॉपिक है ठीक है तो कहीं भी आप लोग पढ़ लें लेकिन इसलिए तो कहता हम एक दूसरे से जोड़े हुए हैं सभी सब्जेक्ट आपके और एक दूसरे से जोड़कर हमें सब पढ़ा करिएगा ठीक है अब बाब को आजादी दे दी गई है आप आजादी महसूस करते हैं या आजाद जीते हैं यह आप बने दोरे भारत का समिन्हारिक विकास रेगूलेटिंग एक्ट पारित किया गया उन 1773 में याद रखी इनसे कुश्चेंस आपके हमेशा देखने पूलती है 1773 में पिथम बाहर गवर्नर्ट जनरल ऑफ बंगाल के पद हे दू प्रावीदित किया गया था रेगूलेटिंग अधिनियम 1773 में रेगूलेटिंग एक्ट के पिरावधानों के इंतरगत बिहार के लिए एक विरांती है सभागी स्थापना हुई थी 1774 में बाहरत में सरवितम सरवुच नियालय की स्थापना हुई रेगूलेटिंग अधिनियम 1973 में इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा इस्थापित उच् अपनी संती के नेड़े को अस्वीकार करने का अधिकार मिला था 1786 में अधिनियम जिसके तहत लौर्ड कॉन्वालेश को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्य करने का अधिकार मिला था 1786 करेक्ट 1793 में एक बिनियम द्वारा जिलाग लेक्टर को उसकी नयायक सक्तियों से बंचित कर गया और केल संग्रायक अभीकर्था बना दिया गया ऐसे बिनियमे का कारण था लाओड करनवाले स्थ जिला फेलेक्टर में सक्यास है अतनी विश्चतर सक्ति से सदयक होलता था कि महसूस करता था कि एक व्यक्ति में इतनी परमसक्ति का होना आवांचनी है भारत में भाटी ब्यापार में इस्ट इंडिया कंपटी का एक कादिकार समाथ किया गया 1813 में याद रखी एक बात को 1813 की अदिनियम में आप देखेंगे चाय और चीन को छोड़ कर इन दो प्यापार पर एक आदिकार उनका बना रहा और बाकी पर एक आदिकार समाथ हो गया था इसे आप देखेंगे 1833 में चाय और चीन पर भी पूरी तरह से खत्म कर देते हैं एक आदिकार यह कई बार बन चुका है पूर्चा चार्टर दिनियम 1833 भारत के लिए मत्पूर समझने जाने का एक कारण है इसके द्वारा भारतियों की सिक्षा के लिए बित्तिये पराधन भी किया गया चार्टर 1833 में इंट इंडिया कंपनी की व्यापारिक गतिविदियों का समापन काउंसिल में परम सक्ताधारी की कि पदनाम को भारत के गवर्नर जनल के पदनाम में बदलना काउंसिल में तथा गवर्नर जनल को विधी करता को भी कि सभी सक्तियां पिदान करना और गवर्नर जनल की काउंसिल में विधी सदस्त के रूम में एक भारती की निप्ति में एक साथ कराने की संस्तेश की गई थी मॉंटिकू चैंप्स पोर्ड रिपोर्ट द्वारा नागरेक सिवाओं के लिए पितियोगी परिक्षा पिणाली को सिद्धानता सुष्टार किया गया 1853 में पहले बार भारत में क्रिया सील विदान परिश्ट कर से जनुगा था चा परिक्षा युजित करने एतु सहमत हुई थी 1922 में सूची एक सूची दो नेंतर परिशत की स्थापना पिट का भारती अधिनियम इंडिया पिट से भी कहते हैं पिट का भारती अधिनियम 1784 सर्वच नेले की स्थापना नयामत अधिनियम 1773 इसाई मिसेनरियों को भारत मे प्रवर्ण जनरल परिशत में कानुनी सदस्की न्युक्ती चार्टर अधिनियम 1833 में सूची एक सूची दो भारत में उपनेविसी निविसी है और सरकार की अधिनियम प्रावधान चार्टर एक्ट 1833 भारत में कंपनी का व्याफार एकादी काय समात कर दिया गया चाय और चीन को छोड़ कर ठीक है रेगुलीटेंग एक्ट 1733 कमपनी की निदेशक को कमपनी की प्रबंदन से समंदी सभी सब्स पत्ताचार और दस्तावीज जों दस्तावीज बेटिस सरकार को पिस्तूद करने को कहा गया एक्ट ओप 1858 का शान का अधिकार इस्ट इंडिया कमपनी से बेटेसित ग्राउन को हस्तानित कर दिया गया पिसिसधिक इंडिया एक्ट 1784 भारत में इस्ध इंडिया कमपनी के कार्यों को पूरी तरह से ब्हेंजदी करने के लिए बेटेंड में एक बौर्ड ओफ कंट्रोल की स्थाफना की गई थी इसके द्वार ठीक है बोर्ड आप कंट्रोल की स्थाफना जिस अधिनियम के अंदर गत्त की गई थी वह था पीट से इंडिया एक अधिनियम 1784 बेटिस इस्ट इंडिया कंपणी ने चाय कि व्यापारी के अधिकार को खो दिया था 1833 में चीन के साथ भी भारत का सासन इस्थ इंडिया कंपणी से क्राउन के कोई स्थाना दित किया गया था 1858 की भारत सरकार अधिनियम के अंतरगत सही कतने गवर्नर ऑप ए इंडिया एक अथा 1889 के अंतरगत बेटिस संसद ने इस्थ इंडिया कंपणी को फूरता समात कर भारत में सीधा साथन करने का उत्तरदाय गयंड किया विल वो सही है भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादिश्ट जारी करने की सकती पिनान की गई इंडियन काउंसल एक 1861 की द्वारा अधिनियम जिसमें सामोई कार चालम की इस्थान पर विभाग या विभागी ये पद्दिती द्वारा वायसराय की कारी परिशद पर उसके प्राधीकार को औ पर वहस करने की सकती का प्राधी तो आप देखेंगे भारती परिशद अधिनियम 1892 की द्वारा ये सकती मिली थी अंग्रिये जोने भारत में सरवकितम परोक्ष निर्वाचन पिडाली की शुरुआत की 1892 में कब 1892 में भारत में मेडिया को नेतित करने के लिए एक्ट लि 1908 ठीक है बॉंबे मदरास कलकता में उचने आले मी स्थापना हुई थी 1861 में याद रखिस सबसे पुराने आपके उचने आले यही है बॉंबे मदरास कलकता 1861 में भारत में बेटेंट की सभी सम्मिधानिक प्रियोगों में से सबसे कम समय तक चला 1909 का इनियन कांसिल एक् से मौने की बूचिंपूर्भ की रपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का अधार बनीनीय प्रांतों में 20 सारें प्राइली अधिनियम के इंद्रकत लागत की गई थी 1919 की मौन की चнойम सक पूर्ट विस्ताओं सम्मंधित हय्त था संभिधानिक सुधार नहीं 12 सरकार अधिनियम ने इस पर प्रोक से परिवासित किया था केंदरिय एवं प्रांतिय सरकारों की अधिकार्था को दोई सासन प्राली लागुद बरने वाला एक्ट था आया था 1910 में कव 1929 में यह अधिनियम मारले मिन्टो सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है इस अधिनियम में केंदरिय एवं प्रांतिय विस्यों को अलग अलग कर दिया गया था भारव सरकार अधिनियम 1921 में लागू हुआ था और मॉन्टियू भारत के लिए राज सच्छी वह लॉट चैम्सपोर्ड भारत के वास्टाय थी भारत सरकार अधिनियम 1929 के बारे में असत्य कथन है यह अधिनियम मारले मिन्टो सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है याद रखिए इसे चैम्सपोर्ड पिस्ताव या चैम्सपोर्ड मॉन्टिय के चैम्सपोर्ड सुधार के नाम से जाते हैं लेकिन याद रखिए मारले मिन्टो सुधार की बाप करें तो 1909 का जो अधिनियम था उसे जानते हैं आप लोग मारले मिन्टो सुधार ठीक है 1909 क कथन कारण 12 सरकार दिन्याम 1929 के पवर्तन के साथ पिसासन कडाचा उसकी विश्यस्ता है एकात्मक और केंद्रिय रही बिल्कुस सही है सत्ता का एक बड़ा भाग प्रांतों को पित्यायुजित किया गया था एक बात और याद रखें देखें ट्वाले दिन खतम हो गये जिसमें आपको एक किताब में स्यलेवर भी तरह सामने हैं आपको हर तरह से सोचना होगा इक उपने दिमाग को थुड़ा खोला खोलना होगा वो रठन produto कि कि चाथम हो गए अब रहत ही हैं है कि कहा ट्रवा कुश्यंड के सब्सक्राइब 1935 के 12 सरकार अधिनियम की विशेषता थी गवर्नरी प्रांतों में दोई सासन की समापती गवर्नों को विधाई करियाओं में निसेदारीकार बीटो की सकती और स्वैंदारां विदी बनाना ठीक है एक तरह से आपकी 1935 में 12 सरकार अधिनियम की विशेषता है भारत सरकार अधिनियम 1935 ने समाथ की प्रांथिये दोईद सासन विवस्था को समाथ किया था Government of India Act 1935 में प्रांथिये स्वसासन का उपन्द था एक संहिये न्याले फडरल कोट की स्थाफना का उपन्द था केंद में एकिल भारतिये संग का उपन्द था 1935 का Government of India Act माथकूर ये भारती समिधान का प्रमुक स्रोत है 1935 के भारत सरकार अधिनियम की केंद में इस साथी साथ राज्यों में दोईद सासन में राष्टी प्रांदों को सामिल करने के पीछे अंग्रेजों की ऐसी मनसाक थी राष्टिबादी नेताओं के संपदायबाद समराजबाद परोधी सिधान्तों को बैद करने के रिए राज्याओं का इस्तेमाल करना जुन है और पंडिन चटे आधिनियंक बारे में कहा गया था किया एक कर जिसमें ब्रेक तो है पर हिंजिन नहीं आहिए है भारते हम को टेमाइ सब्सक्राण 1935 को गुलामी का अधिगारपत कहा था पंडिल जवालाल नहरू ने भारत सरकार दिनिया 1935 में अंतरवेश्ट अनुदेश प्रपत्र इंस्ट्रिमेंट और स्टेक्शन को वर्ष 1950 में भारत के समिधान में समविष्ट किया गया था राधी की नीती ने देशक तत्यों के रू स्टाव ने कहा था ठीजा सूची एक सूची दो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 सुप्रिम कोट की स्थापना भारती परिशेट अधिनियम 1909 संबदायिक निरभाचन बंडल का प्यारम भारतीय सरकार अधिनियम 1922 सासन का प्यारम भारत सरकार अधिनियम 1935 प्यदेशों की कि ठीक है अब बात कर लीती है आध्रिम इतिहास से संबंदी एध अधुन हिया विद्य मतलब प्यायंट उक्सी से संदित है आधुनिक इतिहास यानि इयांट या अधुनिक भारत की इत्यास संबंदी मंदल के आदार था रूस था क्या था रूस था ये वर्स हो गया ये घटना होगे 1775 पिथम आंगल मराथा यूथ 1780 दुद्धी आंगल मैसूर यूथ 17824 पिथम आंगल बर्मा यूथ और 1838 ये पिथम आंगल अफगान यूथ सही सुम लेते हैं पुनहाग जजिया लगान थरूक सियर्ग मसूली पर्णम परदक्यार होड सती पिथा निशिद अलियम लॉड विलियम बैंटिक दास्ताकंद लॉड एलन बरू से सम्मदित है ये ने भी याद रुखी भारत के संदर में किसासन की में 30 सत्तात्मक दरिश्टी कोर्ट प्रया संबंधित माना जाता है थॉमस मूरो एक बात और बताओं आपको कि आधुनीक भारत से सबसे जाना कुष्चन साब की देखने को मिलते हैं तो इसे अच्छे से पढ़ लीजे आप दो बारत में 19 सिद 777-79 पितम आंगले मेशूरिय वবद्धिया 790-32 ती तीये मैशूरिय वবद्धिया था 1924-26 पितम तेम आंगल भर्मा योद्धिया था 1824-26 पितम आंगले मारा आंगल बर्माईय bizi था 3825-44 पितम आंघय सिक्षिय påot काला नुक्रम है डेमेटिक परफॉर्मेंस फिराता है वन्ना कुलर प्रेस एक्ट बंगाल टैनेसी एक्ट नॉर्थ बंगाले टैनेसी एक्ट के बाद नॉर्थ बेस्टर्न प्रोविशेंश से एंड अबाद आया ठीका बाली विवार एमजी रनाडे, ठगी पिताकंत, कर्नल इसलीमेंड, विदवात उनर विवार, ईसो चंद विद्यातागर, पिंड्यारियों का दमन, लॉर्ड हैस्टिंग्स कुंगर सिंग ने अंग्रेजों की बिषद्य बिहार में संगर्स का नितित किया, जबकि 1857 की वितम इतना, संगराम में खान बहादुर खान ने रोहेल खंड में नितित किया, मुसलिम लीगी ने 22 दिसंबर 1949 को, मुसलिम दिवस मनाये, मुक्ती दिवस मनाये, तात्या पिने नाना साहब की सायता है तु कानफुर में फोजों का नितित समाला था, जीनत महिल ने फैजाबाद में इसकी खमानी समाली थी, इस तभी बिलकुल सही है, The Marvel of the Century, Marvel of the Century, The Wonder of the World, Living Photographic Pictures in Lifeside Reproduction, Cinematography, Photography है के तोग्राफी है, If you, exhibition will be given at Watson Hotel tonight, उफिक्त विज्यापन टाइमस आप इंडिया में चापा गया था, 7 जुलाई 1896 में, 7 जुलाई 1896 में, पड़ लीजे ये थोड़ा, ठीक है, बैटे सरकार भारत की विज्या विभाजन के लिए उत्तरदाई नहीं है, कतन का सरे किसका दिया जाता है, यह कतन लॉड एटली कुछ, राजमितिक स्वतनता राष्ट का जीवन स्वास है, कहा है अर्विन भोसन, अब देखिए इसमें मतलब आपको कहीं कॉमा भी नहीं द दिजी आप लोग, लिव लेंग्स फोर ओर्ड, लेक सिंखला 1893 से 94 में सरवहरा वर्ग की साथ संपर्व से भारत बाहर होने के लिए कौंग्रेस की आलोजना की गई थी, इन लेकों के लेकर थे अरविन दबोस, दो निवताओं ने भारत में द्वारा कर सावाजी उध्या निर्माता डॉक्टर वीमराव मेटकर की मित्ती हुई थी, 6 दिसंबर 1956 को, 2016 में डॉक्टर वीमराव मेटकर की पुंड़ती थी, एक साथ भी, एक छोड़ी एक तो देखिए, करेंट से आप लोग जुड़े रहिए, तब अगर कुछ होता है उनकी पुंड़ती थी पर तो रवेन नाट टैगोर को महान पर ही कहा जाता है, मातमा गांधी ने कहाता है, रवेन टैगोर की विसाय में सत्य है, उन्होंने पराचीन भालत और उसकी संस्किती का गौरफ गान किया, उन्होंने सिवाजी और गुरू गोविंद सींग को राष्ट निर्माता की रूमें द पहुच की अंतरकत है, हमें इसे कस कर पकड़ना चाहिए, मातमा गांधी ने कहा था, भारत की मुक्ती मातमा गांधी की नेतित में नहीं होगी, यह लिखा था सुवाश्चंद बौस में, किसने? सुवाश्चंद बौस में, पितेक बस तू पितीक्षा कर रही है, परंतु सुवाश्चंद बौस में, राजा जनता के लिए बने और जनता राजा के लिए नहीं बने, राष्टी आंधोलन के दोरान ये वक तब दिया था, दादा भाई नोरो जीन, भारत में वहाए स्क्वाउट, वाल्चर और सिविल गाइड आंधोलन का जन्द दाता था, बेड गढ़ित किया, भागत संग, भागत सिंग, हिंदोस्तान रेपबलीकन सोसलिष एसोसियेशन के संस्तापुवों में से एक दिल, एक दिल, मैं एक समाजबादी और गड़तंत बादी हूँ, मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है, ये अब अक्तब क किसने से संबंधित है, जवाहलाल नहरू ने कहा था है, किसने, जवाहलाल नहरू ने, भारत में सामभाद का ओचितम पुजारी कहा गया है, जवाहलाल नहरू को, किसे, नहरू जी को, जवाहलाल नहरू जी को, जवाहलाल नहरू का जीवन का जीवनिकार था, फ्रैंक मोरे राजनितिक विरोत पिदर्सन के वाइकोर्ट घेराओ और बंद तथा हड़ताल चार रूपों में से उस ब्यक्ति के नाम पर आधारे थे जिसने तरपिथम इसका उपयोगी राजनितिक अतियार की रूम में किया था यह वाइकोर्ट सही कतन है आरसमाज की स्थापना 1875 में हुई आल हिलाल को मौलाना अबुल कलाम आजाद ने पिकासित किया था कलकत्ता के पसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज पूर्व हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मौन राय ने की थी यह सभी कतन बिल्कुल आपके सही है चंपारन आंदोलन असयोग आंदोलन भारत चुडव आंदोलन और दांडी मार्च घटनाओं में से कालकरम के अमसार तीसरे स्थान पर आती है दांडी मार्च क्या दांडी मार्च ठीक है भारती राजनीती में 1947 के बाद महला ने सरवादी के उगदान दिया है और उना आसब अली ने हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उसके मंति मंदल को लीक के निताओं के हिंसक और आसब आकमडों के आंगे आरक्षित छोड़ देंगे ये बर्स 1946 म में पहले बार पूर सुतंता की मांग को उठाया था मौला ना हसरत मुहानी ने मौला ना हसरत मुहानी ने भारत विभाजन के लिए मौहमद अली जिन्ना को सरवादी कुत्तरदाई ठहराया था किसने लौड मांट बेटन ने लौड मांट बेटन ने याद रखिए जो मौ अम्मद अली जिन्ना में भी देख सकते हैं 31 देसंबर 1928 को दिली में हुई सरपतली ये मुसलिम सम्मिलन की अध्यक्ष्टा की थी आगा खाने अगस्त 1923 को बनारस हिंदू विस्वध्याले की अधिवेशन की हिंदू महासाबा की अधिवेशन की अध्यक्ष्टा किसने की थी पंडित मदन मुहन मालवी ने भारत की कमिनिस्ट पाटी और राक्टी है स्वयम सेबक संगी की स्थापना करमसा सबसे करीवी वर्ड से 1925-1925 फ्रेंटियर गांदी का असली नाम क्या था अंग्रेजियों की विरोध खान अब्दूल-गप्फ़यर खान को आचमर कि अंग्रेजियों की विरोध थी खान अफड़-गप्फ़फर खान द्वारे भार पेर्म किया गया अंदोलन का नाम क्या था लाल बाफ यानि नाम की सेंपर ने कमर किया तिप्पुरा की देशी रियासत सुतंता अंदुर्न में 20 सदी के प्यारम में सामिल हुई थी क्योंकि बंगदाल की करांतिकरी तिप्पुरा में आसर ली हुए थे राजिन पिरसाद रहने वाले थी बिहार के ठीक है महान कभी रवेंद नाट टेगोर एक महान चितकार की रूम में हो रहे जब उनकी आयू थी लगबख 17 वर्स समझ रहे हैं बचपन जगत नारायन लाल को जेल में भेजा गया था हजारी बागल जेल कस्तूरबाई वा महाद देशाई की समाधियां इस्ते थे आगाखा पैलिस और पूना में कॉंग्रेस के अधिकारी कितिहास के रचेता थे पट्टा भी सीता रमिया भारत में उपनेवेस काल में हिटली आयो का उद्धिस था इस रिमेकों की मोजोता परिस्तितियों पर पीतिवेदन पर सिफारिस लिखी थी आप देखें कि कई अंग्रेज अधिकारी एसे थे जो भारत के पक्ष में भी रहा करते थे बंगाल दुर्वीक का बर्स जिसमें लाखों लोग देबंगित हुए थी 1943 की बात थे विस सांती और आपसी सहयोग इस्तावित करने के लिए निरो जी ने सिधान पिस सबसे पहली भारत में आये थे पूर्दगाली और सबसे बाद में यही लोग गए बारत में 15 अकस 1947 के परश्चाद भी उपने विस्ति सक्ति की प्रोद्र स्वाधीनता संगर्श जारी रखना पड़ा पूर्ति जीच यानि की पूर्दगालियों के खिलाब बे समाजबाद से प्रभावित थे बे बेटे सुधारबाद से प्रभावित थे बे महत्मा गांदी से प्रभावित थे बे जर्मन राष्टबाद से प्रभावित थे बे जर्मन राष्टबाद से प्रभावित थे बे जर्मन राष्टबाद से प्रभावित नहीं थे ठीक ठीक है भारती नौसेना का विद्रोब 1946 तब हुआ जब मुंबई मुंबई और कराची से रायल इंडियन नेभी के भारती नौसेनिक सरकार की विरूट खड़े हुए ठीक है यहां सरकार का कहने का मतलब है कि अंग्रेजी सरकार सही कताने इसुर्चंद विद्यासागर ने महिलाओ की सिक्षा को प्रोफसाय करने कि फिर्मों कुद देशों से कलकत्ता में बेथुन स्कूल इस्ताफित किया वाकिम चंद चट्टो पध्याय कलकत्ता रद्विस विद्याले की पितम इसना तक थे यह भी बिलकुश सही है वैटिस हाउस ओप कॉमन्स का चुनाओ जिस पितम भार्तिये ने लड़ा था बोध कौन थे डवलू सी बनर जी वैटिस संसत के सदस के रूम में चुने जाने बाले पितम भार्तिये थे दादभाई नोरुजी सहाब बारत में आपत्यक्ष निरवाचन की पिता आरम की गई थी 1892 में देवबंद के उस बिद्द्वान का नाम जिनोंने सुतंदा अंदूर ने भ्यमात्वुन भूम क्याने बाई थी यह थी अभूल कलाम आजाद अभूल कलाम आजाद डॉक्टर वी आरमबेटकर की सम्मद्ध में सही है उन्होंने सिद्धार्थ कॉलिज की स्थापना की 1922 में उन्होंने अपनी पतिका मोल नायक सुरू की 1922 में उन्होंने डेप्रेश्ट किलास इंस्टिट्यूट इस्टिट्यूट की स्थापना की थी ठीक है यह सभी कतन बिल्कुल सही है याद रखें सिविल सर्विस में आपको कुश्चन से इस तरह के देखने को मिल जाएंगे अब बोल देगा कि डॉक्टर वी आरमबेटकर के बारे में सही कतन चुमना है और नीचे 4 उप्सन देगा चार और आप से पूचे इनमें से कोंट कोई है तर नीचे आप डेखें के बाद आपको आपको आवी सी सीडी सिस तरह के सो उप्सन देगा और आप वाध अगर आप सब्खल होना चाहते है न रखेंगेल ने आप स California और questions paper आप लो अपने पास कम से का 5 साल की questions paper जो भी उस परीक्षा की जिस भी परीक्षा में आप बैठना चाह रहे हैं देख लेना अच्छी तरह से पढ़ लेना आप लो टेकर वैसे MPPS ते अगर आप UPPCS या IS की तैयारी करते हैं तो उनके लिए हम लोगोंने कबर करवा दिय आप लोगों के playlist सूची में डले हुए इसलिए आपको बहुत फायदा मिलेगा यकीन करिए गटनाओ का सही कालान किरम है जलियवाला बागत्याखान पर कॉंग्रेस संती द्वारा सर्फ संबिती रेपोर्ट की पिस्तिती तुर्की को अर्वे सांती सर्तों की प्रोष्णा बाल गंगादर तिलक का निर्धन कलकत्ता का भारती राष्टी कॉंग्रेस का विसे तजीविशन ये सभी बिलकुँ सही है ठीक है बिलकुँ सही है स्वाधिन था भारत की पिथम उद्धोगी कनीथी जिससे वर्स गोषित की गई थी उनीस औरतालीस में केरल में पिथम सामवादी राज सरकार के गठन की आगे था उनीस संतावन में । मातमा गांदी ने कहा था कि गांती राखती है। । याद रखेे गांदी बादी समाज बादी यह वादी जो सब्थ लगा रहता है न यह उस बिचारवाँको पर्टिकुलर बिचारवाँको यहिंगित करते हैं। き так गांदी की विचारधारों को एंगित करते हैं, ठीक है? इसी कारण गांदी की विरोथ की कारण, सही काल करम है, असायो गांदोलन, साइमन कमीशन, नहरू रिपोर्ट, भारत छोड़ो गांदोलन, यह बिल्कुल सही करम में लगी गो है, इस तरह की करम आपकी PCS और Civil Service में करेलियम से में पूछे जाते हैं, सही काल करम है, साइमन कमी करना और अंत्रिक, अंत्रिम सरकाल का गठन, यह सभी एक तरह से घठना है, सही करम में लगी हुई, सूरत विभाजन, साइमन कमीशन, सभी नहरू अयविया अंदोलन, खुदाई कितमतगार, यह भी विल्कुल सही करम में है, आजाद मुसलिम कॉन्फेंस, अल्लाव बक्स खाकसार पार्टी, अल्लामा मसरीकी, खुदाई कितमतगार, अब्दोल गफार खान, किर्सक प्रजा पार्टी, फजलूल खान, ठीक है, बारदोली सत्या गया, सरदार बल्लब भाई पते, चंपारन सत्या गया, गांदी जी, कुका अंदोलन, राम सींग, लाल कुट्ती, गफार खान संबंदी थे, ठीक है, अबद किसान सबाद, जवालल नहिरू, उनाइटिड इंडियन, इंडियन पेटियार्टिक सोसाइड, पेटियार्टिक एसोसीचन, सरसेद एहमद खान, ओल इंडिया किसान सबाद, आचार नरंद्देव, रैडिकल देमोक्रेटिव पा आउतिलाल नहिरू, नहिरू रिपोर्ट, एमकेव गांधी, चंबारान अंदुलन, स्थी बॉस, हर्वर्ड लॉक, एमेज जिन्ना, पाकिस्तान के संस्थापट, बिनोबा भावि, ब्यक्तिक सत्यागे, बीजी तिलक, हमरूल अंदुलन, अरुना आसापली, भारत छुड अंदुलन, सरोजनी नाइडू, धरसनास, रेड, टिक, हैंसे समझ लिए, यह आंदुलन होगे, बेक्ति जो जाने जाते हैं इनके लिए, हमरूल अंदुलन, एनिवेसंट, बार्दोली सत्यागे, बललभाई पटे, अर्सायू अंदुलन, एमके गांधी, यानिकी मांदमा खान, अब्दुल गफार खान, लानपुर्थी अभियान, बललभाई पटे, बार्दोली सत्यागे, ठीक है, सही किरम है, राष्टी अंदुलन की घटनाओं का सही किरम है, चंपारण सत्यागे, असायू अंदुलन, दान्टी मार्च, और भारत छोडों, आंदुलन, रॉल साइमन कमिशन, गांधी इर्विन समझ होता, ठीक है, सही कितन है, अंत्रियम सरकार 1946 में, रेल मंतरा लाय के कार आसब अली देखते थे, प्राचीन इसमारत अरच्छन कानून, जब लॉर्ड करजन, गवर्णर जनरल थे, तब पारित हुआ था, बिल्कुल सही है, रॉल एक अहलेया भाई, पोलकर राज, महरानी लच्मी भाई, जास्ती, बेकम रजिया सुल्तान, एद दिल्ली, ठेक है, आंगे बात करते हैं पू, ए सही घटनाओ का किरम बिल्कुल सही है, बंग बंग लखनओ, समझ होता, रॉलेक टेक, दोईत सासन, फेवर्टन, बंग बंग उ सही करम है, रॉलेक्ट सत्यागय, जलिया बाला बाग अत्याकान, भारती राज्टी कॉंग्रिस का अमरिस्तर अधियाग का नेधन, ठेक है, बारती राज्टी अंधोलन से जुड़ी घटनाओ का सही काल अनिकरम है, महतमागंदी की दांडी यात्रा, गांधी इरिविन घटनाओ का सही काल अनिकरम है, हॉम्रू लांदोलन, चंपारन सत्यागय, जलिया बाला बाग अत्याकन, भारती राज्टी कॉंग्रिस का अमरिस्तर अधिविसन, याद रखिए इस अभी कुश्चन से या तो सिविल सर्वेस में पूचे जाएंगी अधिक तर बाद, या पूचे जाते हैं, सही काल करम है, चंपारन सत्यागय, जलिया बाला बाग अत्याकन, और चुरा चोरीी की घरनाम जलिया बाला बाग तरास्ती, सवराजिष्ट, दल का निर्मान, नौज़वान भारसबा का निर्मान, दान्डी मार्च जमना लाल बजाज वर्धा का सत्या गया आस्रम लाला लाजपत राय लाहोर का राष्टी एहम बिद्या राय जेवती बापुले सत्य सुद्ध समास से संबंदिश ठीक है साइमन कमीशन देश ब्यापी आंदोलन चोरी चोरा गतना आंदोलन का बावपस लेना और दांडी मार्श नमक का अवेर निर्माड़ ठीक है सही समलित है भाल भारस सी पिकासित पिथम समाचारपत द बंगाल गजट ऑल इंडिया हर जंसन की संस्तापक महत्मा गांदी गदर आंदोलन में सक्रिय है भाग लेने वाली हर दयाल और बाबा हर नाम सिंग तुंडी लाद पेश इंडिया अधिनियम पारित होने की समय बं अधिकास ता आधारित इंडियन कांसिल एक्ट उन्नीज मारले मेंटो सुधार पर भारस सरकार अधिनियम 1912 मौंटिकीव चैंप्सपोर्ड सुधार पर भारस सरकार अधिनियम 1913 साइमन कमिशन रिपोर्ट तथा सयुद परबर सम्ती की सिफारिशों पर ठीक है याद रख अगस्त गोष्णा मौंटिकीव अगस्त पिस्ताओ लॉड लिन लेत्पो अगस्त संकल माध्मागांधी प्यत्यक्ष कारवाई दिवस मौंध अली जिन्ना बारत का सासन अधिनियम 1935 क्रेप्स पिस्ताओ 1942 अगस्त पिस्ताओ 1944 बेवेल युजना 1945 ठीक है 1929 में जारी किये गए दीपावली घुठनापत्त का संबंध था डॉमिनियन इस्टेट्रस थी सूची एक सूची दो वटलर संती रिपोट बारती राज्यों और परमोच सक्ती के भी संबंध हाल डॉम संती रिपोट बेटिस भारत में सिक्षा की विविद्धि और प्रग मार्दमा गांधी की आत्मकथा मूर्रुप से गुजराती वासा में लिखी गईती स्रडलर आयुक सिक्षा से जुड़ा भारत में अंग्रेजी सिक्षा के प्रिसार में सायधा करने के लिए हिंदु कॉलेज कलकत्ता पिथम संस्था थी सुबध विभाजन कभगा 1907 में सं गटनाओं का सही अनुक्रम है कामगाटा मारू तिसंग रापदेगी मार्दमा गांधी का भारत आगमन और तिलक्की होम्रूल लेग गटना का सही अनुक्रम है अगस्त पिस्ताओं भारत छुड़ो आन्दोल आई एने मुकंदमा रोयल इन्नियन नेवल रेटिंग्स का विद्रोग सही क्रम है होम रूल आन्दोलन असयो आन्दोलन सविनयययोग्या आन्दोलन और भारत छुडो हां दोलन साइमेन कमीशन 1927 भारत छुड़ो आन्दोलन 1942 भारती राठ्की कॉंग्रेस का गटन 1850 मेंटो माली सुधार एं 1909 ठीक है सम्मंदल के सही कालम मुक्रम है साइमेन कमीशन गांधी इर्वें सम्झोता क्रिप्सिपिस्त मिसन देश का विवाजन ठीक है सही सम्मले थे प्रुद्दीन तियब जी भारती राठ्की कॉंग्री से सम्मंदी ते हैं घर्णाओं का सही कला नुक्रम है सौधीसी आंदोलन अम्रूल आंदोलन असयोग आंदोलन सभीने एवग्या आंदोलन इस विल्कु सही है नीचे से उपर दकिया आनी कि आप समझीए mathematics से आंगी बढ़ती जाएए 1970 में आप देखेंगे जलिया वाला बागत्य कान देखेंगे आप 1922 एवी आपको सही है भामरूल लीग ये आप देखेंगे लोकमानती लक्सी समंदी नेशनले लिश्ट पार्टी मदन मुहनबाल भी नेशनलल लिबरेशन फेडरेशन तेजबादु सप्रूब स्वराज पा प्यारम ए 1909 में कॉंग्रेस लीग सम्झेटा 1916 लखनव सम्झेटा भी कहते हैं संबदाय का बोर्ड 1932 मुक्ती दिवस 1949 बकसर का यूद 1764 साहिक संदी 1798 भारत में इस्ट इंडिया कंपनी का इक आधिकार समाप्त कब हुआ 1833 में बैटिश नागरेकों कंपनीयों के लिए 1813 में देखिए कुछ आधिकार तो आपके खतम हो चुके थे 1813 के अधिनियर में चाय और चीन को चून कर और चाय चीन के एक आधिकार को खतम कर दिया गया था 1833 के टेक्ट में ठीक है सही किरम है किपसे योजना बैवेल योजना केमिनेट मिसन योजना मांट बेटन योजना घटनाओ का सही किरम है क्रिप्स मिसन भारत चुडवा अंदोलन बैवेल ओफर और केमिनेट मिसन पिलान सही कालोन करम है अगस्त प्रिस्ताव क्रप्स मिशन की योजना, बेविल की योजना, मंती मंदल मिशन की योजना गातनाओं का सही करम है चंपरान अंदोलन, जलियावालबा, हत्याकान, मोपला विद्रो, चोरी-चोरा की गातना नहरू रुपोर्ट, सबियावग्या अंदोलन, गांदीरवन, पेक्ट, उना पेक्ट, ये सभी सही कालोन करम है सिरा राजबो पालाचारी योजना, बेविल योजना, केमिनेट मिशन, योजना, फिर माउंट बेटन योजना, ठीक है बेविल योजना पिस्तुत की गई कि 1945 में, बेविल योजना कब पिस्तुत की गई 1945 में मैक डोनल्ड, कम्यूनल अवर्ड, लिन लेतगू, अगस्त उपर, डलोहजी, डॉक्तिन ओप लेट्स, चैंप्सपूर, लाई, आर्गी कॉंग्रिस का संपूर स्वाधी इंता पिस्ताओ, 31 दिसंबर 1929, पूर स्वाराज दिवस, 26 जन्वरी 1936, दांडी मार्च, 12 मार्च 1930, दुधिय गूल में सब कॉन्पेंट, सेप्टमबर 1931, एनी बेसेंट, ग्रे सासनांदूलन, डॉक्तर राजिन पिसाब, चम्पाराण स CR फार्मूला, गांधी जिन्ना बाच्चीत, वेवेल इविन्ना, केमिनिट मिशन, ये सभी काल करम से यानि की करम से जोड़ी हुए हैं, ठीकिल, असायों आंदोलन, 1920, सविनय योग्यां आंदोलन, 1930, कॉंग्रेस मंती मंदलों का गठन, 1937, बारत छोड़ु आंदोलन, 1942, म गोपाल किसन गोकले, सर्वेंट ऑफ इंडिया सुसाइटी को प्यारम किया, गदर पार्टी, लाला हर्दयाल, फ्रैंटीर गांती, अब्दूल गफार खान, इंडिया नेसनल आरमी, सवास्थेंद बोस्क, भारत योपितंबराश्टिपती, डॉक्तर राजिन पिसा, गठ जटनाओं का सही काल करम है, सवनेयोग्यातोरण, भैक्तिक सत्यागे, क्रफ्स मिषन, भारत छोड़ो, आंदोलन, साईमन कमीशन, पुना पैक्त, क्रफ्स मिषन, उपकैपनीट मिषन, ठीक है, आंदोलन है, सत्यागे, तक्रिया चंपारण, राजयन के साथ, अधाल लिया करेगा और नीचे लिख दिया करेगा चंपारां सत्यागे तिलक की मित्तिवु दांडी यात्रा सिम्ला समझता है ये सभी सही करम में जुड़ी हुई है सही काल करम है सौधिसी आंदोरन जलियाबालाबाद नंतंकार दांडी मार्ज औ भारत छोड़ो आंदोरन सही काल करम है पुणाप्यक्ट भारत छोड़ो आंदोरन सिम्ला कॉंफरेंस केबिनिट मिसन सही काल करम है बंग बंग का नेड़ है कॉंगरिस के उद्देश के रूम में स्वराज को सुईकार करना सौधिसी आंदोरन की योग्चारिक घोष्णा और सूरत आर यानि की सू बंगत हो चुका है यहां भारत में इकरांती होने जा रही है हमें जल्दी से चले जाना चाहिए यह किसका था सर इश्टेपोर्ड किप्स का पिथम अड़ूबं विसपोर्ट अ किया गया हीरो सीमा पर फ्रांसी सी इकरांती परम हुई 1789 में याद रखिए एक सही कथन है दिवाल लाल नेरू मित्यू के समय भारत की पिधान मंत्री की चौती पदा होदी में थी बिल्कु सही है भारत की पिथम गैर कांगरेसी पिधान मंत्री 1977 में पदपर निब्ध कुई यह भी बिल्कु सही है गटनाओं का सही किरम है लखनवू समझोता गांधी समझोता पूना समझोता सविने एवग्यांदोरन की अंते ग्रूप से बापसी बार्दौली गुजरात चोरी-चोरा उतरपिदेश यार्वदा महराष्ट नौखाल नौखली पश्री मंगाल में ठीक है संबन देते हैं सही कतन है सक संबत पर आधार राष्टी पंचांग म बिल्कु सही है रविन्ना ठायो ठाकुल द्वारा मूल बंगला में रचित गान चंगर्मन के हिंदी संस्कंड को समिधान सबाने भारत के राष्ट गान की रूम में 24 जनबरी 1950 को अपनाया था ये सभी कतन आपके बिल्कुल सही है ठीक है गटनाओ का सही किरम है खोश्यव और बुल गानिन की भारत यातरा दलाई लामा का भाग कर भारत आना चाउ एल लाई का भारत में आग्मन और गवा मुक्ति ये सभी किरम से जुड़ी दिने भारत पाकिस्तान की भी सिमला समझोता हिस्ताक्षित हुए था 1972 में भारत में भारत में ऑपरेशन विजय चलाया पाकिस्तान की भी सिर्षक देवस मना जाता है 23 दिसंबर को रवेंदनाट टेगोर साहित अमर सेंड अरस्तार से संबंदी थे चंद सेकर खागुल पोतकी से वीनु मंकर एकेड़ गट से पितम भारतिय नोबल परुसकार विजय था रवेंदनाट टेगोर 1913 की बात है और सही कालकिरम है बिल्कुल 1939 का भारतिय राष्ठी कंग्रेस का लाहर अधी वेसन गांधी इर्वें समझे था राजगुरू को पांसी और भारतिय राष्ठी कंग्रेस का का रिवेसन अधी वेसन बल्ला भाई पुटल आपरेशन पोलू एकवाल 1930 का मुस्लिम लीक का इलावा लिस्ति थे कोलकाता में, ऑपरेशन कोलो जुड़ा था है हैदराबाद राजी में सेनिक कारवाई से, राजी का सजवाले भवन राइटर्स, बिल्डिंग की नाम से जाना जाता है पश्चिम बंगाल, भारत में सिक्षक दिवस मना जाता है 5 सेप्टमबर को, राष्टी पति क्रिया को समझा है, द्विंदात्मत बहुतिक बात, वेलिंटाइन डी या दिवस पिती वर्स मना जाता है 14 फरवरी को, यह तो आप लोगों के याद होगा, कुछ याद हो या ना हो, यह के लिए रियाद हो, आज कल का किलेंडर आधा रहे थे, ग्रिकोरियन किलेंडर पर, फालुन, गांग एक लोग प्रिया अंदोलन होता जा रहा है, यह चीन में, कहां चीन में, ठीक है, आँगे चलते हैं, मदर टेशा की समंद्ध में सही कतने, उनका जनम अलवानिया में हुआ था, वे 18 फर्स की उम्मे में ही नन बन गई थी, और एक संत बन गई थी, यानि क एक समय में वे कलगत्ता की सिक्षा भी रही है, बिल्को सही है, मदर टेशा की द्वारा इस्थापिर धरम संग कहलाता है, मिसनरी ऑफ चैरिटी, विदी सेवा दिवस, 9 नवंबर को, विस परेटन दिवस, 27 सेप्टमबर को, विस थेटर दिवस, 27 मार्च को, अंतराष्टी यह साक्षड़ता दिवस, 8 दिवस, ठीक है, यह आपके जितने भी दिवस मनाय जाते हैं, यह सब को कवर किया हुआ है, और आपके मत्पूंड दिवस के नाम से पिले लिष्ट सूची बनी हुई है, ठीक है, और इसकी थेम आप लोग तब देख लिया करिएगा, जब आप लोग करेंट अपियस वड़ते हैं, इस था यह आपड़े आपके बता दिवस, 11 जुलाई को विस्व जैंसन क्या दिवस, 12 अगस्त को अंतराश्टी युगा दिवस, और 29 अगस्त को राश्टी अखिल दिवस, और 8 सेप्टमबर को विस्व साफचर्था दिवस, आपको ब सही समले थे भी, फताय सिंग, राठोड, टाइगर मेंट, सुरेंद, सुरेश्ट देंदुलकर, अधसास्त, मडी कोल, थिलेम नर्माता, आरेस सर्मा, इतिहासका, यलो श्टॉन, सहिक राज अमेरिका, एफिल टावर, पेरिस, पेगोडा, म्यारमाद, पेरामिड, मिस्वे थे, इसमाद ले थे, बिसकी पित्थम मैला, पितान मंत्री कौन थी, यह आप देखेंगी, स्रीलंका, स्रीलंका की थी, कौन, स्री माव बंडार के, ठे, बंडार नाई के, वेटिस पितान मंत्री के सरकारी आवास का नाम है, 10, दाउनिंग इस्टीट, चीन से तिभबत पर चीन ने तिब्बत पर कब जा कब किया 1969 में भारत पाकिस्तान की योदि के परश्चात बंगलादीश एक सुतंत राष्ट के रूम में इस्थाबित हुआ था देसंबर 1971 में इंद्रा गांधी के समय सोविय संग रूस बना 1991 में याद रखिए पहले सोविय संग के हाल जाता थ रूस को अब देखते हैं सीते उद्ध खतम होने के बाद 1990 में रूस बन गया जर्मनी काई की करन होगा 3 अप्टूबर 1990 में स्युक्त राज अमेरिका का 1941 में दूसरे विसे उद्ध में सामिल होने का मुक्त कारण किया था फरल हावर पर आत्मन स्युक्त राज अमेरिका के पिथम राश्ट पती थी जॉर्ज बॉसिंग्टन विल क्लेंटन रिचर्ड निक्सन और जॉर्ज डवलू बुस सीनियर में स्युक्त राज अमेरिका के वह राश्ट पती जिसने राश्ट पत सित्यापत दिया था तो यह थी रिचर्ड निक्सन ठीक है आंगे देखते हैं विसब टूटू से संबंदित है दच्छिडपी का चीन पैवास्त की कागज की निमान का स्रें दिया जाता है साही लून को स जागरन संस्किति के इटली में प्यारम होने का कारण था विचारों को व्यक्त करने की सतन था आप आर्थे वें एक उपन नियाज सिंध्ल एक उस्तक और उनके लेकर अबुल कलाम आजाद इंडिया विंस फीडम एनिवेसेंड निव इंडिया बालगंगा दर्तलग केसरी और महत्मा गांदी हिंद स्वराज इनसे पूछे जाते हैं कुर्श्चन्स तो याद रखिए बापु माई मदर सी सक संस्करंड के लेका कौन है मनु बहिन गीता रहस नामक गरंद किसने लिखा था बालगंगा दर्तलगद्वान अरविंद गुहुस ने लिखा था दा लाइव डिवाईन उननीसवी सदाप्धी का पितम इतियासकार जिसने राजिस्थान की सामंत बादी बवस्ता के बारे में लिखा था वाथिक कार्णल जेंस अन्हापी इंडिया लाला लाज पत्राय दुर्गेश नंदिनी वट बाकिन संद चेटर जी इंडिया विंस फीडम अभूल कला माजाल पावर्टी अन्ड अन्ड अन्वेटिस रूल इन इंडिया जाधाभाई नोरुजी ने लिखी थी ठीक है सही सुम लेते हैं लारी को क अन्ड डॉमेनिक लिपियर फीडम एट मिडनाइट दुर्गादास इंडियान फ्रॉम करजन तु नहरु दुर्गादास अन्ड वॉप्धन नेस से समधित रफीक जकारिया दा मैन हू डिवाइड इंडिया मौलान अभूल कला माजाथ इंडिया विंस फीडम ये आपका स अन्डिया मातमा गांधी और निव इंडिया एनिवे सेंड ठीक है आपका सही समले थे वैलेंटाइन शिरोल इंडियान अन्रेश्ट रफीक जकारिया दा मैन हू डिवाइड इंडिया सवास्चेंद बॉस इंडियान इस्टेगल बीडी साबरकर इंडियान वार ओप इंड डिपेंडेंस ये भी सही है सही समले थे सुरेण नाथ बनर जी दा नेसंस इन दा मेकिंग लाला लाज पत्राय और टो बाइग्राफिकल राइटिंग्स आत्म चरितात्मक रितनाय स्वास्चेंद बॉस दा इंडियान इस्टेगल एमके गांधी हिंद सुराज जवाहाल न नहरू डिस्करब्री ओफ इंडिया मौलाना अबूल कलामाजाद इंडिया बिंस फीडम स्वास्चेंद बॉस इंडियान इस्टेगल लाला राजपत्राय अन्हप्पी इंडिया ठीक है ये भी सही समले थे हिस्ट्री ओफ दा फीडम मुवेंट इन इंडिया ताराचन्थ हिस्ट्री ओफ दा फीडम मुवेंट इन बिहार केके दक्ता आनन्दमत वाकेम चंद चतर जी प्री सेप्टस ओफ जीस राजाराम मुहन राय अबर इंडियान मुसल्बांस डबलु डबलु हंटर नहीं लिकी थी ठीक है सही सुमले थे हैं बीडिव सावर कर दा इंडियान अबर इंडिबेंडेंस आसी मजूंदार दीसेपोर्ड मुटीनी एंड रिवोल्ट अफारे सुसंतावन रुद रुद्रांगांसू मुहर्जी अबद इन रिवोल्ट अथारे सुसंतावन अन्थावन एस्भी चौदरी सिविर रिविलियंस इन दी इंडियन मुटीनीज अठारे सु संतावन से उनसट एलान एहक विपिंच रिंद्पाल अलहिलाल डॉक्टर जाकिर हुसें तहजीव उल एकलाग सरसेयद हैमत खान युबांतर अर्विंद बोस स्वाश्चेंद बोस इंडियन इस्टेगल होटोई इस्पिनिंग टाइगर ठीक है आंगे है फिलिपस टाल वोट अमेरिका विटनेज टू इंडियाज पाल टीशन्स अभूल कलावाजा इंडियन बिंस फीटम इस्पिंग टाइगर पुस्तक जीपनी है स्वाश्चेंद बोस की भागस्टिंग एंड इंट्रोडेक्शन टू दी ड्रेम लेंड स्वाश्चें सचेंदना सन्याल बंदी जीवन लाला रामसरंदास दी ड्रेम लेंड भगवती चरन बोहरा दी फिलोसफी ओव बंटे अनाई ही लेशन ऑप कास्ट की लेकिते डॉक्टर बियार अंबिटकर दूर्गादास इंडियन इंडिया फॉम कर्जन टू नहरू एंड आप्टर ल इंडिया विंस फीडम ठीक है समान देते हैं एस्टी बोस इंडियन इस्टेगल दादा भाई नोरो जी पॉबर्टी एंड अनवेटिस रूल इंडिया राजिन के साथ इंडिया डिया डिया देवाईडे इंडिया फ्रेंक मॉरिस जवालल नहरू की बार्यवरा की लिखी ठीक है लाला लाज पत्राइड अन्हेपी इंडिया दादाभाई नोरो जी पॉबर्टी अनवेटिस रूल इंडिया रफिक जकारिया दा में वो डिवाइडिड इंडिया स्वाश्टन बॉस इंडियन इस्टेगल गिल्टी मैं ऑब इंडिया पार्टीशन पुस्तक लेकि है डॉक्टर राम मनुवर लोहिया ने एच बी होर्शन दी ग्रेट डिवाइडिड जबाल लाल नेरू ग्लेम्सिस ऑब दी वर्ल्टी राम मनुवर लोहिया दे गिल्टी मैं ऑब इंडिया पार्टीशन मात्वा गांधी हिंद स्वाराज बाकिम चंद चटर जी आनंदमत माइकेल मदू सुदंदत, कैप्टिब लेडी, रभेन नाट टेगोर, गोरा, सरोजीन इनाइडू, दब्रुकेंट, बिंग, ठीक है गीता अन्जली का अंगरी जी संसकन पेकासित हुआ 1912 में मात्मा गांधी, हिंद स्वाराज, राम मनुवल लोईया, दाहील ओपिष्टरी, डॉक्टर राजिन पेसाथ, इंडिया डिवाइड़, अभूल कला माजाथ, इंडिया विंस फीडम मात्मा गांधी ने वेटिस फार्लियामेंट को बांज और बेस्या कहा था धेंद स्वाराज में, ठीक है गोकले माई पॉलिटिकल गुरू पुस्तक लिकी थी मात्मा गांधी ने राजिन के साथ, इंडिया डिवाइड़, दिलीव मुखर जी, टेरिश्ट, एसे बनर जी, नेशनल इन्वेकिंग, और मात्मा गांधी, माई एक्स्परिमेंट विद्टोड, ठीक है डीपी मेंस, लिविंग इन एरा, जवाल लालने रू, भारत की खोज, राजिन के साथ, इंडिया डिवाइड़, स्वाइड़, इंडिया डिवाइड़, इसे पुस्तक, फांडिशन आप इंडियान कल्चर की लेककती, स्री अरविन्द, बहु विभाय नामक पुस्तक किस ने लिखी थी, इसरो चंद विद्यास आगरने, बाकिम चंद ए देवी, चौधू रानी, दीन बंदू मेंत, नील्दरपन, प्रेम चंद, सतरंजी के खिलाडी हैं, इसे संबन्दी थे हैं ने की ठीक, चंद कांता उपन्यास की लेककती, देव की डंदन खत्री, ये लेकक जी, देवदास, जैदेव, गीत गोविन, पिसेद पुस्तक दास कैपिटल लिखी गई है, काल मापस द्वारान, एम एन रोई की उत्पिरवासी सामभादी पती का थी, बेंगायड, ठीक है, गीता अंजली, आनन्दमट और सत्यार्थ पिकास, और गीता रहस से पुस्तको आत्ती आंदोलन के विकास से जुडा जाता है, आनन्दमट का, उपन्यास, दुर्गेश, नंदिनी, किलेकक थी, वाकिमचन, चटर जी, ठीक, वाकिमचन, चटर जी, बंगाली, देशवक्ती की वाईविल मानी जाती है, आनन्दमट, बंदी मात्रम का गीत, जिसने उनकी आजादी की लड़ाई में, भारत के देशवक्त सबूतों को बड़ी पेड़नापिदान की थी, अंकित थी, आनन्दमट में, करांती कारी रचना, चितावनी का चुंग ड़या की रचेता थी, बारह हट केसरी चीन, महत्मा गांदी ने अपनी आदम कथा मुलूप से लिख हिं में लिखी गुजराथी में, हंद सवराज महत्मा गांदी दवारा लिखी कही थी गुजराथी में,ivesक गंदी ने हंद सवराज लिखी है Michigan strengthen भारतेंदू हरिश्चिंद की पिसिद किर्टी है भारत दोर्दसा अंधेर नंगरी चौपट राजा नाटक लिखा है भारतेंदू हरिश्चिंद रहे हैं सुबह मन्यां भारती कभी थी तमिल भासा की भारत भारती के लिखती मैथली सरेंड गुप्त राष्ट कभी की उपादी अपने साहती किर्टी किर्टियों द्वारा भारती सुत्नता संग्राम में हेतु प्याप्त हुई है मैथली सरेंड गुप्त को सही कथन है नेल दरपन नेल की खेती करने वाले किसानों की सोचन पर आधारित नाटक था घासी राम कोदबाल नाटक नामक नाटक की लेका का नाम विजे तेंदूलकर है उर्दू रंगमंच पार्जी थेटर पर बहुत अधिक आधारित हुआ करता था बिल्गु सही है इसाभी कतन संग्र्स की और पुस्तक की लेका कौन थी जैपकास नाराया प्रियेजन डायर अधि लॉंग टर्म डायनेमिक्स की लेकाते हैं विपिंचंद। अब अगर सेविस सर्विस की तैयारी करते हैं एस्टेट की सीएज की तब आप विपिंचंद पाल को जानते होंगे इनकी पोस्तक आप लोग पढ़ते भी हो आउट ओप्रेंट न्यूज पिपर्स जैनलि ब्रोग मदर इंडिया पुस्तक लिखी गई है कैथरीन मेउग द्वार दी फर्ट इंडियन वार ओप इंडिपेंट्स बिनायक दामुदा सावर करने लिखी थी आनंद मट बाखेंचंद चटर जी लाइफ डिवाइन स्री अरविंदू साधना रविना टेवर जंडा गीत लिखा है सियाम लाज पायर सबने राष्ट वक्ति गीत ये मेरे वतन के लोगों लिखा गया था पिदीव द्वार कभी एकवाल जेनों ने सारे जहां से इंडुस्त से अच्छा है लिखा था पंजाब से कहां से पंजाब से ठीक है मजहब नहीं सिकाता आपस में बैर रखना या पंक्ति अपनी रच्चना में लिखी है किसने मुहमद एकवाल में मैं अनिस्वरवादी क्यों हूं सिर्शक की पुस्तक लिखी है भगस्तिंग द्वारा भारत के सौधी सी अंतोलों के द्वरान लिखे का गीत अमाल सोनार ब उसे भी आप रविन्ना टेगोर ने लिखाता हूं जनगर्मनर की रचना किया है रविन्ना टेगोर ने गोल्डन थ्रेस ओल्ड नामक कविता संगराय की रचेता है सरोजनी नायडू लेंड़्मार्क्स इन इंडियन कॉंस्टिट्यूशनल एंड नेशनल डवलमेंट नामक पुस्तक के लिए कखें गुरूमुक नियाल जींग कॉंग्रेस प्रेजिडेंशियल एड्रेसेज के संभादक्ते जी एन टेशन पंडित जवालाल नहरू ने अपनी पिसिद पुस्तक डिसकवरी ऑप इंडिया लिखी थी एहमद नगर फोर्ट जेल में तो यह लोग जेल में हुगा करते थे तब भी सांध नहीं बेटते थे कुछ ना कुछ लिखते रहते थे सही समले थे लेडी कैथरीन म्यू मदर टेशा सरी मदर इंडिया लॉरी कॉलिंस एंड डॉमिनिक लेपियर फिड़म एंड फिड़म एट मिड़नाइट राम मनोर ल जर्णी त्रू दी केंगडम ओफ अब इन दी इयर अथा सो ननन्चास पचास रिपोर्ट लिखी गई थी डवलु एच इसली में द्वारा इंडियान बार ओफ इंडियान बार ओफ इंडियान अथा संतावन लेकर थी बीडी सावर कर रवेश चंद दत्थ दा एकोनोमिक ह दिश्ट्री ऑफ इंडिया अंडर अर्ली वेटेश रूल जोन आर मेक्स मेक्लें इंडियान नेसलिज्म एंड अर्ली कॉंग्रेस विरेंदनाथ गंगोली इंडियान एकोनोमिक थॉर्ट उननीस भी सेंचुरी पाइड फर इस्पेक्टिव्स विपिन चंद पाल दाइच ग्रोथ ऑफ एकोनोमिक नेसलिज्म इन इंडिया दी रूट्स ऑफ इंडिया के लिए करते डबलू ए फेयर सर्विस पुस्तक भारत की दूसरी सुतनता के लिए करते एमजी डियो सहार सहयाम ठीक है याद रखिए सही समले थे हैं प्रिये प्रवास अयुद्या प्रिसाद हरियोद गवन प्रेमचन अटर्नल इंडिया इंडिया इंटर्नल इंडिया इंडरागंदी साहनामा फ्रदोसी ओटोग्रफी ऑफ दी अन्नों इंडिया नीरज सी चौर्थी इंडिया इन बॉंडेड सिविलाइजेशन बी एस नायपोल कंफेंशन्स ऑफ दी लवर मुल्क राच आनंद इंग्लिश टीचर आर की नारायन प्लाइन एंड दी पूर नामपुस्ती सा पुस्तक के रचेता हैं बी एन मिन्हास दा प्रावलम्स ऑफ दी ओर इस्ट ए नामपुस्तक के लेकक हैं कर्जा दा अंटोल्ड स्टोरी लेकक हैं जनल पोल्ड पिस्लिद पुस् स्टिक माई लाइब रवीशंकर आधा गाउं राही मासुम राजा राधा रमाकांतरत दा फिल्फेरर लच्मन गायकवाड ठीक हैं बाकी इतियास बादल साथ सरकार सीता स्वयंबर विश्नु दास भावी यायाती विश्नु सकाराम खंडेकर गिद्ध जबार पतल ससी थर राइट ऑब डे बिक्रम चंद लव एंड लॉंगिंग इन बॉंबे गारो और अधालत लेला सिट जोबडी से राध्पती बवंत महिंदकुल सिष इमेजिंग इंडिया नंदन नीलिकडी और जनी थुरू बावुडम एंड निता लेंड टी एस आर सुबमन्यम गोदान और गवन दौनों ही जिस लेखक की रचना है उनका नाम है मुंसी प्रेम चलने निर्मला की लेखक है यह भी मुंसी प्रेम चलने याद रखिए थोड़ा जल्दी बोलना हूं लेकर रजश्ट करना पड़ेगा इतना टाइम किसके पास है आप सोचिए ना तो आपके पास ह है ना ही मेरे पास सोजे बतन पुस्तक के लेकर मुंसी प्रेम चलने मालगुडी देच के रजना का रहे है आलकी नारायन हैंस क्रिश्टियन एंडर्सन ने रचना की थी पारिशियों की कहानी की अभूल कलाम आजा इंडियन बिंस फीडम मडी संकर आयार दीप पाकिस्तान पिपर्स सभीता पांडे दी फ्यूचर ओप इन एन पीटी मारगेट थेचर दीप पाथ टूटाप तूपावर दी गोल्डन गेट के रचेता थे विक्रम सेट लगनव वाय सीशक से अपनी आगबता लिकी है बिनोज मेहिता ने साइलेंट स्पेंग के लेकर थे रसेल कार जुमपा लहेडी दे रोड अहेड नामक पुस्तक के लेकर है बिल गेट्स मानस के हंस के लेकर है अमरतलाल सागन सुमित्रा अनंदन पंत विख्यात है एक छायावदी कभी के रूम में डाइना एक्टिवीट के लेकर है जूलिया डिना डिना नो ठीक है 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 हैरी पोर्ट मदुबाला मदुकलस पुस्तक बुलेट और बुलेट माई लाइब एड पुलिस ऑफिसर के लेकर है जूलियस रिवेरो पुस्तक रोमान सिंग बिद लाइब इन वार्टोग्राफी इसने लिकिया देवानद्न है दाइस्टेगल इस माई लाइब नेलसन मंडिला दाइस् एंड वज सेख मुझी वर राहमार रिवर्ट लियोनेद वेजनेव एवी सही सुम लेते हैं प्राइस ऑफ पाइटिशन रफिक जकारिया आनन्दमत बाकिम चटर जी इंडिया 2020 एवेज अब्दूलकलाम पितोलोजी ऑफ करेप्शन एस एस गिल एवली सिस जैंस जायस मोटिव मोईन ठीक है आंगे है सकीर खिलापटू पाइटिशन पीटर हाइट होडी दी मुसलिम आप बैटिस इंडिया हाइट आप इंडिया पुस्तक लिखी है मार्क पूलीन है पुस्तक नाइटी एटी-पोर लिखी है जोज और वेल द्वार अंग्रीजी उपन्यास का दो गॉड ओप स्मॉल तिंग से लिखा है अरुधती रोयन है मेगनाईनी के लेखक है बिंद्रावन लाल बर्मा इंद्रावती पदमावती मधू मालती और मेगावती हिंदी रचनाओं में से पहले लिखी गई थी मिरगावती इन एक्वल म्यूजिक लिखी है बिक्रम से दीप फ्राव डिष्ट डे नामक पुस्तक की कहानी का सम्मने भारत की सुदंता से तस्लीमा नस्रीन लिखका है लज्जा उतलहवा अमार माया बेलागी हापी लाइब बियस नाइपल वर्सी पिंग फाल्स गुर्स अरुन सूरी अगनी की उडान एपी जी अब्दूलकलाम जीत आपकी सिप खेडा गंधी गंधियन कॉंस्टिटिउशन पोर इंडिया श्रीमन नारायन दी रिपब्लिकन आप इंडिया एलन क्लेडिल दी रिब इंडिया सेंस इंडिबेंडेंस ठीक है पॉल आर बॉस की है कायमायनी की रिचेता है जैसंकर पिसाथ जियोग्राफिकल फेक्टर्स इन इंडियन हिस्ट्री पुस्तक के लेकागे केम पडिकत बेगा नामा कुस्तक लिखी गई है बेरियर एल्विन ने सरत्चंद का लेका लिखा लिखा लिखावन्या से चरतीन स्रीकांत सेस्पिसन खुसबंध सेंग द्वारा लिखी गई आतमकथा का नाम है टूथ लव एंड ए लिटिल मैलिस न्यू डाइमेंशन ऑप इंडियाज पॉरेंड पॉलिसी पुस्तक के लेकागें एबी बाचपई एगनाइटिड लेकागें एबीजी अब्दुलकला दा पोस्ट अमेरिकन वाल्ड नामक स्तक के लिखागोंने फरिद जकारियाज पॉस्तक दी श्टोरी ऑफ दी इंट करिंटीगेशन आव दी इंडियन स्टेतस लिखी गई हिएँ कि इसके दौरा लिखिए गई बीपी मेननने würद्धा 6 December 1992 नामक बुस्तक लिखी थी पीवी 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 नरसेंबार आउ साहब ने ठीक है 6 December 1992 बियस नाइपूल एन एप फ्रीट इस्टीट सलमान रूफदी मिड़नाइट्स चिल्डरेन पॉल इसकॉट इस्टेंग ऑन जे जी फेरिल दी सीज ऑफ किष्णपूर ठीक है ये वर्ल ऑफ आल यूमन लाइट सोली जे सरवजी ए फेश्टी फेश्ट क्रेप्ट पुस्तक पे लेकत है आर एन त्रवेदी ठीक है आटो वाइगराफी ओप मैडम क्यूरी का हिंदी मेरवाद किया था लाल बहादूर सास्त्री ने सुभह आजाद नामक कविता लिखी थी फैज मुहमद फैजने फैज अहमद फैजने ठीक है एलिजावेथ हौली जाने जाती है हिमालय की अभियान की लेकिका के रूम में इन कस्टेडी अनीता देशाई सी औप प्रोफी अभिताब गोस्त दा और्ग्यूमेंटेटिव इंडियन अमरसेन एन एक्ट्रमेट अर्थ जुंपा लहीडी एवी तमकाती का अकवरी ने जामुत दीन तमकाते ए नसेरी मिन्हा जुद्दीन भी नर्ष राजुद्दीन ने लिखी थी तारीक के फ्रोसाई ज्याव दीन बरने तारीक ही अमिनी अल उत्वी ठीक अमेरिक की राश्पती है ना पहले पहले अमेरिका राश्पती वरा कुमाबा नहीं रहे है डॉनल्ड ट्रम से पहले पॉलिटिक से इंडिया अपुस्तक की रचेता है रजनी कुठारी परवेज मुसरव की जीवन कतार इंदी लाइन ऑफ फायर की गोप्त लेकक है हुमायू गोहर मुंसी इंसा अल्ला खान उदैभान चरित बावु दे की नंदन खत्री काजर की कोठरी पंडित प्रताब नारायन मेंस हटी हमीर जैसंगर प्रसाथ कंकाल अंधायोग के लेककों ने धरंबीर भारती सर्वोदय योजना की रोप्रेका तेयार करने में समलित थे जैपिकास नारायन उस तक One Day Wonders के लेकक थे सुनील गवसकर कौन सुनील गवसकर ठीक है नेमलेकी कत्रों में से कौन सी जोड़ी लेकक वगरें सुमले थे यह सभी आपके सुमले थे कपिल देओ किर्किट माइड इस्टाइल हैली क्वेंडल क्लेंटर ए लिविंग हिस्टरी आर्थर क मिद आउप मातमा निविले चेंबर लेंड दाइस्टेगल और पीस ठीक है देखे कला एवं संस्किती यानि कि आयर्टेंट कल्चर से भी आपके कुश्टन से पूंचे जाते हैं वैसे आयर्टेंट कल्चर हम लोग कवर कर चुके हैं NCEIT में आपने देखा था और आपने ने देखा था ठीक है लेकिन फिर यहां भी कुश्टेंस हम लोग देख लेते हैं इससे भी क्यों भी कुश्टेंस पूंचे जाते हैं हमेसा है मदूबनी एक पारंबरिक चितकला है बिहार में सिंद खबाब से सिंदु दर्शन उत्साव जम्बू कस्मीर में भारत की सांस जाता है और दे थोड़ी कित्व विप्रीद दिशा में कटी गिवा पर वाक की जाती है नासिक हरिद्वार प्रयाग वर्णरसी में से कुम मेले का अवजित नहीं होता है तो याद रखिए वर्णरसी में नहीं होता है नासिक हरिद्वार प्रयाग और उज्जन में होता है इन्हें भी अच्छे से याद रखिए इस्थान सम्गों जहां हर पारवे वर्सकों में मेला आवजित किया जाता है प्रयात हरिद्वार उज्जन नासिक तिवहार हो कहे ए राज्यूग है विवो असम ओडम केरल पॉंगल तमिलाडू वैसागी पंजाब में मनाया जाता है ठीक एन्हें भी याद रखिए दक्षिण भारत का तिवहार ओडम समध्य मावली से डोल यात्रा ओडम पॉंगल विसकर्मा पूजा तिवारों में से अतापू समंधी थे यह आप देखेंगे ओडम तिवार से ओडम तिवार से तमासा संगीत नाटक का पिसेद लोग सवर यह समंधी थे महराख्ट से कहां से महराख्ट से उस देविस्थान का नाम है जिसमें मुख देवता अंड तीन से बनने जगनाद आदी संकराचाहर द्वारा इस्था पे चार माटन चोसी मट द्वार का पूरी सिंगरी बारत में एक तीरत यात्री स्री सेलम की आत्रा करते जो द्वार दर्स जोती लिंगों में से एक है अवस्तित आद्रपिश की कुर्णूल के निकर बौधिस्थल तावु मट अवस्तित है हिमाले पिदिश हिमाचल पिदिश में लोसां की एक उत्साव है जो मनाया जाता है सिक्किम में कहां सिक्किम में ठीक है महाबारत की नायक अर्जुन की पितामाय थी विचित वीरिक काबा हैं मुसलिम का विद्धिस्तल यहूदियों का पूजा इस्तल कहलाता है सिने गो संस्कित की पिताम विद्ध्यालय पीट की इस्थापना सरपितम होई थी प्रांस में चुमिकी ये दिशा सूचक यंद का सरपितम संद्रख मिलता है जवा म्यूल हेकायात में विद्ध्यासंकर संदिर कंणाटक में तराजरानी मंद्र उडिशा कंदर्या महादियों मंदिर मद्धिशा्ट खजवरावों भिमेसवर मंदिर आंदृष्यत ताबू मत और मंदिर संकुल हिस्थितिागाटि अलची मंदिर संकुल लगदाग में चित्गुप्त पामी मंदिर जिसे चित्गुप्त का एकमात मंदिर माना जाता है कहां इसके थे कांची में उत्सिस्थान का नाम जहां गीतकार तरी त्रियाग राज के सम्मान में नेमित रूप से त्यागराज अराधना तिवार मना जाता है तंजावुर में, कहां तंजावुर में, सोखी अकलाम जो एक प्रकार का एक भक्ती संगीत है, पिसेशता है कस्मीर की, मिमान सा दर्शन की अर्शार मुक्ती संभव है करमसी, कहां से करमसी, इस्वर फुजा की ज आधवी साधना ग्रहनी चिकिस सकें, भजन सापोरी, संतूर की उतकिष्ट कलाकार, विर्जु महराज कतक नर्तक, पेज़िदर्शनी गोविंद, भरत नाट्यम नर्तक, टेवी गोपाल किष्णा, मिर्द गम की उतकिष्ट कलाकार, इससे दुवादक कला अल्ला रखा सम् यहूदी मेनुहिंद, वाइलेंस से संभन देते हैं, काब्यावी विक्ती की रूम में उर्दु का प्रेयोक करने बालब पहले लेकप थे, अमीर खुसरू, सास्तिय संगीत पर विसिद्ध रखना, राधर गोविंद संगीत सार की रचेता हैं, सभाई परताप सीम, सदियो प्रेयोक से बालब जीवित रखेये एक प्रमुक परंपरा धुरोपत के संद्रव में सही है, धुरोपत प्रमुक तस भक्ती और अत्यात्म की कसंगीत है, बिल्कु तुरोपत अलाब मंत्रों से लिए गाए संस्कित अक्षरों पर आधरित है, सही है, उमाकांत और रामाकांत गुंडेचा बंतु हैं, द्रोपत कायत के, राक तल्प दुम के रचेता है, किष्णा नन्दि ब्यास, वह है राक जो सोपरभाद की समय गया जाता है, तोड़ी, चक्यार कुथू, नेतन के विसे में सही है यह चक्यार जाती द्वारां किया जाता है, मय आयू संगीत बातलं इसका नाट रोप कुथाम बाललं है, पंदी भीमसन जो सी संबंदिते संगी से, किस संगीत से, पिससईद सास्थ की जायक भीमसन जो सी किराना गरान से, कला मंडलम च्यमलवती मोहिनी अक्टम से सम्बंदेतें, कुटकल सिवरामन कथकली से, लच्मी विश्वनातन भरत नाट्टम से, एन माधवी देवी मडीपुरी से सम्बंदेतें यह वी आपका सही सम्बंदेतें, भरत नाट्टम, तमिलाडू, कतक, उतरपजेस, कुचीपूरी, आंधवदेस, मोहिनी अक्टम, केरल से सम्बंदेतें, उडिसी नेते सम्बंदेतें, उडिसा से, विख्या सत्या नेत के संद्र में सही कतन है, सत्या संगीत नेत तथा अभि कानल नेत्य होता है, मोहिनी अक्टम, गरवा गुझराद, मोहिनी अक्टम, केरल, यखचगान करनातक, सूची एक सूची, मार्क करिएगा, सूची बहुत याद आ रहिए, सूची कुची पूरी, सूची पूरी नहीं, कुची पूरी और भरत नाट्यम नेत्यों के बीच भ बट्टाचार कटपूतली कला, मालिनी लाच कुंवर, हिंदोस्तानी स्वार संगी, किदिभा पहला भरत नाट्यम कला, बैमपती चिन्नात सत्यम कुचिपूरी नेत से समझ देते हैं, कथकली कुचिपूरी भरत नाट्यम तथा मडीपूरी नेत सेली हो में से, वह जिसका अमरी गायका गिर्जादेवी का संबंदेर बनारस घराने से, सितार, तबला, सारंगी, सहिनाई में से हुए संगीत बाद जो एंडो इसलामिक उत्तपत्ती का सही नहीं है, सारंगी, गंगु भाई हंगल थी सास्तिय संगीत की गायका, तेरे ताली लोखने थे राजिस्थ लुड़ी, पर्ष्यमंगाल जात्रा, बिहार जाटा, जाति, कारागम दार्मिक लोखने थे तमिलारु से, कहां थे, जच्छे मारत का राजियना तमिलारु, सहिनाई, विस्म अल्ला खान, सरोद, अमजद अतली खान, चितकार, मक्बूल फिदाहसें, तबला, अल्ला रख अंगे बात करते हैं हम लोग, एवी सही सुम ले थे, बिरजु महराच, कथक, अरी परसाद चौरसिया बासुरी, अली एकबर सरोद, जाके रोसें तबला से समदे, स्रीवीजी लोगों जो विख्यात हैं वाइलिन बात संगीत के लिए, सिवकुमार सर्मा संतूर, हरी परस पखावज वाधन, पंडित अयुध्या विरसाद, वीणा वाधन, सादिक अली खाँ, तबला वाधन, वीरु मिस्रा, एवी सही समले थे, आपका, पंडित सिवकुमार सर्मा संतूर वाधक, पंडित मलिकार्चुनल मसूर, हिंदोस्तानी संगीत, वीजी जोव, वाइलिन अली अगवर खाँ, सरोध बाधक, सही समले थे, रवी संका, सितार, हरी प्रसाद चोरसिया, वाथूरी, ओकारनाथ ठाकु, वाइलिन, बिस्म अल्ला खाँ, सही समले थे, आपका, पंडित गोपाल जी मिस्थ, सारंगी बाधक, कुदक सीं, पखावज बाधक, अल्लार खा खां, MS, Reddy, बिर्जु महराज तथा राजा रेड़ी में से, कतक नेत के उतकर्ष्ट नर्थक हैं, बिर्जु महराज, बिंदादीन, संभू महराज, लच्छु महराज, दोगतारा, जोसी में से कतक नेत से संबंदित नहीं है, तो याद रखिए, दोगतारा जोसी नहीं है, बाकि आप देगें, बिंदादीन, संभू महराज, लच्छु महराज, इससे कतक से संबंदित है, बिर्जु महराज, किसन महराज, लच्छु महराज, सितारा देवी में से कतक कलाकर नहीं है, तो सितारा देवी नहीं है, बिर्जु महराज है, किसन महराज है, लच्छु मह पाराज है ठीक है भारत की संस्किति यह उन परंपरा के संद्र में कलारी परटू है यह एक प्राजीन मारसल कला है और दश्चन भारत की कुछ हिस्वों में जीवन परंपरा भी अभी भी मनाई जाती है ठीक है आंगे चलते हैं हम लोग लोग संस्किती को इसपष्ट करता है सामाल लोगों की संस्कितिक परिबाटी कलम कारी चितकला निर्दिष्ट रिफर करती है तच्छिन भारत में सूती बस्त परहाज से कीगल चितकारी सही समले रुकमनी देवी भरत नाट्यम नित कुमार गंदर्व सास्तिय गायन बिरजु महराज कथक नित राकिस सर्मा अंत्रिक छियात्री थी लोग गीतों का असरवादी कमात थे परंपराओं के सरक्षण में वह नित जो सास्तिय नहीं है गरबा हरी पर साथ चोर अशीया बासुरी से समद्दी थे बिस्म अल्ला कां सहनाई अल्ला रखा खां तबला जाकर हुसें तबला सही समले थे भीमजें जोसी सास्तिय गायन संगी अल्ला रखा खां तबला देवी चौधरी सितार MS सुब्ब लक्षमी, सास्तिय गायन संगी जोप सम लेते हैं बालमुड़नी किस्ण, करनाटक गायन, मीता पंडित हिंदोस्तानी गायन, करन्या कुमारी, बॉयलीन, निखलबनजी, सिता कॉलम नारायन पन्निकर रंगबंच सर्मिला टेगोर सिनेमा बाल मुरिली किष्ण करनाटक संगीत सौनल माल सिंग नेत्त से संबंदित है पंडित दुर्गालाल नेत्त से संबंदित है लालगुडी जैरा जैरामन देवात संगीत बाल मुरिली किष्ण कंट संगीत हमरास्ता सेरेगल चिथकला, कलाकारों की रूम में विख्या थें, अमित्ता सेरेगल, विकास बतारचारजी, एन एस बिंदे सुबोध गुपता, यह सभी आपके कलागार की रूम में पिसित थें यह भी आपका सही समलेत है, मनदाकनी आमटे समास्तिबाव समधायक नेतिते से समझनी थे, नीलम मान सिंग चौधरी नाटर नेतिशन, रॉमलिया थापर इतिहास लेखन, वनसरी राव नित, सई समले थे, अमेरता सेरेगिल चितकार, बैंसिंग जोसी गायक, रुकमनी देवी अरुंडेल नर्दकगी, और सूरकांग तिरपाटी नराल कभी, भारत में नेति नाटक और संगीत के विकास को परहसान देने के लिए उत्तरदाई है, संगीत अकादमी, देवु चौधरी, मध्धूप, मुदगल, रॉनु मजूमदार, और सफत अहमद मैसी पिसेद दिवासुरी बादक है, रॉनु माजूमदार, ठीक है, तस्ली अमजद, अली खान पिसिद बादक है, सरोद बाद यंद के, बिस्तमल बिरुजु महराज, कतक, बिस्मिल्ला खान, सेहनुआई, जाकर हुसेन, तबलाबाद, अमजद, अली खान, सरोद, सितार बीणा, सरोद तबला में से सबसे प्राचीन बाद जयां थे, वीणा, संगी कुछी पूरी नित पहराम हुआ था, आंध विदेश में, कहां, आंध विदेश में, कुछी पूरी कहां से संबंद थे, आंध विदेश, बादपना ट्रम, तमिलारू, कतक उत्तर विदेश, उरीसी, उरीसा में, ठीक है? फिर आपका मिखाले का लोग नित क्या है, लोहो, भारती वास्तुकला में सुखी, सुरिकी का पहराम हुआ है कुसाणों द्वारा, धारम-राजनिती कानुण और परंपरा में से सांस्क्ति एक बिलमना का कारत नहीं है, राजनिती नहीं है, वह है नित जो किबल पु पूरैस कलाकारा पिसतित किया जाता है कफक्ली, प्रेखा वो पहरम किया नोंने, बैंक्टा माई ही, फे बंदे मातरम गीत का संगीत लिपिवद्द किया, स्याम सास्तरी, करनाटक संगीत के पिती बादक भी रहे हैं, अमीर खुसरो, हिंदुस्तानी संगीत के ख्याल, रोब के पिती बादक हैं, ठीका, चुमुनर विदेश रासनित और कुचिपूरी नित्यों में, गुजरात से समझद रखने वाला हैं, रासनित, भारत की पितम टेक्निकल फिल्म है, जासी किरानी, टेक्निकलर फिल्म कौन से है, जासी किरानी, भारत की पितम 3D फिल्म थी, माई डियर कुट्टी चातन, ठीका, भारत की पितम ब रामायडर्ट के निर्माता के रामानंद सागर इस तरह की मूवी देखा करिए आप लोग समझ रहे हैं जो इतियास पे लिखी गई है कुछ तीखने लायक हो आप लोग मिसालादार मूवी कुछ जाना पसंद करते हैं अभी विवेकानन मूवी देखी किसी नहीं होगी और अ मूवी देखी अच्छी ठीक है रिचर्ड एटनबरो निर्माता ने दे सक भारत में बनने वाली पिथम सरपिथम कथा फिलिम टॉकी थी आला मारा पिथम भारती अभिनेत्री देवक्या रानी ने विवा किया चितिकाल स्वित्तो स्लोप रोरिस से महाभारत सीरियल के निर संस्क्रित नाटकों में समान पात विदूसक प्रया होता है ब्रहमन्ड ब्रहमन्ड वर्ड का के संकर पिल लई थे कार्डूनेट रगू राय जिस करमचेती में टिसेद देते वह थे फोटोग्राफी क्या फोटोग्राफी एवी आपका सही सुमले थे बानुबार्ती आणिजी फिलिम निर्माता मुहमद जहूर खयाम संगीत कार बिंद्रा करंदी कर कभी एवं साहित कार आउनेंद टैगोर के बनाये चित्रों को वर्गी कित किया गया है होनरू जो जीवन वादी ने विष्णु चिला चिंचाल करते चितकार इंडियन सोसाइटी और औरिय जामीनी राय थे चितकार ब्रेटनी स्वेर्स पिसिद्धे गयन हितु पंजाबी भासा का टैगोर माना जाता है पूरण सिंगो सोविख्याद चित सत्यम सिवम संद्रम की रच्छा की थी सोभा सिंग ने ए हिंदी साहत रस खान और दू ज्यान चंद संगी देवन नितकला सभीता देवी चितकला सतीश चंद एवी साही संबले थे संतो स्यादब परवादरोई हैं ओपरा बिने पे टेवी होस्ट ओसकर वाइल नाटक कार और लेखत पी साइनाग पत्तकार थी एवरिच सिकर पर चड़ने वाली पिथम भार्ती नारी थी वचंदी पाद सरसुती म पुस्तकाले तंजावुर में लाइबरेरी ओ तिवेतन वर्क एंड अर्काइब्स धरमसाला रजा लाइबरेरी रामपूर खुदावक्स औरियंटल पब्लिक लाइबरी पठना महलाओं के परंपरागस परिधानों एवां राज्यों की सही सूची सुमले थे बोकू, एसि मुंबई, विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता, इंडिया गेट नई दिल्ली, चात मीनार हैदराबद, याद रखिए, गेट बेव अप इंडिया मुंबई, इंडिया गेट नई दिल्ली, स्री हरी कोटा अंध बिदेश, साचीस्तु प्रायसेन मध बिदेश, गुजरी महल, ग्वालियर, ताज उल मस्जित बोबाल, ठीक है, एप परापरागत पुरुसकार हैं आपकी, इन्हें भी देख लिजे, इनसे भी आ जाते हैं कुष्टन, कालिदा सम्मान दिया जाता है, कलाच्छेत में योगदानी दू, सांती सौरोव भटनागर पुरुसकार दिया जा जाता है, अर्जुन पुरुसकार, अर्जुन पुरुसकार के साथ धंडासी 3 लाग, यार रखी ये बदलती रही थी है, ठीक है, सीवी रवन, एच जी भावा, आरेन, टेगोर, मदर टेशा में से नोबल पुरुसकार नहीं पिदान किया गया है, एजे भावा को निन दिय गया है, सीवी रवन को मिला है, आरेन, रवेना टेगोर को मदर देशा, इन सब को मिला है, बातनागर पुरुसकार, बिद्ज्ञान के चित में, बीसी राय पुरुसकार, रौसदी के चित में, दादा साहब फाल के पुरुसकार, फिल्म के चित में, गंदर पुरुसकार, इस्तात्किय कला के लिए दिया जाता है नॉबल पुरुसकार विजेता है आर्ट, डिसमंड, टोटो, लेक, वालिसा, सिमॉन, पेरिज, यासिर, अराकार याद रखिए नॉबल पुरुसकार के जो भी इतियास रहा है और जिन लोगों को भारतियों को मिला है जो उससे और महत्कूर पॉइंट है उन सब के बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात किये तो इस्पेशल वीडियो को राइएस, पीसियेस में डाला होगा वहाँ जाकर आप देख लेजेए अगर देख लेते हैं मुझे लटनी लगता है कुश्चन शूटेगा आपका नोबल से क्योंकि बहुत इथ्यास पूरा कवर किया हुए कि सोवा मन्यम चंदिसिकर सीवी रमन मदर टेसा और रवेंदनाठ टेगोर मैंसे नोबल पॉरुसकार विजयता भारतिये नहीं थे सुवमन्यम चंद से कर इभारती मुल्के नहीं थे ठीक है किर्षी विज्ञाने को सांती पुरुषकार से समानित किया गया नर्मन बॉलोग को महिलाओं को इस तरी साथी पुरुषकार दिया जाता है उस्ताद बिसमल्ला खां सत्य जीतरे लतामंगेस कर राजकपूर मैसे भारत रतन का सम्मान बिदान नहीं किया गया राजकपूर को नहीं किया गया ठीक है उस्ताद बिसमल्ला खां को किया गया सत्य जीतरे को और लतामंगेस कर को लता मंगिस कर पंडिच जसराज, पंडिच रविशंकर उस्ताज बिसमल्ला खान में से भारत रतन से समानित नहीं किया गया, पंडिच जसराज को, ग्यान पीट हुरसकार प्राप्त करने वाली पिथम महिला साहित कारियन, आसा फूनमार जेवी, पाकिस्तानी नागरेक जिन अब्थुल गफार खान, पितनल भारत रतन पूरशकार दिया गया था 1902 में, बारत रतन डेश का सरभुचनागरे पूरशकार जो सरवपितन पिथान किया था 1904 में डौक्टर राधा किष्न सारवपितन में किया गया है, अइस राधा किष्न को अलंकित किया गया था भारत दर्दत्म से, ब्या सम्मान पाने वाली पितम मैला थी, चित्रा मुद्गर, बोकर पुरुसका जीतने वाली भारती मूल के पितम प्यक्ति थी, बी एस नायपुल, नोवल पुरुसका दिये जाते हैं, सुईडन, सुईडेस अकादमी के द्वा भगवत राम, सौभी भगवत रावत, फिराग गोरपुरी, माखनलाल चतुरुवदी, ज्यान, रंजयन मैंसे भारती ज्यान पीट को द्वारां सम्मानिक ब्यक्ति हैं, फिराग गोरपुरी, भारती सिनेवा से सम्मानित सही योग में, पहली फुल, लेंग तमिल फीचर् करने वाली पहली भारतीय फिल्म, दो, पहली भारतीय सिनेवा स्कॉप फिल्म कागच कि पूल थी, खुसबंद सीन, अरौन सूरी, धरंभी भारती, कमलेशन मैं से, मैक्जिस प्रसकार्ट, प्रावत करने वाली पत करती, अरौन सूरी, तो यह था आपका प्रावत, आदू संस्किती, संस्किती कला आप तो देख चुके हैं तो मुझे लगता है कि यहां तक आपका रिमिल्जन के कॉइंट इविप से काफी है बिल्ग्यानपूरी उसमें आपने देखा है साइंस टेक, फिजयक केमिस्ट्री, वाइलोजी, कम्प्यूटर साइंस, परियावने में पास्तित्री, अर्द्रवस्तार, समिनान, भोगोल, इत्यास, सब कुछ कबर हो चुका है अब आपका बचता है current affairs, तो इसे हर साल अम लोग update करते रहेंगे, ठीक है, अभी 2020 की books आई नहीं है मेरे तक, क्योंकि मैं बाहर हूं थोड़ा, तो adjust करिएगा, अगर मिलती है आप लोगों को कहीं से मिल जाए, तो PDF आप लोग बता दीजिए, ठीक है, क्योंकि मैं सहर से ब हो जाएगा आराम से, जब टाइम हुगा करे आपके पास तो विस्तार से बढ़ लिया करेगा, और जब टाइम नहीं है उस समय आप लोग ये revision करके चला जाया है ना, बहुत है, वंडे एकजाम के लिए तो बहुत काफी है, ठीक है?